गाइस स्वागत है आपका एक ऐसे वीडियो में जहां पर आज आप पूरा का पूरा कोर्स लेने वाले हो एक ऐसे सब्जेक्ट पे जो कि इस दुनिया की सबसे बड़ी डिमांड है। और अगर आप भी इस टॉपिक के आसपास के कंटेंट जो है गूगल पे या यूट्यूब पे ढूंढते रहते हो तो आज का ये वीडियो ना आपके लिए ब्रह्मास्त्र है और आपका दिमाग बिल्कुल ठनक जाएगा। मैं बात कर रहा हूं गाइज Affiliate Marketing की। Affiliate Marketing का पूरा कोर्स है। नीचे अगर आप देखोगे टाइमिंग तो आपको पता लग गया होगा कि ये इतना बड़ा वीडियो जो है ये कोई मात्र एक एंटरटेनमेंट वीडियो नहीं हो सकता। इसमें डेफिनेटली ज्ञान जो है कूट कूट के भरा हुआ है और एग्जैक्टली मैंने पूरी कोशिश भी की है कि मैं कूट कूट के ज्ञान इतना भर दूं इसमें कि इसके बाद शायद आपको कोई और वीडियो देखने की बिल्कुल जरूरत ना पड़े। तो आज के वीडियो के टॉपिक के अंदर मैंने जो चैप्टर्स रखे हैं, आप अगर चैप्टर को देखेंगे तो शायद आपको बिलीव हो जाए कि कितना वास्ट कंटेंट आज होने वाला है। तो ये तेरह स्टेप्स में हम Affiliate Marketing करने वाले हैं जो कि एक फुल फ्लेजेड आपके लिए करियर बन सकता है, जो कि मेरा भी करियर है। मैं भी आपको प्रूफ दिखाऊंगा कि मैंने अपने करियर के अंदर थोड़े बहुत जितना भी Affiliate Marketing से अर्न किया है वो आपके लिए काफी है या नहीं है। इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं, स्टेप नंबर वन में आपको निच सेलेक्ट करना है, जो कि मैं डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आपको निच सेलेक्ट करने को मिलेगा या आप कर सकते हो। फिर हम एक डोमेन को डिसाइड करेंगे उस निच के अकॉर्डिंग। देन हम वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि वर्डप्रेस मैं जानता हूं आप में से बहुत लोग ब्लॉगर इस्तेमाल करते हो, लेकिन वर्डप्रेस का एक अलग ही चार्म है और उसका जो बेनिफिट है वो ब्लॉगर से कहीं गुना ज्यादा है, इसलिए हम वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे। फिर हम चैट जीपीटी का इस्तेमाल करेंगे सीलो स्ट्रक्चर बनाने के लिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है गूगल पर रैंकिंग पाने के लिए और वहीं से हमारा मेन एफिलिएट ट्रैफिक जो है आएगा। फिर हम उसके बाद थीम इंस्टॉल करेंगे और उसको कस्टमाइज करेंगे हमारे Affiliate Marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी वेबसाइट का। फिर हम उन रिक्वायर्ड प्लगइन्स को जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे इस केस में, हम Affiliate Marketing के लिए उन प्लगइन्स का इस्तेमाल करेंगे जो कि मैं पर्सनली अपने लिए भी करता हूं। फिर उसके बाद मैं कीवर्ड रिसर्च करना सिखाऊंगा आपको कि Affiliate Marketing अगर आपको करना है तो कीवर्ड्स कैसे कैसे आपको पिक करने हैं स्टार्टिंग के डेज में, फिर मिड डेज में, और फिर जब आप प्रो हो जाओगे तब तो आप कोई भी कीवर्ड उठाओ आपका वेबसाइट जो है वो चीता बन जाएगा और गूगल हर कीवर्ड पे आपको रैंक देगा। एट्थ स्टेप में हम सीखेंगे कंटेंट आउटलाइन करना, क्योंकि अगर आप कंटेंट आउटलाइन को पहले नहीं बनाते हो ना तो आपका जो कंटेंट है वो इधर उधर खिसक जाता है और फिर उसके बाद वो चार्म नहीं रहता जिससे आपका कंटेंट में कन्वर्जन आता है। फिर हम एक वास्ट अनबायस्ड कंटेंट बनाना सीखेंगे जिससे हमारा कंटेंट जो है गूगल पे नहीं सिर्फ रैंक करेगा बल्कि Affiliate Marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से वो हमारे लिए कन्वर्जन लाएगा हमारे कस्टमर से। देखो सिर्फ रैंक करना इज यूजलेस, जब तक वो कन्वर्जन नहीं ला रहा तब तक कोई फायदा नहीं है। उसके बाद हम उसका ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन करेंगे और टेक्निकल एसईओ करेंगे जिससे ऑफ कोर्स गूगल पर रैंक करने में हमें हेल्प मिलेगी। हेल्प क्या, हमें गूगल पे ही रैंक करना है तो ये करना तो बहुत जरूरी है। इलेवन स्टेप में मैं आपको सिखाऊंगा कैसे ऑफ पेज टेक्निक्स को इस्तेमाल करके आप बैकलिंक्स बना सकते हैं अपने एफिलिएट प्रोडक्ट्स के लिए, और उसके बाद हम गूगल सर्च कंसोल का सेटअप करेंगे और साइट मैप को सबमिट कर देंगे ताकि हमारी वेबसाइट में कोई भी कंटेंट पब्लिश हो रहा है तो वो इमीडिएटली सर्च कंसोल पे चला जाए, जिससे गूगल उसे तुरंत इंडेक्स कर पाए। और फिर मैं लास्ट में थर्टीन स्टेप में अपना रियल टाइम प्रो टिप दूंगा जो कि मैं पर्सनली अपने लिए करता हूं मेरे कन्वर्जन्स लाने के लिए Affiliate Marketing पे। तो ये थे आज के वो चैप्टर्स जिसको कि आप आज कवर करोगे इस सेशन के अंदर। पूरा सेशन अगर आप देख सकते हो तो अच्छी बात है, वरना वीडियो को सेव जरूर कर लेना ताकि आप इसे बिट्स एंड पीसेस में देख पाओ जब भी आप फ्री हो। अब शुरू करते हैं सबसे पहले फर्स्ट कम फर्स्ट। देखो, सबसे पहले जो आपको Affiliate Marketing में फोकस करना है गाइस वो है गाइडेंस। Affiliate Marketing क्या है मैं आपको समझा देता हूं। Affiliate Marketing is like कि आपके पास पेशेंट आ रहे हैं और आप डॉक्टर हो, और आप डॉक्टर के नाते आप उसका एक पेन प्रॉब्लम है, उसके पास एक सोल्यूशन चाहिए उसको, वो सोल्यूशन आपसे मांगने आ रहा है। बस Affiliate Marketing यही है। एक डॉक्टर इस दुनिया का सबसे बेस्ट एफिलिएट मार्केटर होता है। क्यों? उसको ट्रस्ट करते हैं डॉक्टर को कि डॉक्टर जो भी लिख के देगा उससे मैं ठीक हो जाऊंगा। और डॉक्टर क्या लिख के देता है? प्रिस्क्रिप्शन में दवाइयां। दवाइयां क्या होती है? जिनसे वो एफिलिएट होता है, जिस वजह से आपका पेशेंट जो है आंख बंद करके उस दवाई को केमिस्ट से परचेज कर लेता है और फार्मा कंपनी उस डॉक्टर को उसके लिए पे आउट दे देती है। तो एक डॉक्टर इस दुनिया का सबसे बेस्ट एफिलिएट मार्केटर होता है मेरे नजर में, और आज मैं आपको उसी डॉक्टर के लेवल पे Affiliate Marketing करना सिखाऊंगा। ये शत प्रतिशत तरीका है गाइस, अगर आपको Affiliate Marketing करना है। इस दुनिया के सारे बड़े एफिलिएट मार्केटर इसी प्रिंसिपल पे अपना Affiliate Marketing जो है उसको अंजाम देते हैं, इंक्लूडिंग मी। अब जब मैं इंक्लूडिंग मी की बात कर रहा हूं तो गाइस मैं एक काम करता हूं, मैं अपने कुछ एफिलिएट इनकम्स आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूं ताकि आपको वो कॉन्फिडेंस आ जाए कि ऐसा करना पॉसिबल है। सो गाइस, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये आप देख सकते हो कि अभी तक का टोटल मैंने इस एक प्लेटफॉर्म से बयालीस हजार नौ सौ पैंतालीस, अगर मैं यहां पर आपको दिखाऊं तो लेट्स डू वन थिंग, बयालीस हजार नौ सौ पैंतालीस और प्लस सत्रह सौ पाँच अभी अकाउंट बैलेंस है जो कि आना है सत्रह सौ पाँच। तो गाइज मैंने अभी तक चवालीस हज़ार छः सौ पचास जो है यहाँ से यूएसडी अर्न कर लिया है। अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं तो तकरीबन छत्तीस लाख छिहत्तर हज़ार रुपये मैंने यहाँ से एक प्लेटफॉर्म से अर्न किया है। अगर आपको रिफ्रेश करने की बात आ रही है तो मैं रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ, आप देख लो ये रिफ्रेश हो गया है, सेम अमाउंट है, सब कुछ सेम है। और सेकंड प्लेटफॉर्म पे भी अगर मैं जाऊँ तो आप यहाँ पर मेरा नाम देख लो, जो भी देखना है आपको देख सकते हो। आप यहाँ पर भी देखो पब्लिशर कमीशन में मैंने इकतालीस हज़ार चार सौ अस्सी डॉलर यहाँ से भी अर्न कर लिया। तकरीबन ये भी उतना ही अमाउंट आता है, थोड़ा बहुत इससे अगर कम होगा, छत्तीस की जगह वो चौंतीस लाख हो जाएगा, बट यहाँ से भी मैंने करा है। बाकी अगर मैं यहाँ से भी दिखाऊं, आप नाम वगैरह यहाँ पर चेक कर लो, यहाँ पर भी तकरीबन मैंने थोड़ा बहुत डॉलर्स अर्न किए हैं, आप देख सकते हो। ये हर महीने का रिपोर्ट निकालना पड़ता है, इसलिए इसमें थोड़ा टाइम लगता है और इसमें एक बार में रिपोर्ट नहीं निकलता है, तो मैं आपको बिट्स एंड पीसेस में दिखा रहा हूँ कि यहाँ से भी मैंने अर्न किया है। तो इस तरीके से एक और मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी ऐसे तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, सारे दिखाने बैठूंगा तो टाइम लग जाएगा। अर्निंग हिस्ट्री में आप roy digital का नाम देख पा रहे हो यहाँ पर, और यहाँ पर भी तकरीबन मैंने कितना अर्न कर लिया अभी तक आप देखो, चार लाख दस हजार यहाँ से और तेरह हजार समथिंग यहाँ से भी अर्न कर लिया है। पेड में भी आप देख सकते हो ये सारा पेड है। तो इस तरीके से Affiliate Marketing दोस्त होता है और Affiliate Marketing में बहुत अच्छा खासा स्कोप है। तो आप यकीन मानिए कि आज के इस वीडियो के अंदर मैं ये सारे टेक्निक्स आप लोगों से शेयर करूंगा कि मैं खुद Affiliate Marketing कैसे करता हूं और आप अगर करना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या-क्या सीखने की जरूरत है। सिखाने के लिए मैं बैठा हूं, लेकिन एक डिस्क्लेमर के साथ मैं आपको आगे ले जाना चाहूंगा, वो ये है कि आप जितना मर्जी मेरे वीडियोस देख लो, आप जितना मर्जी किसी और का भी वीडियो देख लो, आप अर्निंग तभी करोगे जब आप इस चीज को उस लेवल पर करोगे जिस लेवल पर मैं या दूसरे एफिलिएट मार्केटर करते हैं, जिसके अंदर तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। वन है आपका पैशन, कि ये करने का मन है या सिर्फ पैसे को देख के आ रहे हो। अगर पैसे को देख के आ रहे हो तो Affiliate Marketing नहीं, बहुत सारी और चीज अवेलेबल है। और सेकंड, आपका फोकस कितना होगा इसके अंदर। ऐसा तो नहीं है कि आप भटक जाओगे बीच में जाके, बिल्कुल डेडिकेटेडली करोगे ना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप दो तीन दिन, चार दिन या दो हफ्ते करके आप बता रहे हो यार ये तो नहीं होने वाला, चलो छोड़ो। अगर ऐसा है तो आप अभी से मत करो, आप अपना टाइम और रिसोर्स जो है वो खराब कर दोगे। थर्ड है पेशेंस। पेशेंस के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको ये ध्यान में रखना है कि कोई भी काम क्विक नहीं होता है इस दुनिया में, उसको नर्चर करना पड़ता है, उसको अपने हाथ से संवारना पड़ता है, सींचना पड़ता है। तो Affiliate Marketing काम आसान है, लेकिन इसमें भी वो सारे प्रिंसिपल्स जो हैं वो फॉलो होते हैं जो कि एक अर्निंग करने के लिए जरूरत है। तो जिसके अंदर थर्ड है पेशेंस, जो आपको ध्यान में रखना है कि तकरीबन तीन से छह महीने आपको विदाउट इधर उधर देखे कि यार मेरा रिजल्ट नहीं आ रहा तो छोड़ दो, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। तो ये मेरी तरफ से डिस्क्लेमर था और आज का वीडियो मैं अब स्टार्ट करता हूं कि आपको आज मैं क्या-क्या सिखाने वाला हूं। अगर ये डिमांडिंग वीडियो थी आपके लिए तो आप लाइक से शुरू कर सकते हैं और कमेंट में आपको कोई प्यारा सा कुछ लिख देना है जिससे मेरा मोटिवेशन अप रहे, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना, क्योंकि इस वीडियो में जो चीज मैं बताने वाला हूं वो हजारों रुपए के कोर्सेस में बिकते हैं। अभी मैं आपको प्रूफ भी दूंगा कि मेरा भी कोर्स था जो कि कई हजारों का था और लोगों ने उसको बाय भी किया और कितने लोगों के रिजल्ट्स आए हैं वो भी चीज मैं आप लोगों से शेयर करूंगा मीन वाइल द वीडियो. तो आगे बढ़ते हैं वीडियो के साथ। सो गाइस, सबसे पहले आते हैं हमारे फर्स्ट स्टेप में, विच इज सेलेक्टिंग निच। अब बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना क्योंकि लोग यहीं पर ही सबसे बड़ी गलती करते हैं अपने Affiliate Marketing के करियर को स्टार्ट करने के शुरुआती दिन में। वो क्या सोचते हैं कि जो भी आइटम जिसका मार्जिन ज्यादा है, जिसका प्रॉफिट ज्यादा है, जो कि बाकी यूट्यूबर्स ने दिखा दिया, वही प्रोडक्ट जो है उनको लेना है और उन पे ही काम स्टार्ट करना है। सबसे बड़ी गलती, फर्स्ट स्टेप में ही वो अपना जो कवर है वो खो देते हैं अपने करियर की। खासकर अगर मैं बात करूं हमारे इस Affiliate Marketing इंडस्ट्री में, आपको ये नहीं करना है। देखो क्या है, आपको एक बिजनेस स्टार्ट करना है। Affiliate Marketing इज व्हाट, ये एक बिजनेस ही तो है। खाली ऑनलाइन कर रहे हो तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि ये कोई ऑनलाइन का एक अलग ही चीज हो गया, इसका अलग ही नाम होगा। नहीं, ये भी एक बिजनेस है और बिजनेस हमेशा दुनिया में वही करना चाहिए जिसमें आपका इंटरेस्ट है। अगर मान के चलो अमन गुप्ता जो सीए थे, उनका इंटरेस्ट हेडफोन्स या गैजेट्स में था। अगर इसके अलावा अगर ये कोई और कंपनी खोल लेते जो कि ऑयल बनाती है, केमिकल बनाती है, तो शायद उनको वो इतना अच्छा नहीं कर पाते। और जो पीयूष है उनको लेंस कार्ट मतलब लेंस या फिर चश्मा बनाने का एक पैशन था, तो अचानक से उनको लगा कि यार ये करना चाहिए, तो वो उसमें घुसे और पूरे मन से लगा के उसको कहां तक पहुंचा दिया हम सब जानते हैं। और मान के चलो अगर वो कॉस्मेटिक बिजनेस में होते तो शायद वो उतना अच्छा नहीं कर पाते। एग्जैक्टली मेरे केस में मैंने हमेशा डिजिटल मार्केटिंग के प्रोडक्ट्स के ऊपर ही Affiliate marketing किया है। क्यों? क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था, शुरू से इसमें पैशन था, तो मैं कभी भी इससे डेविएट नहीं हुआ, कभी भी इससे भटका नहीं। और देखो आज मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया कि मैं कहां तक आराम से कर पाता हूं। नाउ अब आप अपना पैशन कैसे ढूंढोगे? अगर आपको पता है तो उससे तो बेस्ट कोई बात ही नहीं है, लेकिन अगर नहीं पता है, चलो मैं अब आपको पैशन ढूंढने में हेल्प करता हूं। पैशन ना कुछ भी हो सकता है, ये मत समझना कि फूड, ऑटोमोबाइल या हेल्थ या डिजिटल मार्केटिंग या फिर मतलब वगैरह वगैरह जो बड़े बड़े निच हैं यही निच होते हैं, बिल्कुल भी नहीं। Niche could be of anything. अगर आपको घर में रह के साफ सफाई करना पसंद है, मतलब घर को टिंच रखना पसंद है, ये भी एक पैशन हो सकता है। आपको बात करना पसंद है, ये भी आपका एक पैशन हो सकता है। आपको बाइक चलाना अच्छा लगता है, आपका ये पैशन है। आपको गैजेट्स को छेड़ना पसंद है, मतलब उसमें से नई नई चीजें निकालना, ढूंढना, ये सब पसंद है, तो ये सारी चीजें पैशन में काउंट होता है। तो इसीलिए आप बिल्कुल भी ये मत सोचना कि आपके अंदर कोई टैलेंट नहीं है, आपके अंदर टैलेंट है, बस आपको ये देखना है कि आप किस चीज को अच्छा कर रहे हो और मन लगा के कर रहे हो। मैं उसमें प्रोडक्ट ढूंढना आपको सिखा दूंगा, उसकी टेंशन मत लो। आई होप गाइस आपको ये क्लियर हो गया कि निच कौन सा ढूंढना है और कैसे ढूंढना है। लेकिन अगर आपको फिर भी पता नहीं लग रहा कि आपका पैशन क्या है, तो आप अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेंबर से पूछो कि आप लोगों को क्या लगता है कि मैं कौन सी चीज को बड़े मन से करता हूं या बड़े ध्यान से करता हूं। देखना आपके फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर्स में से कोई एक ऐसा जरूर होगा जो कि आपको बता ही देगा कि आप किस चीज में अच्छे हो और किस चीज में आपको काम करना बहुत अच्छा लगता है। बस वहीं से आपको ट्रिगर हो जाएगा, अच्छा मैं इस चीज में अच्छा हूं, बस वहीं से आपका स्टेप नंबर वन जो है सिलेक्टिंग निच वो कंप्लीट हो जाता है। तो यहां से तो आपको आपका पैशन मिल गया। नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट चीज वो ये है कि आपको ये देखना है कि आपके पैशन के अंदर वो प्रॉफिटेबल कैटेगरी कौन सी है जो कि आपको Affiliate Marketing के अंदर काफी अच्छा कन्वर्जन के साथ साथ मार्जिन भी देगा, ताकि आप कम टाइम में एक ज्यादा मार्जिन के साथ ज्यादा कमा सको, है ना। तो उसके लिए हम चलेंगे अमेजॉन में। सो गाइस नाउ मैं यहां पर अमेजॉन पे हूं और अमेजॉन दुनिया का एक ऐसा वेबसाइट है जो कि इस दुनिया में ऑलमोस्ट हर कोई ट्रस्ट करता है यहां से प्रोडक्ट बाय करना। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर आपको अपना वो प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट मिल जाएगा जो कि आप काम करोगे और उसमें आप अपना करियर जो है बड़े आसानी से स्टेबल कर सकते हो। तो यहां पर सबसे पहले जाओ अमेजॉन पे और यहां पर ऑल पे जाके आप अपना कैटेगरी ढूंढ लो, शॉप बाय कैटेगरी। यहां से ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब mobiles and computers for example मैंने कहा था कि मान के चलो कि आपको गैजेट्स अच्छे लगते हैं तो आप मोबाइल एंड कंप्यूटर्स या इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम यहां से इस कैटेगरी को निकाल सकते हो। ये तो एक सुपर कैटेगरी हो गई, लेकिन इसके अंदर भी निच ये नहीं है कि आप पूरे मोबाइल सेक्शन पे या पूरे कंप्यूटर सेक्शन पे काम करोगे, ऐसा भी नहीं है। मान लेते हैं कि मैं मोबाइल सेक्शन पे गया, अब यहां पर जो ये कैटेगरी आई है this is known as your niche. अब इसमें से आप काम करोगे। मान लेते हैं मैं वेयरेबल डिवाइसेस पे काम करूंगा, ठीक है, तो अब मैं वेयरेबल जब डिवाइसेस पे काम करूंगा तो सिर्फ और सिर्फ मैं इस पे ही काम करूंगा।
कि इसके बाहर मैं किसी और चीज के बारे में कंटेंट नहीं बनाऊंगा। मुझे मेरी ऑडियंस जानेगी कि मैं वेरेबल डिवाइसेस का एक्सपर्ट हूं, मैं इसकी जो राय दूंगा या इसका जो कंसल्टेशन दूंगा वो इतना अप्रोप्रिएट और एक्यूरेट होगा कि लोग उसी टाइम पे आपके उस एफिलिएट लिंक को क्लिक करके आपके उस प्रोडक्ट को बाय कर लेंगे। लेकिन वहीं अगर मैं बोलूं आप वेरेबल पे भी अपना कंसल्टेशन दे देते हो, आप मोबाइल फोन पे भी दे देते हो, आप लैपटॉप पे भी दे देते हो, आप सीपीयू पे भी दे देते हो, आप माउस पे, कीबोर्ड पे, सब पे दे देते हो, तो लोग आपको ना उतना एक्सपर्ट लेवल का इन्फ्लुएंसर नहीं मानेंगे। तो मैं इस चीज पे फोकस करना चाहूंगा कि अगर आप बिल्कुल निच पे अपने डटे रहोगे तो आपके दो बहुत बड़े फायदे होने चाहिए। एक तो आपका ऑडियंस का ट्रस्ट बहुत स्ट्रांग तरीके से आपकी तरफ फ्लो करेगा, और सेकंड जो है ना, ये आपकी तरफ ब्रांड डील्स को अट्रैक्ट करेगा। मान लो कल की डेट में कोई बड़ा ब्रांड या छोटे मोटे ब्रांड अपने वेरेबल निकाल रहे हैं, तो उनको पता है कि आप फॉर एग्जांपल मेरे केस में Hrishikesh Roy वेरेबल्स के एक्सपर्ट हैं, इनका जो ब्लॉग है, इनका जो आर्टिकल है, ये वेरेबल पे ही बहुत ऑडियंस को अट्रैक्ट करता है और लोग इसमें ट्रस्ट करते हैं। वो मुझे आएंगे और बोलेंगे सर हम एक नया वेरेबल निकाल रहे हैं, कैन यू प्लीज इसके ऊपर एक आर्टिकल लिख दोगे, इसके ऊपर एक पोस्ट लिख दोगे? मैं बोलूंगा बिल्कुल लिख दूंगा। तो ये चीज कब हुआ? ये तभी हुआ जब उन्होंने आपको एक निच पे एक्सपर्ट माना। तो ब्रांड डील और ट्रस्ट फ्लो ऑडियंस का ये दोनों अगर रहेगा तो आप Affiliate Marketing से तो अर्न करोगे करोगे, लेकिन ये स्पॉन्सर्ड पोस्ट लिख लिख के भी आप लाखों में अर्न करोगे। और ये शत प्रतिशत सच है, ये एक ट्रुथ है जो कि इस दुनिया में ऐसा हो भी रहा है। तो अभी तक मैं आशा करता हूं इतना तो आपका हो गया है। तो इस तरीके से आप फॉर एग्जांपल वेरेबल्स पे जाओगे और यहां पर आपके पास अनगिनत प्रोडक्ट होंगे जिन पे आप कंटेंट गाइस बना सकते हो। आप यकीन मानो आप पूरे साल कंटेंट लिखते लिखते बनाते बनाते थक जाओगे, लेकिन इनके प्रोडक्ट्स जो हैं वो खत्म नहीं होंगे। तो आप जल्दी से चलते हैं इसकी प्रॉफिटेबिलिटी निकालने के लिए। तो इसके लिए आपको जाना है अमेजॉन एसोसिएट्स फी शेड्यूल पे, और यहां पर हम सर्च करेंगे कि अमेजॉन हमें इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे कितना कमीशन देगा। तो यहां पर आपको ढूंढना पड़ेगा सबसे पहले ये कौन सी कैटेगरी में आता है गाइस, ये वेरेबल टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रॉनिक्स में आता है। तो आप यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स देख लो, ये रहा इलेक्ट्रॉनिक्स, इस पे आता है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स पे आपको 5% का वूपिंग मार्जिन मिलेगा गाइस। 5% समझ रहे हो? मतलब मान लेते हैं अगर कोई प्रोडक्ट है, लेट्स सपोज मैं इस पे किसी एक प्रोडक्ट पे गया, मैं भी क्लिक कर देता हूं एंड मान लेते हैं ये साढ़े चार हजार का प्रोडक्ट है, तो तकरीबन आप इस पे 200 से 300 रुपए जो है मार्जिन अर्न कर सकते हो विदाउट इसको खरीद के। क्योंकि ट्रेडिंग में क्या होता है, पहले आप इसे खरीदते हो, खरीदने का कॉस्ट होता है, उसको स्टॉक करने का कॉस्ट होता है, फिर उसको सेल करने का कॉस्ट होता है। विदाउट वो खरीदे आप इस पे 200 से 300 रुपए अर्न कर रहे हो गाइस। इससे बेस्ट डील इस दुनिया में नहीं हो सकती। आप देखो यहां पर कितने प्रोडक्ट है जिनको आप एफिलिएट कर सकते हो, मतलब आप यकीन नहीं कर सकते इतना प्रॉफिटेबल ये बिजनेस हो सकता है। अगर मान के चलो मैं सिंपल से कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर बात करूं, आपका जो ब्लॉग कंटेंट है काफी ट्रैफिक ला रहा है, क्योंकि वो सारे टेक्निक्स मैं बता दूंगा जिससे आप लाओगे। तो अगर मान लेते हैं दिन के सिर्फ 10 आइटम भी सेल हो रहे हैं, 10, जो कि मैं अभी इनिशियल डेज का ही टारगेट ले रहा हूं, तो मल्टीप्लाई बाय अगर दो सौ रुपए का मेरा एक वॉच का कमीशन है तो मैं दिन में आराम से दो हजार रुपए अर्न कर पाऊंगा। मल्टीप्लाई बाय तीस कर दो तो आप साठ हजार रुपए तो मिनिमम अर्न कर पाओगे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर कंटेंट लिख के एफिलिएट कमीशन से। जिस दिन ये आइटम आपके पचास बिकने शुरू हो जाएंगे तो आप यकीन मानो आप दिन के दस हजार रुपए अर्न करोगे और मंथली आप अर्न करोगे तीन लाख रुपए। जिस दिन आपकी वेबसाइट का ट्रस्ट फ्लो और स्ट्रांग हो जाएगा तो गाइज आपका तो चांदी चांदी हो जाएगी, ये बढ़ता जाएगा और आपका एफिलिएट कमीशन तो आएगा ही आएगा, ब्रांड डील्स भी आनी शुरू हो जाएगी और फिर इसी तरीके से आपका करियर जो है वो सातवें आसमान में जाने के लिए रेडी हो जाएगा। तो हमने स्टेप नंबर वन अपना जो है वो कंप्लीट कर लिया है, विच इज सिलेक्टिंग निच। इस पे कोई भी क्वेश्चन है कमेंट जरूर करना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश पूरी करूंगा। फिर भी मैं एक चीज और बता देता हूं कि ये बिल्कुल मत समझना कि आपको सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम पे ही काम करना है, ऐसा बिल्कुल कतई नहीं है। आप यहां पर जाना, शॉप बाय कैटेगरी पे जाना, जिस भी चीज में आपका इंटरेस्ट है, आपका ब्यूटी में इंटरेस्ट है, आपका हेल्थ में इंटरेस्ट है, आपका ग्रोसरी में इंटरेस्ट है, आपका कार, मोटर बाइक, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स, किसी में भी इंटरेस्ट है, बुक्स में इंटरेस्ट है, आप किसी चीज में भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं ब्यूटी में चला जाता हूं, तो ब्यूटी में भी अगर मान लेते हैं मेकअप, आप में से कोई अगर फीमेल है या फिर फीमेल क्या मेल भी कर सकते हैं, अगर मेल है आपको इन मेकअप आइटम्स की नॉलेज है, पैशन है, तो आप इन पे काम स्टार्ट कर दो। अब इसमें भी अगर मैं दिखाऊं तो इस पे भी अच्छा खासा मार्जिन है। तो ये कौन से कैटेगरी में आता है मैं सबसे पहले बता देता हूं और उसके बाद यहां पर चलते हैं ब्यूटी में। सो एक बार ब्यूटी सर्च करते हैं तो गाइस ब्यूटी में भी आपको पांच परसेंट का सीधा वूपिंग मार्जिन मिलता है। पांच परसेंट का मार्जिन यार कोई ऐसी चीज पे जो कि आप खरीद नहीं रहे, ट्रेडिंग में भी पांच परसेंट का मार्जिन ढंग से नहीं मिलता। ये पार्ले जी, कोका कोला या पेप्सी वगैरह बेच के दुकान लगा के भी आप यहां पर सिर्फ एक वेबसाइट में बेच रहे हो। और मान लेते हैं कि इसमें से कोई एक नया आइटम है, ये तो बहुत सस्ते सस्ते आइटम है, आप यकीन मानो कि अगर आपका ट्रस्ट बन गया, मार्केट में एक फ्लो बन गया ना, तो ब्रांड डील्स आपके एफिलिएट कमीशन से ज्यादा आ सकती है। लेकिन अभी फिलहाल आप Affiliate Marketing पे ही फोकस करो। तो यहां से भी आप दिन के सौ दो सौ का लिपस्टिक सेल कर रहे हो, जो कि बहुत बड़ी बात है। अगर मैं यहां पर आपको दिखाऊं बीस हजार इसकी रेटिंग है, मतलब इतना देख रहे हो, तीन तीन हजार ये पास्ट महीने, मतलब लास्ट महीने में तीन हजार बिका है। तो यानी ये प्रोडक्ट तीन हजार बार अगर बिका है, इसमें से अगर दस परसेंट भी आप बेचते, तीन सौ भी आप बेचते, तो आप मल्टीप्लाई बाय चार सौ कर दो और उसका पांच परसेंट निकाल लो, वो आपका होता। तो यानी जो प्रोडक्ट बहुत ज्यादा बिक रहा है, आप देख रहे हो सौ बिक रहा है, मतलब इस पे काम मत करो, एक हजार बिक रहा है, इस पे काम करो। तो जिस प्रोडक्ट में आप देख रहे हो कि सेल ज्यादा आ रही है तो आप उस प्रोडक्ट पे काम करोगे। ये एक प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट निकालने का एक और तरीका है, इस पे भी आप काम कर सकते हो इस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फाइनली हमारा स्टेप नंबर वन जो है वो कंप्लीट हो जाता है कि हमने अपना निच जो है वो सिलेक्ट कर लिया है। गाइस अब आते हैं हमारे स्टेप नंबर टू में, which is known as deciding domain. अब डोमेन की जरूरत यहां पर क्यों है? देखो क्या है, जब हम Affiliate Marketing करने उतरे हैं तो हमें क्या करना है, हमें ऑडियंस चाहिए। अब ऑडियंस चाहिए कहां चाहिए, तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप अपनी खुद की वेबसाइट बना लो या फिर आप कोई सोशल मीडिया अपना कोई हैंडल बना के जिसके अंदर ट्विटर हो गया, यूट्यूब हो गया, या फिर फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, आप वहां पर कंटेंट डालना स्टार्ट कर दो। लेकिन अगर मैं प्रेफरेंस की बात करूं तो मैं हमेशा अपनी एक वेबसाइट को यहां पर प्रेफरेंस दूंगा। रीजन क्योंकि वो मेरा खुद का एसेट है। सोशल मीडिया हैंडल जब चाहे वो बैन हो सकता है, बंद हो सकता है, ब्लॉक हो सकता है, कोई यूजर्स रेगुलेशन आ गया, कुछ भी हो सकता है, बट वेबसाइट जो है वो हमेशा मेरी रहेगी और उस पर कोई भी थर्ड पार्टी कोई उसमें इंटरफेरेंस नहीं कर सकता है। तो इसलिए मैं चाहूंगा कि मेरी ऑडियंस मेरे पास आए डायरेक्टली मेरे वेबसाइट के अंदर, जो कि मेरा बनाया हुआ है। इसलिए मैं यहां पर चाहूंगा कि आपका खुद का एक डोमेन नेम हो। That is the number one thing जो कि आपको माइंड में रखना है। सेकंड, जब आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा ना तो आपकी वेबसाइट की एक वैल्यू क्रिएट हो रही है। आप चाहो तो फ्यूचर में उसको बहुत ओवर प्राइस करके सेल तक कर सकते हो, बट आप कभी भी अपना सोशल मीडिया हैंडल किसी को सेल नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैंने कभी कभार सुना है कि सोशल मीडिया हैंडल सेल हुए हैं, लेकिन वो ऑथेंटिक नहीं होगा in comparison to website selling पे, क्योंकि वेबसाइट सेलिंग के लिए प्रॉपर एक चैनल बना हुआ है, प्रॉपर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है फ्लिपा, जहां पर आप जाके अपनी वेबसाइट को बेच सकते हो अगर आपके पास ट्रैफिक एक पर्टिकुलर निच पे है। तो ये मेन सेकंड इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके लिए मैं अपना खुद का डोमेन लेके अपनी वेबसाइट को होस्ट करना चाहूंगा। तो अब मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आपको डोमेन नेम कैसे सर्च करना है। तो उसके लिए हम चलेंगे godaddy.com पे और यहां पर जाके मैं अपना डोमेन नेम टाइप करूंगा। लेकिन उससे भी पहले अगर मैं बात करूं तो मैं चैट जीपीटी को ओपन करूंगा और उनसे पूछूंगा कि मेरा डोमेन नेम कैसा होना चाहिए। मान लेते हैं मैंने अपना निच सेलेक्ट कर लिया है, निच है मेरा वेरेबल डिवाइस। तो फॉर एग्जांपल मेरा जो निच है वो वेरेबल डिवाइस है, तो मैंने यहां पर लिख दिया है। एंड फिर मैं यहां पर लिखूंगा चैट जीपीटी से kindly suggest me some one word domain name for my new affiliate marketing website. Simple, enter कर दो। अब ये आपको आपके लिए एक डोमेन नेम सेलेक्ट करने में हेल्प करेगा, जैसे कि वेरा, गैजेटो, टेकफिट। अब मैंने इसको वन वर्ड का ही क्यों बोला है, क्योंकि इससे आपका जो डोमेन नेम है वो शॉर्ट रहेगा और थोड़ा फैंसी रहेगा। अगर ये डुअल वर्ड होगा तो वो क्या होगा, एक तो कैरेक्टर लिमिट बढ़ा देगा, स्पेलिंग मिस्टेक्स के भी बहुत सारे चांसेस होंगे। वन वर्ड एक अच्छा सा आपका रेपुटेशन बनाने में हेल्प करता है, तो मैंने इसको यहां पर दे दिया ये काम। अब मैं अगर बात करूं तो आपको जरूरी नहीं है इसमें सारे डोमेन जो है वो मिल जाएंगे। मैं इसमें से कोई एक डोमेन को सिलेक्ट करता हूं, जैसे कि वेरा। अगर मैं इसको देखूं, let's go here and then click on it. अब अगर आपको मिल जाता है डॉट कॉम में तो बहुत अच्छी बात है, बट डॉट कॉम का ये प्राइस जो है चालीस लाख अट्ठानवे हजार रुपए का ये डोमेन नेम है। तो आप इसका वैल्यू समझ गए जो कि मैंने आपको समझाया क्यों आपका खुद का एक डोमेन नेम होना चाहिए। फ्यूचर में अगर आपके पास ये होता तो आप इसको इतने रुपए में बेच पाते, लेकिन वहीं अगर ये डॉट इन पे मुझे मिल रहा है तो मैं इसको डॉट इन पे ले सकता हूं। अगर मुझे इंडियन ऑडियंस को टारगेट करना है, जो कि मैं अमेजॉन डॉट इन के लिए काम करूंगा तो मैं इंडियन ऑडियंस को ही टारगेट करूंगा। अमेजॉन डॉट इन जो है वो यूएस के ऑडियंस को टारगेट करके मैं कर ही नहीं सकता, क्योंकि उसमें प्रोडक्ट खाली इंडियन प्रोडक्ट्स ही होंगे। तो फॉर एग्जाम्पल मेरा वेरा डॉट इन जो है कंफर्म हो गया, तो मैं इसको यहां से ले सकता हूं। बट अभी ये फिर से आ गया this domain is not available. तो अगर अवेलेबल ही नहीं है, सो नेक्स्ट डोमेन पे चलते हैं, गैजेटो। I don't think so कि ये भी अवेलेबल होगा, नाम से ही पता लग रहा है। टेक फिट भी बिल्कुल अवेलेबल नहीं होगा।
वेरी पे एक बार चेक कर सकते हैं। Let's go and check very. तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि वेरी डॉट कॉम तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन वेरी डॉट इन अवेलेबल है, तो आप इसको मेक इट यूर्स पे क्लिक करके इसको बाय कर सकते हो। अमेजॉन इंडिया में भी काफी ज्यादा स्कोप है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो। आप डॉट इन को प्रेफर बिल्कुल कर सकते हो क्योंकि यहां पर भी बहुत सेल आते हैं दोस्त। अब कंटिन्यू कार्ट पे क्लिक करते हैं और ये मुझे तीन साल के लिए चौदह सौ सैंतालीस रुपए का मिल रहा है वेरी डॉट इन। अब अगर मैं इसको एक साल का लेना चाहूं तो मैं एक साल का भी ले सकता हूं और ये मुझे पाँच सौ चौबीस रुपए का पड़ेगा। लेकिन बात पता है क्या है, जब आप Affiliate Marketing करते हो तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको इसको लॉन्ग टर्म चलाना है, तो आपको हर चीज को लॉन्ग टर्म के लिए अभी से ले लेना ज्यादा फायदेमंद होगा। इससे आपकी सीरियसनेस गूगल की नजरों में भी काउंट होती है और गूगल देखता है कि जो डोमेन नेम ज्यादा टाइम के लिए लिया गया है मतलब वो सीरियस डोमेन नेम है और उस वेबसाइट के अंदर जो कॉन्टेंट है वो भी एक अच्छा कॉन्टेंट माना जाएगा। इसीलिए आप इसे तीन चार पांच साल जितने साल के लिए लेना चाहो आप यहां पर ले सकते हो। लाइक मैंने यहां पर दस साल करते ही ये फिफ्टी टू हंड्रेड का यहां पर दिखा रहा है। तो फॉर एग्जांपल सिर्फ आपके नॉलेज के लिए मैं इसको एक साल के लिए अभी आपके सामने बाय कर लेता हूं। I am ready to pay. जैसे मैं इसको पे करूंगा, कंप्लीट परचेज पे क्लिक करते हैं। कंप्लीट परचेज पे क्लिक करते ही ये प्रोसेसिंग आ जाएगा। तो गाइज वेरी डॉट इन हमने परचेज कर लिया है। तो गाइज इस डोमेन के परचेज के साथ हमारा स्टेप नंबर टू जो है ये कंप्लीट हो जाता है कि हमने एक डोमेन नेम जो है वो डिसाइड कर लिया है, जो कि मेरे बिल्कुल लाइन ऑफ प्रोडक्ट से अप्रोप्रिएट तरीके से मैच खाता है वेरी डॉट इन, जिसमें मैं वेरिएबल्स के कंसल्टेशंस, आर्टिकल्स और गाइडेंस दिया करूंगा। तो ये मेरा स्टेप नंबर टू था। अब स्टेप नंबर थ्री में हम जल्दी से वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर लेंगे और वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए मैं यूज करूंगा गाइज होस्टिंगर। होस्टिंगर मेरा एक one of the favourite brand है। क्यों मैं इसको ट्रस्ट करता हूं? क्योंकि होस्टिंगर का जो स्पीड है और इसका जो प्राइस है ना, ये इतना जबरदस्त अपने आप को जस्टिफाई करता है कि मैं क्या बोलूं। इस प्राइस में मुझे इस तरीके का क्वालिटेटिव होस्टिंग मुझे बिल्कुल नहीं मिलता है। मैंने एक बार खरीद लिया और एक ही बार में मैंने सारे डोमेन्स को यहीं पर होस्ट कर दिया है। आप यकीन मानो आपको बार बार होस्टिंग खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती है, तो इसीलिए मैं होस्टिंगर को रिकमेंड भी करता हूं। अच्छा, एक और चीज कि अगर जैसे मेरे पास तो होस्टिंगर है तो मैंने सिर्फ डोमेन नेम को खरीदा, अब मैं इसको यहां पर आऊंगा और लैच मैं इसके साथ कर दूंगा। लेकिन अगर आपके पास कोई भी डोमेन नेम या होस्टिंग नहीं है तो आप सिर्फ होस्टिंगर से होस्टिंग खरीद लो, डोमेन को अलग से खरीदने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। फर्स्ट डोमेन नेम आपको होस्टिंगर की तरफ से फ्री मिल जाएगा। और अगर आप होस्टिंगर लेना चाहते हो तो हमेशा इसका मैक्सिमम प्लान लेना चार साल के लिए, जो कि इतना अफोर्डेबल है कि चार साल तक आपको कुछ भी पे नहीं करना है। आपको आज के रेट वाला जो अमाउंट है वो फिक्स हो जाएगा चार साल के लिए, वरना हर साल ये बढ़ा देता है अमाउंट, और हर साल जब बढ़ता है ना अमाउंट तो वो बहुत चुभता है हमें पे करने के लिए। और एक और चीज, अगर आप होस्टिंगर मेरे एफिलिएट लिंक से बाय करोगे जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आपको दो नहीं, चलो तीन फायदे करा दूंगा। फायदा नंबर वन, आपको एक कोड दूंगा ROYDIGITAL, Roy without space digital लिखना, अप्लाई करना, टेन परसेंट का फ्लैट discount जो भी अमाउंट होगा। सेकंड फायदा, आपको इस पूरे प्रोसेस के अंदर मैं जितने भी प्रीमियम प्लगइन्स दिखाऊंगा वो सारे प्रीमियम प्लगइन्स आपको मेरी तरफ से लाइसेंस्ड वर्जन उसका मिलेगा एक साल के लिए, बाकायदा उसमें अपडेट्स मिलेंगे, तो वो मेरी तरफ से आपको गिफ्ट होंगे, जिसके अंदर बहुत बड़े बड़े प्लगइन्स के नाम है। अगर आप यकीन नहीं मान रहे हो तो आप पूरे वीडियो को देखते चलो, आपको यकीन हो जाएगा कि वो कितने बड़े बड़े प्लगइन्स हैं। और थर्ड बड़ा फायदा होगा कि अगर आपने होस्टिंगर बाय किया है तो आप उसमें जो भी नया वेबसाइट बनाओगे उस पर ये सारे प्लगइन हम ना ही सिर्फ आपको देंगे, बल्कि उन सारे प्लगइन्स के जितने भी इनिशियल सेटअप्स हैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसको करना, वो हमारी टीम की तरफ से आपको ऑफर किया जाएगा। तो ये तीन बड़े चैलेंज जो एक नए एफिलिएट मार्केटर के लिए होते हैं वो हम आपको सॉल्व करके देंगे। मेरी तरफ से आपको गिफ्ट है, क्योंकि अभी जो जो सेटिंग्स होगा ना, हो सकता है आपके सर के ऊपर से जाए, लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक से बाय करना है और मुझे रिसीट मेरे ईमेल पे भेज देना है। बाकी अभी कॉन्सेंट्रेट करो पूरे इस कोर्स पे, बाद में जब ये कोर्स खत्म हो जाए तब बाय कर लेना और अपना प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर देना। तो गाइस प्रोसेस देख लो। अब मैं सीधा जाऊंगा लैचिंग करने के लिए वेबसाइट्स पे। यहां पर क्रिएट और माइग्रेट वेबसाइट पे मैं क्लिक करूंगा। देन यहां पर मैं skip I don't want personalise experience पे क्लिक करना है मुझे और क्रिएट अ न्यू वेबसाइट पे सिलेक्ट करना है। देन यहां पर वर्डप्रेस को सिलेक्ट करना है मुझे और यहां पर मुझे अपने ईमेल आईडी को मेंशन करना है जो कि एक्टिव होगा, ऑपरेशनल होगा, क्योंकि ये जो ईमेल भेजेगा पासवर्ड के लिए या किसी और चीज के लिए वो मेरे पास आना चाहिए। और यहां पर आप अपना कोई भी एक अच्छा सा पासवर्ड रख सकते हो जो कि आपको याद बिल्कुल रखना है हंड्रेड परसेंट तरीके से। और ये सारे जब मैच हो जाए तब आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। देन यहां से कुछ नहीं करना है सिवाय आप गूगल साइट किट को जरूर रखना। देन कंटिन्यू पे क्लिक कर दो एंड देन यहां से कोई थीम लेने की अभी फिलहाल आवश्यकता नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। अब यहां पर आके आपको वेरी डॉट इन या वेरी लिखना है खाली, क्योंकि very he is like my domain name जो कि ब्रांड नेम है, मैं इस तरीके से इसको चलाना चाहूंगा। और चैट जीपीटी में जाके मैं इसका डिस्क्रिप्शन लिखूंगा, write a short description about my new affiliate marketing website on wearables. My domain name is very.in. So guys, इसने मुझे एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन भी लिख के देना स्टार्ट कर दिया, तो मैं एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन को आप यहां से कॉपी करो और मैं एक प्लेजरिज्म चेकर टूल इस्तेमाल करता हूं जो कि है क्यूटेक्स्ट डॉट इन। बहुत जबरदस्त है गाइज कि इसका जो डेटाबेस है ना ये बहुत बिलियंस ऑफ पेजेस को स्टोर करता है और उनके साथ मैच करके आपको बताता है कि आपका जो ये कंटेंट है ये प्लेजराइज तो नहीं है। आप अगर ये छोटे मोटे जो फ्री वाले डुप्लीकेट चेकर को आप कंसिडर करोगे तो आप बहुत बुरे फंसोगे, क्योंकि उनका डेटाबेस कई कई महीनों पुराना होता है। उसके बाद अगर और मिलियंस ऑफ जो कंटेंट है उससे लिख दिया गया है तो उसके साथ वो मैच नहीं कर पाता है, वो पुराने डेटाबेस से मैच करता है और अगर पुराने डेटाबेस पे उसे नहीं मिलता है तो आपको बोल देता है कि ये प्लेजरिज्म फ्री है वगैरह वगैरह। खासकर स्मॉल एसईओ टूल जो है वो ऐसा करता है और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें फंसे हैं, तो मैंने उनको पहले भी बोला था कि उसको यूज मत करना। बाकी ये प्रीमियम है, मुझे पता है कि प्रीमियम इस टाइम पे बहुत लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैंने फ्यूचर के लिए आपको बता दिया है कि आपको इन चीजों का खास इस तरीके से ध्यान रखना है। तो अभी मैं फिलहाल चेक करवा रहा हूं और देखता हूं कि कहीं ये कंटेंट प्लेजराइज तो नहीं है, क्योंकि प्लेजराइज्ड कोई भी कंटेंट मेरे साइट पे नहीं जाने वाला। इसका आपको खास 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 ध्यान रखना है। तो अभी मैं वेट कर रहा हूं, 18% हुआ है, अगर ये कंप्लीट होता है तो आगे हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो guys finally as per my tool इसने बता दिया कि 22% जो है वो मैच्ड है, और वो 22% कौन सा है, ये येलो लाइन। अब मैं इन येलो लाइंस को भी स्पेसिफिक देखना चाहूंगा, जैसे कि मैं इस पे ले गया तो 70% मैच दिखा रहा है। अभी 70% मैच जो है ये पूरी की पूरी लाइन मैच है, जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं। किसके साथ मैच है, कोई एक industrial worker wear dot com है, यहां पर a wide range of you know PPE for trusted brands वगैरह जो भी है, ये पीपीई के साथ एक साइट से मैच कर रहा है। पीपीई के साइट से मैच करना is like you know not a match. तो यानी लाइन जो है अगर मैच हो रहा है तो it is not a match, क्योंकि लाइन तो वही होगी ना इस दुनिया की। अगर इंग्लिश जो है उसमें अगर लिमिटेड वर्ड्स हैं तो उनको ही घुमा फिरा के लिख सकते हैं। पूरा का पूरा पैराग्राफ या एकदम किसी सिमिलर वेबसाइट के साथ मैच है तो उसे मैच माना जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये 64% मैच है, किसके साथ मैच है, आवर टीम ऑफ एक्सपर्ट्स। तो लोग तो आवर टीम ऑफ एक्सपर्ट्स लिखते ही हैं। तो our team of experts works tirelessly to research, our team of experts works tirelessly to research and evaluate. अब इसमें इवैल्यूएट भी नहीं है, तो ये पूरी लाइन भी जो है खाली 60% मैच है, इट इज चलेगा। और 63% मैच है तो ये भी चलेगा अगर आपको मैच करना है, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस हो गया कौन सी चीज चलती है कौन सी नहीं। अगर ये येलो कलर है तो आप चला सकते हो, लेकिन अगर ये रेड कलर कहीं है तो आप बिल्कुल मत चलाना। तो इस वजह से मैंने इसको मान लिया कि it is absolutely good for the use in my website, इसमें कोई भी दिक्कत मुझे नहीं आएगी। मैंने इसको करना है कॉपी और यहां पर जाना है और यहां पर आके मुझे इसको करना है पेस्ट। जैसे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा देन क्लिक ऑन कंटिन्यू। अभी यहां पर टेक्स्ट ज्यादा हो गए हैं तो लेट्स डू वन थिंग, मैं यहां से कोई एक पूरा पैरा जो है उड़ा देता हूं एंड विल देखते हैं, अभी भी ज्यादा है, एक और पैरा जो है डिलीट यहां से कर देते हैं। अब फाइनली ये है कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, देन बाय डोमेन की जरूरत नहीं है, यूज एन एग्जिस्टिंग डोमेन। अब यहां पर आपको एक चीज का खास ध्यान रखना है, आपने गोडैडी से ऑलरेडी डोमेन खरीद लिया है, अगर आपका फ्री वाला डोमेन का जो यहाँ पर कोटा था वो खत्म हो गया है, क्योंकि होस्टिंगर से आपको एक फ्री डोमेन मिलता है, तब आपको ये नहीं पूछेगा कि बाय डोमेन या यूज एन एग्जिस्टिंग जब आप फर्स्ट टाइम के लिए लॉग इन करोगे। लेकिन मैं इसमें बहुत सारी वेबसाइट्स ऑलरेडी होस्ट कर चुका हूं, इसलिए मुझसे पूछा जा रहा है। तो मैं यहां पर सिलेक्ट पे करूंगा यूज एग्जिस्टिंग डोमेन। कौन सा डोमेन, अब मैं गोडैडी पे जाऊंगा और इसको मैं यहां से कॉपी करूंगा। जैसे मैं इसको कॉपी करूंगा देन मैं यहां पर आऊंगा, सिलेक्ट करूंगा और कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। नेक्स्ट स्टेप लैचिंग का बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। अब ये कह रहा है, इसको पता लग गया कि इसको मैंने गोडैडी से खरीदा है। अब ये पता है क्या कह रहा है कि आपका एग्जिस्टिंग डोमेन नेम सर्वर ये है गोडैडी पे, जो कि उस डोमेन का डीएनएस है, आपको चेंज करना है इस पे। सिंपल है स्टेप, मैं आपको दिखा देता हूं कि होस्टिंगर पे इसको कैसे करना होता है। सिंपल यहां पर प्रोडक्ट्स पे जाओ, वेयर इन पे जाओ और यहां पर आपको डीएनएस पे क्लिक करना है, डोमेन नेम सर्वर पे क्लिक करना है, नीचे आना है, यहां पर नेम सर्वर पे क्लिक करना है। जैसे आप नेम सर्वर पे क्लिक करोगे देखो ये आ गया, सेम यही है N S thirty eight domain control, N S thirty eight domain control. इसको चेंज नेम सर्वर पे क्लिक कर दो, आई विल यूज पे आप सेलेक्ट कर लो और यहां पर आके इनको कॉपी कर लो लाइक दिस।
Copy come paste name server one, name server two को भी कॉपी करो, paste name server two, save कर दो। ये आपको टेक्निकली बोलेगा कि 24 घंटे लगते हैं, बट मैंने एक्सपीरियंस किया है कि ये इमीडिएटली भी हो जाता है। अब जैसे ही यहां पर हो गया, कंटिन्यू पे क्लिक करो, then your request is in progress, मतलब आपका नेम सर्वर चेंज करने का रिक्वेस्ट जो है उसे ले लिया गया है। दैट्स इट। अब मुझे यहां से कुछ नहीं लेना देना, मैं गोडैडी को बिल्कुल बंद कर दूंगा। अब काम है मेरा यहां का, सिंपल करो कंटिन्यू, क्योंकि आपने इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद ये आपकी वेबसाइट में वर्डप्रेस को इंस्टॉल करने का जो प्रोसेस है इसने स्टार्ट कर दिया है, और जैसे ये 100% हो जाएगा you are ready to go with your WordPress website. So guys, finally हमारा जो डोमेन नेम पे WordPress का इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। ये आपके पास तीन ऑप्शन जब आ जाएंगे, ये है वो पर्टिकुलर बॉक्स जिसको आपको सिलेक्ट करना है, edit website. The moment you will click on edit website, guys ये है आपका वर्डप्रेस डैशबोर्ड जिसपे पूरा Affiliate Marketing को हम अंजाम देने वाले हैं। This is your affiliate marketing dashboard. तो गाइज यहां तक की पूरी कहानी जो है वो कंप्लीट हो गई है। हमने ये तीन स्टेप तक कर लिए हैं, इंस्टॉल वर्डप्रेस भी हमने कर लिया है। अब हमें फोर्थ स्टेप की तरफ बढ़ना है कि हमारी वेबसाइट के अंदर कौन से पेजेस कहां पर और कितने होने चाहिए वो हमें बताएगा ChatGPT with the help of silo structure. Guys अभी तक अगर आपको वीडियो जो है वो काफी इंटरेस्टिंग लग रही है और काफी वैल्यूएबल लग रहा है तो प्लीज इसको लाइक करना मत भूलना, और कमेंट में अगर कोई भी क्वेश्चन है अभी तक के जितने भी मैंने कंटेंट आपको दिए हैं, जितना भी आपको एजुकेशन दिया है, उसको आप जरूर कमेंट करें ताकि मैं उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश कर पाऊं और आपके क्वेश्चंस के आंसर मैं दे पाऊं। चलो आगे बढ़ते हैं हमारे स्टेप नंबर फोर पे। नाउ गाइस सीलो स्ट्रक्चर क्यों इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बता दूं ताकि आप करने से पहले चीजों को समझ जाओ और फिर करने में जो आपकी एफिशिएंसी आएगी वो बेहतर होगी। सीलो स्ट्रक्चर होता है कि किसी भी वेबसाइट का एक मैप, जैसे कि नक्शा होता है, कभी बिल्डिंग बनता है या घर बनता है तो हम पहले आर्किटेक्ट से जाके नक्शा बनवा लेते हैं कि कौन सा कमरा, कौन सा बाथरूम, कौन सा किचन किस डायरेक्शन में कहां से होगा, ताकि हमारा पूरा घर जो है इजीली एक्सेसिबल रहे। Same happens with the website. Website में क्या होता है, हम कभी भी कोई भी पेजेस कहीं पर भी बना देते हैं विदाउट पर्पस या विदाउट मैपिंग, तो क्या होता है इसका एक नेगेटिव इंपैक्ट हमारे यूजर इंटरफेस पे तो पड़ता ही पड़ता है जो कि हमारा ऑडियंस आता है, बट इसका इंपैक्ट गूगल में भी पड़ता है कि गूगल सोचता है यार ये साइट जो है ये स्ट्रक्चर्ड नहीं है, इसके जो पेजेस है ना ये बहुत ही स्कैटर्ड है और इसको सही से डिफाइन नहीं किया गया, इस वजह से इसको हम रैंक नहीं देंगे। ये देखा गया है, ऐसा हुआ है। तो इसीलिए आप ये गलती मत करना, जब भी कोई नई वेबसाइट बना रहे हो तो मेक श्योर अगर पॉइंट ऑफ व्यू आपका एसईओ है कि एसईओ से ही मेन ट्रैफिक आएगा तो सीलो स्ट्रक्चर का मेंशन करना जरूरी है। उसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि तरीका क्या होना चाहिए। बहुत सिंपल है, अब तो हमारे पास एआई असिस्टेंट है, तो मैं चैट जीपीटी पे जाऊंगा और लिखूंगा give me a silo structure for my new affiliate marketing website on wearables device. Enter.
तो guys now you can look into it कि हाउ एफिशिएंटली ये मुझे अपने सारे पेजेस दे रहा है, वरना कभी कभार तो ये कंफ्यूजन हो जाती है हमारे साइट में पेजेस कौन से होंगे, कैटेगरीज कौन सी होंगी। Now you just look into it कि आपकी वो सारी प्रॉब्लम ही खत्म, कि आपको बता दिया गया है कि आपको इस स्ट्रक्चर के साथ अपने वेबसाइट के अंदर सारे पेजेस बनाने हैं। तो अब जल्दी से प्रैक्टिकल इसका करना स्टार्ट कर देते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले इसने कहा है होम पेज बनाओ, तो मैं यहां पर जाऊंगा और पेजेस में जाऊंगा, ऐड न्यू पे क्लिक करूंगा and will create home copy, then यहां पर आना है, टाइटल पे देना है और इसको पब्लिश कर देना है फिलहाल के लिए लाइक दिस। देन ये जो है ये होम पेज के मतलब सब पेजेस हैं, अगर आप चाहो तो सब पेजेस बना सकते हो या होम पेज में ही आप इसको as a content outline treat कर सकते हो। अभी मैं उसको भी कंप्लीट करके दिखाऊंगा। बट अब जो मेन चीज है ना गाइस वो है प्रोडक्ट की कैटेगरीज, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इसको आप क्या करोगे, अब आप वापस जाओगे एंड देन आपने होम पेज तो बना लिया फिलहाल के लिए, अब आप पोस्ट में जाके यहां पर कैटेगरीज बनाओगे, क्योंकि जब हम Affiliate Marketing करेंगे तो हम ब्लॉग्स लिखेंगे, हम आर्टिकल्स लिखेंगे, हम पेजेस नहीं बनाएंगे। तो इसीलिए उसकी कैटेगरी को डिफाइन करना बहुत जरूरी है कि कौन सा ब्लॉग कौन सी कैटेगरी में जाने वाला है। तो फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले है स्मार्ट वॉच, तो यहां पर मैं जाऊंगा और यहां पर स्मार्ट वॉच, स्लग में भी स्मार्ट वॉच, और फिलहाल के लिए add new category. The next है फिटनेस ट्रैकर्स, फिटनेस ट्रैकर की कैटेगरी एक बनेगी, ऐड न्यू। द नेक्स्ट है वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स, इसकी कैटेगरी बनेगी एक। देन नेक्स्ट है स्मार्ट क्लोथिंग। आई थिंक अभी तो इंडिया में स्मार्ट क्लोथिंग का एज सच कोई भी यू नो हमने प्रोडक्ट नहीं देखा है या फिर ना ही इसका कोई प्रमोशन देखा है। तो फॉर एग्जाम्पल शायद इसकी डिमांड इंडिया में इतनी खास नहीं होगी, तो मैं इसको कर देता हूं side. Then tips and guides पे मैं इसको एक कैटेगरी बनाना चाहूंगा, फॉर श्योर है, ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक करते हैं। देन रिव्यूज एंड रिकमेंडेशंस, इसको भी मैं एक कैटेगरी बनाना चाहूंगा, फॉर श्योर है, और then add new category. Then next है डील्स एंड डिस्काउंट्स, डेफिनेटली इसके ऊपर कैटेगरी बन सकती है, क्योंकि यहां पर शायद मेरे ऑडियंस इसलिए अट्रैक्ट होंगे कि उनको शायद डील मिलने वाली है और वो तुरंत हमारे एफिलिएट लिंक पे क्लिक करे और बाय कर ले। एंड देन अबाउट अस, ये तो डेफिनेटली एक पेज है, तो मैं इसको एक पेज बनाना चाहूंगा, like not category, again page पे जाके एंड देन मैं यहां पर page about us and then publish. So guys ये तो था basic structure of your website, जो कि चैट जीपीटी के अकॉर्डिंग सीलो स्ट्रक्चर ये होना चाहिए आपका वेबसाइट का। लेकिन अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे दो तीन पेजेस और बना देने चाहिए, लाइक डिस्क्लेमर हो गया, terms and condition, privacy policy, contact us page, ये सब मुझे बनाना है। तो मैं ऐड न्यू करके वो जल्दी से फटाफट सारे बना देता हूं।
So guys, now as per my requirement, about us, contact us, disclaimer, home, privacy policy, terms and condition, ये सारे पेजेस मेरे बन गए हैं। और पोस्ट में अगर मैं जाऊं तो मेरे पास कैटेगरीज भी इतनी सारी बन गई हैं। Now my site is ready to go for publishing content on affiliate marketing. बस इसमें एक छोटा सा और मैं आपको बेसिक एक सेटिंग्स बताना चाहूंगा, वो कर लो आप जल्दी से। आपको सेटिंग्स पे जाना है, परमालिंक्स पे जाना है और यहां पर आके आपको कस्टम स्ट्रक्चर पे क्लिक करना है और यहां पर कैटेगरी देन पोस्ट नेम को यहां पर सेलेक्ट करना है। पहले कैटेगरी आएगी फिर पोस्ट नेम आएगा और इस टाइप से आपका जो नए परमालिंक्स मतलब आपके यूआरएल्स बनेंगे वो इस पेज पे बनेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां तक की कहानी थी कि हमने अपनी साइट का जो सीलो स्ट्रक्चर है उसको प्रॉपर मेंटेन कर लिया है। सो गाइस नाउ अब हमारा स्टेप नंबर फाइव आता है which is installing theme and customization. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी है, आप इस एंगल से सोचो कि अगर मेरे पास एक दुकान होती है और मैं चाहता कि उसमें ज्यादा सेल हो तो मैं क्या चीज का सबसे पहले ध्यान रखता कि उस दुकान की लुक एंड फीलिंग अच्छी हो, उसको जब भी कोई विजिट करे तो उसको एक फील आए कि अच्छी जगह आया है और अच्छे जगह से वो प्रोडक्ट बाय कर रहा है, ताकि वो रिकरिंग बन सके, बार बार आ सके। बस सेम चीज हमारी वेबसाइट के केस में भी होता है। जब हम अपनी वेबसाइट को एक प्रोफेशनल लुकिंग वेबसाइट में कन्वर्ट करते हैं तभी जो हमारा ऑडियंस है ना वो काफी ज्यादा अट्रैक्ट होता है हमारी वेबसाइट की तरफ। लेकिन गलती से भी ना एक चीज का यहां पर ध्यान रखना कि आप लुक एंड फील के चक्कर में अपनी वेबसाइट को काफी हैवी मत बना देना, बिल्कुल भी नहीं। मतलब भले मैं कह रहा हूं आप रॉ रख दो अपनी वेबसाइट का पूरा लुक एंड फील, बिल्कुल व्हाइट एंड ब्लैक में कर दो, वो तक ठीक है। लेकिन अगर आपने बहुत हैवी कर दिया कि देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जस्ट बिकॉज कि आपने इतने ज्यादा एलिमेंट्स दे दिए, सीएसएस वगैरह भर दिया, तो आपकी साइट जो है वो हैवी हो जाएगी, जो कि गूगल के पॉलिसी के अगेंस्ट हो जाएगा और गूगल आपको कभी रैंक ही नहीं देगा। तो मैं ये तो एक्सेप्ट कर सकता हूं कि बिल्कुल रॉ साइट हो, लेकिन मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता अपनी वेबसाइट के केस में कि वो उसका लोडिंग स्पीड बढ़ जाए जस्ट बिकॉज उसकी लुक को बहुत एनहांस करने के चक्कर में, ये नहीं करना है। तो इसीलिए अब जो हम थीम को इंस्टॉल करेंगे वो एक प्रोफेशनली साउंड भी करें, हमें दिखे भी, और सेकेंडली वो बहुत लाइट वेटेड भी हो, ऐसा थीम हमें ढूंढना है। तो इसलिए इसके लिए हमें क्या करना है, हम जल्दी से जाएंगे अपने डैशबोर्ड में और यहां पर अपीयरेंस में थीम्स पे क्लिक करेंगे। आपको बाय डिफॉल्ट ये वाला थीम 2023 जो है ऑटोमेटिक की तरफ से मिलता है, वर्डप्रेस की तरफ मतलब मिलता है, बट हम इस पे नहीं जाएंगे, इस पे बहुत ज्यादा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो हम जो थीम इंस्टॉल करने की यहां पर कोशिश करेंगे that will be from here. इसमें ये वर्डप्रेस की थीम रिपोजिटरी है, यहां पर आप जाओ, सिंपल आप यहां पर लिखो ब्लॉग एंड देन आपको यहां पर जो भी थीम्स मिलेंगी आप उनमें से कोई भी एक चूज कर सकते हो। जैसे कि ये बहुत मिनिमलिस्टिक सा मुझे ब्लॉग साइट लग रहा है, आपके affiliate marketing के लिए परफेक्ट है, या फिर और भी अगर आप चाहो तो इस टाइप के ले सकते हो, ये ले सकते हो। ये थोड़ा ब्लॉग प्राइम मुझे अच्छा लग रहा है, लेकिन इसके प्रीव्यू को एक बार चेक करना बनता है कि इसके फॉन्ट्स या कलर्स वगैरह किस टाइप के हैं। तो गाइज मुझे ये थीम पसंद आई। यस I would say बहुत मिनिमलिस्टिक है, लेकिन प्रोफेशनल है। इसका लेआउट वगैरह सब कुछ ठीक है और बाकी मैं इसको अपने अकॉर्डिंग जो है वो तो बना ही लूंगा, कस्टमाइज कर ही लूंगा। तो लेट्स डू वन थिंग, इसको इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करने के बाद इसको एक्टिवेट कर लेंगे। नाउ जैसे ये थीम इंस्टॉल हो जाती है, अब आप अपनी साइट को देख सकते हो एक बार कि आपकी साइट अब कैसी दिख रही है। तो guys now your site has become like this. अब आपकी साइट में कुछ ऐसा बन गया। मैं कहूंगा इस पर कुछ भी नहीं छेड़ना, कुछ भी नहीं, ना फॉन्ट छेड़ने की कोशिश करना, ना इस पे आप कोई लेआउट छेड़ने की कोशिश करना, कुछ भी मत करना। इट इज लुकिंग ट्रिमेंडस, बहुत बढ़िया लग रहा है। बस इसमें थोड़ा बहुत सेटिंग मैं अभी करा दूंगा, वो कर लेना, इसके अलावा आपको कुछ भी जरूरत नहीं है। लाइक इसमें ये आपका जो फुटर है इसको चेंज कर लेना और हेडर में ये जो आपका अबाउट अस कॉन्टैक्ट अस है ये फुटर में आ जाए और वहां पर कैटेगरी आ जाए, हमें ये मेजर करना है। तो उसके लिए आप कस्टमाइज पे क्लिक करोगे। जैसे मैं इस कस्टमाइज पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास ऑप्शन क्या क्या है। सबसे पहले आप इसको अपग्रेड टू प्रो कर सकते हो, लेकिन देखते हैं कि प्रो तक जाने की नौबत आएगी या फिर फ्री में भी काम हो जाएगा, तो मैं इसको देखना चाहूंगा। कलर मैं कहूंगा छेड़ो मत, ब्लैक एंड व्हाइट बहुत सूदिंग लग रहा है, बहुत जबरदस्त लग रहा है, क्योंकि Affiliate Marketing के, अ, केस में ना हम इसको ब्लैक एंड व्हाइट रखने का पूरा कोशिश करेंगे। इसके अलावा मेन्यूज मेन है जो कि मैं यहां पर कहना चाह रहा था। अभी मेरे पास कितने ऑप्शन है गाइस, देखो एक फुटर मेन्यू है, एक सोशल मेन्यू है और प्राइमरी मेन्यू है। मजा आ गया। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, मेन्यू बनाना है। So let's do one thing, मैं क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करूंगा और एक बनाऊंगा हेडर मेन्यू। हेडर मेन्यू कौन सा होगा गाइस, जो कि यहां पर रहेगा। तो इसके लिए हेडर मेन्यू प्राइमरी मेन्यू हमेशा ट्रीट करेगा। नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। अब ये मुझसे पूछेगा कि ऐड आइटम, पेजेस ऐड करो, तो मैं पेजेस की जगह यहां पर जाऊंगा और अपने कैटेगरीज को यहां पर ऐड कर दूंगा, जैसे कि smart watches, fitness tracker, virtual reality, tips and guides, reviews and recommendation, deals and discounts. मेरा काम हो गया। नाउ गाइज अगर मैं दिखाऊं आपकी साइट में ऊपर आ गई ये सारी चीजें, क्योंकि यही वो इंपॉर्टेंट, अ, आपके कैटेगरीज हैं जिसपे जाके वो स्मार्ट वॉचेस के ब्लॉग्स आर्टिकल्स पढ़ सकता है, फिटनेस ट्रैकर्स के ब्लॉग्स आर्टिकल्स और वगैरह वगैरह। डील्स एंड discount चाहिए तो वो यहां पर जाके, अ, क्लिक कर सकता है, तो इसलिए मैंने इसको ऊपर रखा है। नाउ अब मैं एक और मेन्यू बनाऊंगा which is known as footer menu, और फुटर मेन्यू में मैं फुटर मेन्यू को सिलेक्ट कर लूंगा कि जब भी कोई फुटर मेन्यू के अंदर मैं कोई भी आइटम ऐड कर रहा हूं तो वो फुटर में चला जाए। और फुटर में रहने वाले कौन से कौन से पेजेस होंगे, सारे पेजेस मेरे फुटर में होंगे, जैसे कि डिस्क्लेमर हो गया, टर्म्स एंड कंडीशन, कॉन्टैक्ट अस और अबाउट अस। आप चाहो तो आप फॉर एग्जाम्पल इसका ज्यादा से ज्यादा जो पोजिशनिंग है उसको चेंज कर सकते हो, लाइक होम सबसे ऊपर आ जाए, उसके बाद अबाउट अस, फिर डिस्क्लेमर, फिर terms and condition, pages, that's it. अब आपका ये काम हो गया ना। अब अगर मैं आपको फुटर में ले जाऊं तो यू विल सी दैट ये पेजेस फुटर में आ गए हैं, क्योंकि इन पेजेस पे जाने का कोई मतलब नहीं ऑडियंस का, बट होना एज अ लीगली मेरे साइट में जरूरी है, तो मैंने इसको फुटर में रख दिया है। अब बात आती है कि इसको चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा मुझे फ्री थीम में, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। कुछ जो थीम प्रोवाइडर हैं वो इसको फ्री कर देते हैं कि आप इसको चेंज कर सकते हो, बट कुछ प्रो में ही करते हैं। तो मेरे पास यहां पर देखना पड़ेगा कि ये कितना फिजिबल है। थीम ऑप्शन पे जाना है, फोटो सेटिंग पे जाना है। यस गाइस, चेंज करने का ऑप्शन है, लेकिन सिर्फ इतना पार्ट ये रहा, ये बाय डिफॉल्ट लिखा आएगा, इसको मैं चेंज नहीं कर सकता। तो यहां पर मुझे क्या करना है, सिंपल लिखना है copyright all right reserved by Weary. तो यहां पर वेरी आ रहा है, ये रहा। तो अब देखो अगर मैं फोटो में ले जाऊं आपको तो यहां पर आ गया copyright all right reserved by Weary, but ये नहीं हटेगा, ये शायद अब प्रीमियम में हटेगा, ये तो कंफर्म हो गया है। बस इसके अलावा आपको और कोई सेटिंग करने की फिलहाल बिल्कुल भी जरूरत मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं है। अब इसको आप कर दो पब्लिश। जैसे आप इसको पब्लिश कर दोगे, so guys now I can show you कि how my site will look like. आपके सामने ये सारी चीजें लाइव चल रही है, ये लाइव वेबसाइट बना रहा हूं मैं आप लोगों के लिए। देखो गाइज ये रहा पूरा आपका कंटेंट जो है, अभी कंटेंट तो नहीं है लेकिन पूरी वेबसाइट जो है इस तरीके से रेडी है, लाइक आप देख रहे हो, बहुत ही अप्रोप्रिएट। मतलब गाइज आप यकीन मानो प्रिसाइज एक थीम मिली है Affiliate Marketing ब्लॉग करने के लिए, बहुत ही जबरदस्त। आप भी चाहो तो इसी थीम को आप प्रेफर कर सकते हो अपने पर्टिकुलर कंटेंट के लिए। तो अब जैसे कि मेरा हो गया स्टेप नंबर फाइव भी हमने कंप्लीट कर लिया है कि हमने अच्छा एक थीम लेके उसको कस्टमाइज कर दिया। अच्छा, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं यहां पर देखना चाहूंगा कि कहीं इस थीम ने मेरे साइट को स्लो डाउन तो नहीं कर दिया है, ये बहुत जरूरी है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं फटाफट से जीटी मैट्रिक्स पे जाऊंगा और यहां पर मैं सर्च करूंगा कि मेरा जीटी मैट्रिक्स जो है वो मुझे क्या सिग्नल दे रहा है। तो लेट्स डू वन थिंग, यहां पर जाओ, एनालाइज पे क्लिक करो, test your site and then ये आपके साइट का स्पीड, लोड स्पीड खासकर वो बताएगा कि सब कुछ प्रॉपर है या नहीं है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है आज की डेट में आपकी साइट को रैंक कराने के लिए। गाइस भले ही ये सब कुछ ग्रीन दिखा रहा है, वरना यहां पर रेड येलो आ जाते हैं, और इसने बी का मुझे ग्रेड दिया है, मुझे अभी भी थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, अदरवाइज मेरे साइट में सब कुछ ग्रीन है, there is nothing to worry about it, मतलब this is good to go. मेरी वेबसाइट जो है वो एसईओ के उस पर्टिकुलर पॉलिसी को मेट कर रहा है जिसमें ये मेरी वेबसाइट एक फास्ट लोडिंग वेबसाइट मानी जा रही है, ताकि ये मोबाइल वाले डिवाइसेस को भी आराम से मेरी रैंकिंग दे पाए। वरना क्या होता है, साइट स्पीड अगर स्लो होती है तो खासकर मोबाइल डिवाइसेस को आपका रैंक नहीं दिया जाता है। डेस्कटॉप में भले रैंक मिल जाए लेकिन मोबाइल पे नहीं मिलता है, बट आज की डेट में तो मैक्सिमम ट्रैफिक जो है वो मोबाइल से ही आता है, तो उस केस में हमें इन चीजों का ध्यान रखना है। नेक्स्ट चलते हैं गाइज अब इंस्टॉलिंग रिक्वायर्ड प्लगइन्स। ये हमारा स्टेप नंबर सिक्स है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट एक ऐसा स्टेप है जो कि हमें ब्रेक और मेक कर सकता है। ब्रेक तो होने के लिए मैं आज का ये वीडियो बना नहीं रहा, तो मेक करने के लिए मतलब हम कुछ बने उसके लिए बना रहे हैं। तो गाइज अब मैं आपको कुछ ऐसे रिक्वायर्ड प्लगइन्स बता रहा हूं जो कि आपकी डेफिनेटली वेबसाइट के अंदर होने चाहिए और वो आपके Affiliate Marketing में काया पलट कर सकते हैं, यकीन मानो, क्योंकि मैं पर्सनली उनको यूज करता हूं। तो इसके लिए आपको प्लगइन्स में जाना है और एक बार सबसे पहले मैं चेक करूंगा कि इंस्टॉल्ड प्लगइन्स मेरे कौन से कौन से हैं। सो फॉर एग्जाम्पल ये रहे कुछ मेरे इंस्टॉल्ड प्लगइन्स यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। तो अब मुझे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लगइन्स चाहिए जो कि मेरे इस Affiliate Marketing केस में मुझे हेल्प करेंगे। तो लेट्स डू वन थिंग, मैं उनका प्रीमियम वर्जन इंस्टॉल करने जा रहा हूं। तो आपको एक बार देखना है कि मैं प्रीमियम प्लगइन्स कैसे अपने Affiliate Marketing में इस्तेमाल करता हूं। डोंट वरी अबाउट इट, आप में से बहुत लोगों को ये फ्री में मिलने जा रहा है क्योंकि आप में से बहुत लोग हो सकता है होस्टिंगर के मेरे एफिलिएट लिंक से होस्टिंगर बाय करने वाले हो और ये चीज उनको भी मिल जाएगी बाकायदा सेटिंग्स के साथ। सो गाइज इसके लिए मैं ऐड न्यू पे क्लिक करूंगा, अपलोड प्लगइन पे जाऊंगा, यहां पर अपना first plugin rank math pro को इंस्टॉल करूंगा क्योंकि रैंक मैथ मुझे एसईओ करने में यहां पर हेल्प करेगा। And that is where my all the blogs will be ranking in top 3 of Google, जहां से मेजरली ट्रैफिक हमारा आएगा। Let's activate the plugin now. अब मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूं अपने प्रो अकाउंट से जो कि है मेरा roy at the rate roy digital dot in. Return to dashboard. तो मेरा गाइज ये प्रो अकाउंट मेरा बन गया है। This is my pro account, can you see that? इसमें हर प्रो चीज को मैं यहां पर एक्टिवेट कर सकता हूं बिकॉज मैंने लाइसेंस को एक्टिवेट कर लिया है। यू कैन सी दैट। अब जो सेकंड इंपॉर्टेंट प्लगइन है जिसको मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूं आपकी आंखों के सामने, that will help me in affiliate marketing for creating pages and that is known as page generator pro, like this. ये भी एक प्रीमियम प्लगइन है जो कि मेरे साइट के अंदर मेरे हर उस कीवर्ड पे पेजेस बना देगा जिन कीवर्ड्स को मैं टारगेट करने वाला हूं अभी इसी वीडियो के अंदर। आप देखना कि पूरी की पूरी Affiliate Marketing साइट जो है एक ही दिन में मेरे सारे ब्लॉग्स जो है ये मुझे बना के दे देगा, बट कंटेंट मैं लिखूंगा, बट ड्राफ्टिंग पूरी वेबसाइट की आज ही हो जाएगी आपकी आंखों के सामने, चाहे भले उसमें 400 कीवर्ड हो या 500 कीवर्ड हो। सो मेरा रैंक मैथ प्रो इसको अपडेट कर लेते हैं और पेज जनरेटर प्रो, ये दो जो मेरे पास मेन प्लगइन थे वो इंस्टॉल हो गए हैं। अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप में, that is keywords research using Semrush. अच्छा गाइज, आपको मैं बता दूं कि अगर आप ब्लॉगिंग या Affiliate Marketing या किसी तरीके से ऐसा कोई काम कर रहे हो जिसमें आपको गूगल से ट्रैफिक चाहिए तो आपको कीवर्ड रिसर्च मस्ट करना है। अगर आप कीवर्ड रिसर्च के बिना करने की कोशिश कर रहे हो तो आप मान लो कि आप बिना आंखों के भैंस पकड़ने के लिए पीछे भाग रहे हो, भैंस कहीं भी भाग रही है और आप कहीं भी भाग रहे हो, एक ऐसा सिचुएशन आ जाएगा, मतलब आपको कोई राह ही नहीं मिलेगी। मैं एक और एग्जांपल दे रहा हूं कि मान लेते हैं कि ऐसा कोई शेयर है जिस शेयर में आप पैसे लगा सकते हो तो आप बढ़ भी सकते हो या घाटे में भी जा सकते हो, लेकिन अगर मुझे ऐसा कंफर्मेशन मिल जाए कि ये कोई पर्टिकुलर शेयर है जिसको आप खरीदोगे तो उसको बढ़ना ही बढ़ना है, तो आप उस पर लगाना ज्यादा बेटर समझोगे या फिर कोई भी रैंडमली किसी भी शेयर पे तुक्का फिट में कि यार बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है। तो गाइज मेरी चॉइस होगी कि मैं रिसर्च करूंगा कि कौन सा शेयर ऊपर भागेगा और मैं सिर्फ उस पर ही पैसा इन्वेस्ट करूंगा। Same happens with keyword research. मैं आपको उन्हीं कीवर्ड्स को, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं कीवर्ड्स को निकालना आज सिखा दूंगा जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ आपको रैंक और ट्रैफिक देगा। बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा कि आपने काम कर लिया और कुछ भी नहीं हो रहा। तो आई कैन गारंटी दैट. तो इतनी बड़ी गारंटी अगर दे रहा हूं तो डेफिनेटली मेरा कोई पास्ट एक्सपीरियंस या करंट एक्सपीरियंस जरूर चल रहा है उस पर कि ये ऐसे ही होता है। और उसके लिए जो हमें एक टूल की जरूरत पड़ेगी that is known as Semrush. Semrush आपको एक ऐसा कीवर्ड निकालने में हेल्प करेगा जो कि ना ही सिर्फ आपको हाई ट्रैफिक वॉल्यूम देने वाला कीवर्ड होगा, बल्कि वो लेस कॉम्पिटिटिव भी होगा कि अगर आप उस पर काम करोगे तो आपका वो पर्टिकुलर ब्लॉग उस पर रैंक होना तय होगा, क्योंकि उसमें कोई कंपटीशन ही नहीं है। और जहां की आप रैंक हो जाते हो और उसमें हाई वॉल्यूम भी था तो ट्रैफिक तो गाइज आपको छप्पड़ फाड़ के बाय डिफॉल्ट मिलना ही है। यही हमारे स्टेप नंबर सेवन का मेन पर्पस है। तो आइए चलिए जल्दी से सीखते हैं कि कैसे हम Affiliate Marketing वाले ऐसे कीवर्ड्स निकाल सकते हैं। मैं बार बार आपको बता रहा हूं Affiliate Marketing वाले, ना कि रैंडम कोई भी ब्लॉग आर्टिकल के लिए कैसे कीवर्ड्स निकालेंगे। चलो मैं आपको जल्दी से इसका भी पूरा तरीका दिखा देता हूं। इसके लिए गाइस आपको चाहिए होगा सेमरश। अच्छा, सेमरश के बारे में एक चीज बता दूं, ये एक बहुत हाई प्रीमियम टूल है जिसके अंदर मैं इतना ट्रस्ट करता हूं सेमरश को कि इसमें दिए गए कीवर्ड्स पे मेरा रैंक करना तय हो जाता है। बाकी एएचआरएफ वगैरह मुझे इतना अच्छा नहीं लगा, हालांकि मैंने उनको यूज किया है। उनके जो डेटाबेस में जो कीवर्ड्स है ना वो काफी ज्यादा लेस कॉम्पिटिटिव दिखाते हैं, लेकिन एक्चुअली में वो लेस कॉम्पिटिटिव होते नहीं है। मैं जब भी उस पर काम करता हूं मैं रैंक कर ही नहीं पाता, क्योंकि दिखा वो लेस कॉम्पिटिटिव रहा है, लेकिन मैंने काफी बार नोटिस किया नहीं, एक्चुअली में वो डेटाबेस और उनका एल्गोरिदम गलत है। लेकिन ये जो मुझे देता है, इसलिए नहीं कि मैं इसका Affiliate Marketing करता हूं, गाइस मैं इसका Affiliate Marketing इसलिए करता हूं कि मैं इस पे ट्रस्ट करता हूं और मैं अपने ऑडियंस को अपना वही एक प्रोडक्ट रिकमेंड करूंगा ना जिसपे मैं ट्रस्ट करता हूं, इसीलिए मैं इसको ट्रस्ट करके आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं। अच्छा, अब मैं आपको एक हैक देने वाला हूं, वो ये है, देखो ये बहुत ज्यादा महंगा है, मतलब तकरीबन दस से पंद्रह हजार रुपए महीने का जो कि मुझे पे करना पड़ता है इस टूल को यूज करने के लिए। मेरा खैर चलो भगवान के आशीर्वाद से आप लोगों के प्यार से काम बड़ा है, तो मुझे इसको लेने में कोई प्रॉब्लम इसलिए नहीं है क्योंकि मैं इससे कई हजार कीवर्ड महीने के लिए निकाल लेता हूं और फिर उन कीवर्ड्स पे काम करता हूं, और प्लस बैकलिंक्स वगैरह सारी यहीं से मुझे मिल जाती है, जो कि अभी मैं आपको सिखाने वाला हूं। बट आप इस पर्टिकुलर कीवर्ड टूल को, आप पूरे सेमरश को 14 डेज के लिए फ्री में, मैंने नीचे लिंक दे दिया है, वहां से क्लिक करके अकाउंट बना के एक कोई भी वीजा या मास्टर कार्ड लगा के, जिसमें कोई चार्ज नहीं होने वाला, आप इसको 14 डेज के लिए यूज कर सकते हो। अगर आपको ये अच्छा लगा आप कंटिन्यू कर लेना, लेकिन अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो मैं आपको 14 डेज के अंदर पूरे साल का प्लानिंग कैसे करना है इस सेमरश के अंदर, उसको एक एक्सेल फाइल में डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद भले ही 14 डेज बाद आपके पास ये रहे ना रहे, आपको फर्क नहीं पड़ेगा। मैं वो सारा हैक अभी बताने जा रहा हूं, तो आप देख लो प्यार से। अब मैं जैसे यहां पर सेमरश पे आ गया हूं और यहां पर मैंने लॉगिन ऑलरेडी मेरा हो रखा है, तो इसलिए मैं कीवर्ड मैजिक टूल पे डायरेक्टली चला जाऊंगा। बहुत ध्यान से इस प्रोसेस को देखना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी भी पूरी आपकी नींव टिकी हुई है कि आपका ब्लॉग रैंक करेगा या नहीं करेगा, कन्वर्जन आएगा नहीं आएगा। गाइस इस सेक्शन में मुझे एक ब्रॉड कीवर्ड को लिखना है और जो डेटाबेस है वो इंडिया का रखूंगा क्योंकि मुझे इंडियन ऑडियंस को टारगेट करना है। इंडियन ऑडियंस के फ्लेवर वाले कीवर्ड्स मुझे चाहिए जो इंडियंस ढूंढते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं यहां पर लिखूंगा स्मार्ट वॉच एंड then मैं एंटर कर दूंगा। स्मार्ट वॉच जो है ये फिर भी इतना ब्रॉड टर्म नहीं है, लेकिन उसके बाद भी आप देख रहे हो छब्बीस हजार कीवर्ड के साथ ये सिक्स मिलियन का ट्रैफिक जनरेट करने के लिए एलिजिबल है, सिक्स मिलियन ट्रैफिक, ठीक है। लेकिन ये सारा हमारे लिए अभी नहीं है, हम एक नई वेबसाइट है, हमें बहुत ताबड़तोड़ मेहनत इसमें करनी पड़ेगी। लेकिन कहते हैं ना कि अगर आसान रास्ता मिल जाए तो कोई नौसिखिया भी एक बड़े से बड़े काम को अचीव कर लेता है, तो मैं वो आसान रास्ता आपको सिखाने वाला हूं। तो ये तो पूरा ओवरऑल कीवर्ड बेस हो गया जो कि इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच के ब्रॉड टर्म के अंदर ये सारा फॉलो करता है। लेकिन ये सारे कीवर्ड्स मेरे काम के नहीं है, इनमें से अब मुझे फिल्टर लगाना पड़ेगा, जिसके बाद मुझे वो गोल्डन कीवर्ड्स मिलेंगे जिन पे मुझे काम करना है। वो गोल्डन कीवर्ड्स लगाने के लिए कुछ मैं आपको फिल्टर बताता हूं। सबसे पहले मुझे हाई वॉल्यूम कीवर्ड चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो हाई वॉल्यूम में कौन से आते हैं? Yes, 1.8 million definitely high volume है, 368 के हाई वॉल्यूम है, डेफिनेटली ये सारे हाई वॉल्यूम कीवर्ड्स हैं। मैं उन सबको हाई वॉल्यूम कीवर्ड्स मानता हूं दोस्त जिसका मिनिमम 300 का भी ट्रैफिक है ना, वो मेरे लिए high volume and targetable keyword है। क्यों? क्योंकि उसमें डेली का 10 सर्च तो मिलेगा एक कीवर्ड पे। मैं सिर्फ एक कीवर्ड की बात कर रहा हूं, और पूरे महीने में 300 का सर्च है, विच इज क्वाइट एनफ। तो अब मैं इसको वॉल्यूम में जाके फ्रॉम में 300 लिखूंगा और अप्लाई कर दूंगा। अब 26,500 कीवर्ड में से सारे चले गए वो कीवर्ड जो कि 300 से नीचे के सर्च जनरेट कर रहे थे। तो 300 के नीचे अगर सर्च जनरेट कर रहे थे, मेरे किसी काम के नहीं थे, तो मैंने उसको यहां से हटा दिया। मात्र अब 1100 कीवर्ड्स इसमें बच गए हैं। अब इन 1100 कीवर्ड्स को लेकर काम किया जाए, आपको लगता है? मैं कहूंगा अभी भी नहीं, क्योंकि सिर्फ तो अभी मैंने वॉल्यूम का ही पता लगाया है। अभी तो मुझे यह पता लगाना है कि कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जो कि लेस कॉम्पिटिटिव है, क्योंकि जब तक वो कंपटीशन रहेगा मैं रैंक नहीं कर पाऊंगा, तो इस वॉल्यूम को देखने का भी मेरा क्या ही फायदा। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं अभी जल्दी से निकाल लेता हूं कीवर्ड डिफिकल्टी। कीवर्ड डिफिकल्टी का भी यहां पर डायरेक्ट फिल्टर है गाइस। मैं उन कीवर्ड्स को टारगेट करने वाला हूं अभी बीइंग अ न्यू वेबसाइट, क्योंकि अभी वेरी डॉट इन इसका तो नाम भी मुंह पे नहीं आया मेरा, तो ये एक नया आज ही जन्म लिया एक वेबसाइट है, तो ये इसका कोई अथॉरिटी नहीं है, गूगल इसको रैंक नहीं कराएगा जब तक कि मैं कुछ ऐसा नहीं लिख रहा हूं जो कि गूगल के पास अवेलेबल नहीं है। तो वो तभी होगा ना जब लेस कॉम्पिटिटिव होगा या कंटेंट कम होगा। तो उसके लिए मैं अप टू 25 का केडी लेना चाहूंगा कि ऐसे कीवर्ड्स दे दो जिसका डिफिकल्ट रेशियो जो है, परसेंटेज जो है वो 25 तक है। तो मैंने 25 मैक्सिमम कर दिया और अप्लाई कर दिया। अब देखना 1100 से भी कीवर्ड्स छटके कुछ मुट्ठी भर रह जाएंगे, विच इज 250। अब ये 250 कीवर्ड आपके लिए वो है जो आपको रैंक भी दिलाएंगे और अच्छा वॉल्यूम भी दिलाएंगे, मतलब अच्छा ट्रैफिक भी आएगा अगर आप रैंक कर गए, क्योंकि इसमें दो लाख पिचानवे हजार चार सौ बीस टोटल ऐसे वॉल्यूम है जो कि इन कीवर्ड्स के लिए जनरेट होते हैं। तो ये सारे कीवर्ड्स जो है हाई वॉल्यूम कीवर्ड और लेस कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है मेरे लिए, आप यहां पर देख सकते हैं। तो अब मैं क्या करूंगा गाइज, इन कीवर्ड्स पे मैं काम शुरू कर सकता हूं। लेकिन अब आते हैं गाइज मेन उस फैक्टर पे जो कि हमें एफिलिएट मार्केटर बनाता है और हमें अलग रखता है उन लोगों से जो खाली ब्लॉगर है। ब्लॉगर और एफिलिएट मार्केटर में ये थिन लाइन डिफरेंस होता है, क्योंकि यहां तक की जर्नी ब्लॉगर और एफिलिएट मार्केटर की बिल्कुल सेम होती है कीवर्ड रिसर्च में। लेकिन जब affiliate marketing को मैं स्पेसिफिक लेते हुए एक ब्लॉग साइट को रन करने का प्लान करता हूं, तब मुझे यह सोचना जरूरी हो जाता है कि मुझे अब वो कीवर्ड्स चाहिए जो कि मेरे प्रोडक्ट में आके कन्वर्ट होंगे। अगेन मैं रिपीट करता हूं, ब्लॉगर कभी भी ये नहीं चाहेगा, उसको चाहिए सिर्फ और सिर्फ मास ट्रैफिक, जो मर्जी आ जाए, क्योंकि उन्हें गूगल एडसेंस से अर्न करना है। क्लिक उसको आएगा, उसको पे हो जाएगा, लेकिन मुझे क्लिक से पे नहीं होगा दोस्त, मुझे कन्वर्जन से पे होगा। तो मेरा एक लेवल स्टेप और बढ़ जाता है यहां पर कि मुझे इन कीवर्ड्स में से भी उनको फिल्टर करना है जो कि कन्वर्ट होने के चांसेस हाई रखते हैं। तो इसीलिए अब मैं एक ब्रह्मास्त्र यहां पर यूज करने वाला हूं जो कि इन 250 कीवर्ड में से भी वो कीवर्ड्स निकाल के दे देगा जो मुझे एफिलिएट कन्वर्जन ला के देंगे। और उसके लिए मैं यूज करूंगा गाइज इंक्लूड कीवर्ड्स में यहां पर एनी में जाके पांच ऐसे वर्ड्स जो कि ढूंढने वाले ऑडियंस के वर्ड में हो। मतलब अगर मैं एक ऑडियंस हुआ, मैं गूगल पर सर्च कर रहा हूं, अगर ये वर्ड उसमें हो तो गाइज वो ट्रैफिक मुझे मिल जाए, तभी मेरा एफिलिएट कन्वर्जन आने के चांसेस बढ़ेंगे, वरना नहीं बढ़ेंगे। तो वो पांच वर्ड क्या होंगे मैं जल्दी से आपको बता देता हूं। सबसे पहले होगा वीएस मतलब वर्सेस, नेक्स्ट होगा रिव्यू, बेस्ट, टॉप, अंडर। ये वो पांच ऐसे ब्रह्मास्त्र वर्ड्स हैं जो कि अगर आपके ऑडियंस सर्च कर रहे हैं और उनके वर्ड्स में है तो आप समझ लो ये वो क्रीम ऑडियंस है दोस्त जो कि ना ही सिर्फ ट्रैफिक जनरेट करेंगे आपकी साइट के लिए, बल्कि आपके एफिलिएट लिंक पे क्लिक करके उसको बाय भी कर सकते हैं, जिससे आपका कमीशन जनरेट होगा। तो अब जैसे मैं इसको अप्लाई करूंगा तो यू विल सी नाउ अब आपके पास सिर्फ 31 कीवर्ड रह गए और इन 31 कीवर्ड पे ही छुपा है आपका वो सारा affiliate marketing का पूरा बेस, जहां से आपको ना ही ट्रैफिक बल्कि कन्वर्जन्स भी मिलने वाले हैं। अब आपको सिंपल क्या करना है, इन 31 कीवर्ड पे करना है काम। सिंपल मैं इसको करूंगा डाउनलोड, जैसे मैं डाउनलोड करूंगा सीएसवी में, एंड देन इसको मैं लिख दूंगा स्मार्ट वॉच, जो भी आपका कीवर्ड है उसे आप लिख लेना स्मार्ट वॉच कीवर्ड्स, एक फाइल नेम दे दो, उसके बाद इसको सेव कर लो। एंड गाइज ये जो कीवर्ड्स हैं बस आपके पास आ गए हैं। अब आप इस पे काम करो and start ranking and start getting huge commission on affiliate marketing. So guys now it's time for the step number 8, जिसके अंदर हम कंटेंट का आउटलाइन बनाएंगे, वो भी चैट जीपीटी से। अब ये कंटेंट का आउटलाइन क्या होता है पहले समझ लो, करने में आसानी होगी। कंटेंट का आउटलाइन ये होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपको पता होना चाहिए कि आपके कंटेंट के अंदर पॉइंट्स क्या-क्या रहेंगे, आपके कंटेंट का फ्लो कैसा चलेगा, सो दैट आपका ऑडियंस जो आ रहा है वो इस तरीके से पढ़ते हुए आपके कंटेंट में खो जाए कि उसको पता ही नहीं चले कि उसने कब पूरा कंटेंट पढ़ दिया और उस कंटेंट से वो काफी ज्यादा इंप्रेस भी हो गया। तो हमें कंटेंट का आउटलाइन बनवाना बहुत जरूरी है, या तो खुद से बना लो अगर आप अच्छे राइटर हो, या फिर चैट जीपीटी तो है ना हमारा एआई असिस्टेंट, बहुत जबरदस्त कंटेंट का आउटलाइन ये देता है। मैंने पर्सनली, मैं तो यूज करता रहता हूं, मुझे पता है। इसकी वजह से ही आपके कन्वर्जन के चांसेस बढ़ेंगे, क्योंकि आपका जो ऑडियंस है ना वो आपके कंटेंट को इस तरीके से पढ़ेगा कि वो अपने आप ही कन्विंस्ड हो जाएगा कि ये प्रोडक्ट उसको लेना चाहिए और वो उस प्रोडक्ट को वहां से बाय करेगा, मतलब आपके लिंक पे क्लिक करेगा और वो जहां पर भी लैंड होना है हो जाएगा, जो कि आपका एफिलिएट प्रोडक्ट है। सो, अब ये कंटेंट का आउटलाइन कैसे बनाना होता है उसके लिए मैंने एक तरीका निकाला है, आप एक बार जल्दी से देख लो और उसको वैसे ही करना जैसे मैं बता रहा हूं, वरना आपके पास कोई और ऑप्शन हो आप उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हो। So I am here in my chat GPT. यहां पर जाओ गाइज, आपके पास ए आई पी आर एम का एक एक्सटेंशन होगा, अगर नहीं है तो आप गूगल पे जाओगे, हालांकि मैंने इस पे बहुत वीडियो बना दिया है, इनफैक्ट इंडिया में ए आई पी आर एम पे first video in entire YouTube community मैंने ही बनाया था, उसके बाद तो इस पे हजारों लाखों वीडियो शायद बन गए। आपको सिंपल क्या करना है, आपको A I P R M Chrome extension ये लिखना है। गाइज ये जो ऑप्शन आएगा आपको इसको क्लिक करना है और ये एक्सटेंशन आपको अपने क्रोम में इंस्टॉल कर लेना है, लाइक दिस। मेरे पास ये रहा, यहां पर है। जैसे आप इंस्टॉल करोगे फर्स्ट टाइम के लिए अकाउंट बना लेना, सिर्फ ईमेल आईडी वगैरह मांगता है और कुछ नहीं, और आपका ये क्रोम एक्सटेंशन यहां पर इस तरीके से आ जाएगा। जैसे ही क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल हो गया, आप जब भी नेक्स्ट टाइम आप चैट जीपीटी ओपन करोगे आपको आपका चैट जीपीटी कुछ इस तरीके से दिखेगा, जिसके अंदर ये सारे ऑलरेडी प्री जनरेटेड प्रॉम्प्ट्स रहेंगे। और आज का जो हम आउटलाइन बनवाएंगे वो इन्हीं प्री जनरेटेड प्रॉम्प्ट में से एक होगा। तो सिंपल आपको क्या करना है, आपको ये सारे ऑल रखने हैं, आपको सर्च में जाना है और यहां पर लिखना है आउटलाइन। जैसे ही आप आउटलाइन लिखेंगे बहुत सारे आउटलाइन से रिलेटेड आपके पास प्रॉम्प्ट आ जाएंगे, बट हम जो यूज करेंगे that will be better content outlines 2.1.1। ये मैंने माना है कि सबसे बेस्ट तरीके से मुझे आउटलाइन लिख के देता है। सिलेक्ट कर लो, आपके पास यहां पर आ जाएगा बेटर कंटेंट। अब यहां पर आपको बताना है कि किस टाइप के कंटेंट के लिए आपको आउटलाइन बनवाना है। तो फॉर एग्जाम्पल मेरा कंटेंट क्या है गाइज, मेरा है smart watches for men under thousand. आप देखो कि आपका मैक्सिमम जो कीवर्ड्स है वो क्या है गाइज। यहां पर हमारा मैक्सिमम कीवर्ड्स क्या है पता है, best smart watch under four thousand, smart watch under four thousand, best smart watch under four thousand, twenty thousand वगैरह जो भी है। मतलब बेस्ट और अंडर और अमाउंट और स्मार्ट वॉच, ये ऑलमोस्ट हर कीवर्ड में मेरे आ रहा है। आप देख लो एक बार, गॉट इट। तो अब देखो मेरे इस केस में मुझे क्या करना है, मुझे यहां पर एक टॉपिक देना है। यहां पर लिखा है इंसर्ट योर टॉपिक। टॉपिक में मुझे क्या देना है, best smart watch under X rupees. अब ये एक्स रुपीस का क्या फंडामेंटल है मैं आपको जरूर बताऊंगा, you not need to worry about it. Guys देखो बेस्ट हमारे हर कीवर्ड में है ऑलमोस्ट, और अंडर भी हमारे हर कीवर्ड में होगा, और स्मार्ट वॉच का तो पूरा टॉपिक ही है तो हमारे हर कीवर्ड में होगा, लेकिन एक्स रुपीस जो है ना ये चेंज होता रहेगा, जैसे कि one thousand, one thousand, three thousand, twenty thousand, fifteen thousand, six thousand, one thousand जो भी है। लेकिन बेस्ट भी है, स्मार्ट वॉच भी है, अंडर भी है, ऑलमोस्ट सारे कीवर्ड्स में है। आप एक बार चेक कर लो, जैसे कि मैंने तो चेक कर लिया।
अब जैसे मैं एक्स रुपीज कर रहा हूं तो एक्स मतलब होगा कि यहां पर मैं प्राइस जो है ना वो खुद डिसाइड करूंगा। जितनी बार मैं नया कंटेंट लिखूंगा उस कंटेंट का कीवर्ड के अंदर जो भी प्राइस रहेगा मैं उसको इस्तेमाल करूंगा अपने ब्लॉग के अंदर। एग्जैक्टली तो अब मैं इसको एंटर कर देता हूं। जैसे मैं इसको एंटर कर दूंगा, नाउ गाइस ये मुझे बता देगा कि आपका पूरा कंटेंट जो भी ब्लॉग लिखोगे इन कीवर्ड्स की कैटेगरी के अंदर उन सब का आउटलाइन कुछ ऐसा होना चाहिए, जिसके अंदर टाइटल दे दिया है और इंट्रोडक्शन दे दिया है कि इंट्रोडक्शन में आप ये सारी चीजें मेंशन करोगे, जैसे एक्स की जगह आप अपना प्राइस चेंज कर दोगे, देन स्मार्ट वॉच को अंडरस्टैंड करने के लिए आप कंटेंट लिखोगे what is a smart watch वगैरह, then factors consider when buying a smart watch, ये सारी चीजें आप करोगे। अब best smartphones under X rupees, X मतलब कि आपका अमाउंट। अब यहां पर उस प्राइस के अंदर जो भी स्मार्ट वॉच होंगे, जैसे कि smart watch one, smart watch two, smart watch three, तो ये इसमें आ जाएंगे। कैटेगरी टू जिसके अंदर फिटनेस ओरिएंटेड स्मार्ट वॉच जो होंगे उसमें स्मार्ट वॉच फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। वैल्यू फॉर मनी, इस तरीके से इसने पूरा आपको एक बहुत ही बढ़िया सा आउटलाइन कुछ इस तरीके से लिख के दे दिया है। बट इस आउटलाइन से मैं थोड़ा सा डेविएट करना चाहूंगा, मतलब थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि ये थोड़ा सा और बेस्ट होता तो अच्छा रहता। तो मैं एक बार और कर लेता हूं एक सिंपल चीज के साथ, वो है मैं दोबारा जाऊंगा, बेटर कंटेंट आउटलाइंस पे क्लिक करूंगा और यहां पर लिखूंगा unbiased review on smart watch under X rupees. अब ये मैंने अनबायस्ड क्यों लिखा है, क्योंकि जब तक आप अनबायस्ड रहोगे अपने कंटेंट के अंदर तब तब आप गूगल में भी रैंक करोगे, क्योंकि गूगल के लेटेस्ट अपडेट के अकॉर्डिंग आपका रिव्यू ब्लॉग हमेशा अनबायस्ड होना चाहिए। That should not be tilted to any brand और एनी affiliate marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं होना चाहिए। साफ ये अपडेट है, तो इसलिए अनबायस्ड लिखोगे कि अगर उसमें कोई कमी भी है तो आप प्रॉपर कमी तक बताओगे और उसके बाद आप अपना एफिलिएट लिंक वगैरह देके उसको रैंक करा सकते हो। तो इसलिए मैंने अनबायस्ड लिखा है। बट लास्ट वाले जो कंटेंट के अंदर, आउटलाइन के अंदर खासकर मैंने कहीं नहीं देखा कि मैं यहां पर अनबायस्ड हो सकता हूं एज पर माई एक्सपीरियंस, क्योंकि मैं एक ऐसा ही ब्लॉग चला रहा हूं तो मुझे पता है। तो अब मैं देखता हूं कि मुझे ये किस टाइप का कंटेंट दे सकता है। ऑलमोस्ट चीजें सेम होंगी, आप यहां पर देखते रहो, ऑलमोस्ट सेम होंगी, लेकिन जो चेंज होगा वो क्या होगा ये देख लो। ये रहा चेंज, ये है कि स्मार्ट वॉच वन के अंदर मैं प्रोज एंड कॉन्स का यहां पर ऑप्शन दे सकता हूं, battery life and charging option दे सकता हूं, जो कि मैं खराब या सही बता सकता हूं बेस्ड ऑन माय एक्सपीरियंस। तो ये जो चीज है ना, इसने मुझे अब सेटिस्फाई कर दिया कि हां मैं पांच स्मार्ट वॉच को यहां पर रिकमेंड कर सकता हूं अंडर माय रिव्यू, जो कि इस प्राइस के अंदर आएंगे। और बाकी कंपैरिजन एंड एनालिसिस करने का सारी चीजें, समरी वगैरह, ये सारी चीजें जो है अब प्रॉपर तरीके से एक बढ़िया सा आउटलाइन बन के आ गया है।
नाउ इट्स टाइम कि अब मैं इन आउटलाइन का क्या करने वाला हूं। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही क्रेजी सा एक तरीका है जो कि आपको पूरे यूट्यूब में आज तक कभी किसी ने नहीं बताया होगा, ना ये हुआ होगा और ना ही किसी ने आपको ऐसा बताया होगा। सो गाइस, अब जो कमाल है ना वो शुरू होगा हमारे पेज जनरेटर प्रो का। पेज जनरेटर प्रो एक ऐसा प्लगइन है जो कि आपके साइट में एक ही बार में आपके एक क्लिक पे, चाहे वो आपके पास 10 कीवर्ड हो या 10,000 कीवर्ड हो, उन सारे कीवर्ड्स पे पेजेस बना देता है, ड्राफ्ट कर देता है, पब्लिश भी कर देगा, बट हम ड्राफ्ट करेंगे। हम ड्राफ्ट कर देंगे तो इससे क्या होगा, अगर मुझे देखेंगे कि 100 कीवर्ड्स के लिए 100 पेजेस बन गए, डेली मुझे 2 पेज पे काम करना है, तो मेरे पास एक आसान फ्रेमवर्क हो गया कि मैं इस कीवर्ड पे या इन इन कीवर्ड्स पे आज काम करूंगा और खाली उन पेज पे जाऊंगा और उन पेज के आउटलाइन के अकॉर्डिंग मैं जल्दी से कंटेंट लिख दूंगा और मेरा काम हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने काम को बहुत स्पीड कर सकते हो। थोड़ा सा प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं, चीजें और क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले पेज जनरेटर प्रो में आपको कीवर्ड्स में जाना है। जैसे आप कीवर्ड्स में जाओगे, अब आपको एक छोटा सा और काम करना है। हमने जो कीवर्ड को सेमरश से एज एन एक्सेल फाइल पे डाउनलोड किया था उसको आके यहां पर कीवर्ड्स में अपलोड कर देना है। कैसे अपलोड करना है, लेट्स गो टू कीवर्ड। आप कीवर्ड पे जाओगे, अब यहां पर इंपोर्ट सीएसवी को आप क्लिक करोगे। जैसे आप इंपोर्ट सीएसवी को क्लिक करोगे, उस फाइल को जो फाइल आपने बनाया था अपने स्मार्ट वॉच के लिए उसको ओपन करोगे, यहां पर लिखोगे and then you need to write the name which is smart watch और इंपोर्ट पे क्लिक कर दोगे। The moment you will click on import, guys आपका यहां पर कीवर्ड बन के आ जाएगा विच इज स्मार्ट वॉच. यहां पर आप देख रहे हो जिसके अंदर कीवर्ड वॉल्यूम ये सारे उसी पेज के अंदर थे, ये सारे आपके यहां पर आ जाएंगे, बट हमें सिर्फ कीवर्ड से मतलब है। टोटल कितने कीवर्ड थे गाइस? 31 कीवर्ड, यानी हम 31 पेज अभी के अभी बना लेंगे। नेक्स्ट काम जो आपको इस प्लगइन के अंदर करना है, after creating keywords click on generate content. The moment you will click on generate content, यहां पर आपको ऐड न्यू पे आना है और अब आपको दिखेगा कि ये बिल्कुल एज इट इज पोस्ट की तरह काम करेगा। यहां पर ऐड टाइटल होगा, तो अब हम क्या करेंगे, सिंपल यहां जाएंगे और हमारे आउटलाइन के अकॉर्डिंग इस टाइटल को यहां से कर लेंगे कॉपी और यहां पर आके इसको कर देंगे पेस्ट। नेक्स्ट आपको इस पूरे कंटेंट को यहां से करना है कॉपी एंड देन यहां तक, देन इसको यहां पर लाना है, ब्लॉक में जाना है, कंट्रोल शिफ्ट एंड वी। जैसे आप इसको करोगे आपका पूरा यहां पर कंटेंट आ जाएगा। सो गाइस, जैसे मैंने यहां पर पेस्ट कर दिया उस पूरे कंटेंट को, तो ये कंटेंट कुछ मुझे सही सी फीलिंग यहां पर तो नहीं दे रहा, क्योंकि यहां तक तो ये ठीक था कि मुझे सब कुछ हाईलाइट करके दे रहा था। तो अब मैं क्या करने वाला हूं, यहां पर एक नेक्स्ट स्टेप लेने वाला हूं। अब मैंने यहां पर लिख दिया give the proper SEO optimized HTML heading tags on the above given outline, और इसने मुझे इस तरीके से पूरी टैगिंग करके दे दिया। अब इस टैगिंग का क्या फायदा होने वाला है आप अभी देखने वाले हो, डोंट वरी अबाउट इट। बहुत अमेजिंग चीज हम कर रहे हैं इस टाइम पे। तो लाइक अगर अभी तक नहीं किया तो लाइक करना बनता है, क्योंकि इस टाइप का वास्ट कंटेंट शायद ही आपने आज से पहले किसी भी यूट्यूब चैनल पे देखा होगा। मैं खुद इस पूरे प्रोसेस से ही अपना affiliate marketing को अंजाम दे रहा हूं दोस्तों, इसीलिए आप मेरे पे बिल्कुल आंख बंद करके ट्रस्ट कर सकते हैं। सो गाइस, जैसे इसने मुझे एचटीएमएल टैग को पूरा कंप्लीट कर दिया है, कॉपी करो यहां से कोड को, वापस आओ और यहां पर जस्ट पेस्ट कर दो। जैसे आप पेस्ट करोगे आप देख रहे हो कि आपका कंटेंट जो है ना प्रॉपर टैगिंग के साथ अवेलेबल हो गया है, मतलब H1 H2, जैसे इसने दोबारा इसको लिख दिया, so I am just going to delete it. ये रहा इंट्रोडक्शन, देखो H1 हो गया, देन ये सारा H3, ये H2, देख रहे हो गाइस इतना फाइन तरीके से इसने टैगिंग कर दिया, मतलब मेरा जो एसईओ है ना अब ये बहुत आसानी से कवर अप होने वाला है। अब सिंपल जो मुझे चेंज करना है अब वो ध्यान से देखो गाइस, ये जो अनबाइस्ड रिव्यू ऑफ, देन ये जो चीज है इतना इतना मुझे चेंज करना है कि मैं चाहता हूं कि हर कीवर्ड ऑटोमेटिकली उठ के यहां पर आ जाए। सो मुझे क्या करना है पता है, curly bracket open like this, और यहां पर स्मार्ट वॉच का ये जो कीवर्ड है इसको सिलेक्ट करना है और कुछ नहीं करना, बस ज्यादा से ज्यादा ये इन्वर्टेड कॉमास मैं दूंगा। वो क्यों दूंगा मैं अभी आपको बताने वाला हूं। सिंपल इस कीवर्ड को आपने यहां पर लिख दिया है, देन यहां से आप फिर से जहां जाइए बेस्ट स्मार्ट वॉचेस अंडर ये लिखा है ना, आपको वहां पर सिर्फ और सिर्फ अपना ये कीवर्ड देना है कर्ली ब्रैकेट ओपन के साथ, बस दैट्स इट, इतना करना है जहां जहां मेंशन्ड है। लाइक फॉर एग्जांपल मैं जल्दी से कर लेता हूं आप लोगों के लिए। That's it. So guys, content में तो कंप्लीट हो गया है मेरा। अब बारी आती है मेरे रैंक मैथ प्लगइन में। रैंक मैथ प्लगइन को ओपन करना है और यहां पर फोकस कीवर्ड में भी आपको कर्ली ब्रैकेट को ओपन करना है और यहां पर आपको एज इट इज इसको कॉपी करके कीवर्ड की जगह आपको ये एज इट इज पेस्ट कर देना है। The moment you will do it, आपको और कुछ नहीं करना है दोस्त, बस सिंपल एडिट स्निपेट पे जाना है। यहां पर आपको अगेन सेम शॉर्ट कोड को यहां पर आपको पेस्ट करना है, यहां पर भी सेम शॉर्ट कोड को पेस्ट करना है और आके इसको क्रॉस कर देना है। दैट्स इट। जैसे आप इसको कर लोगे, इसके बाद आपको रैंक मैथ से वापस आना है पोस्ट टाइप में, यहां पर आपको ब्लॉक्स में आना है कंटेंट ग्रुप में, और यहां पर पोस्ट टाइप में पेज की जगह पोस्ट करना है क्योंकि हमें हर कीवर्ड का पोस्ट बनाना है। एंड देन स्टेटस को कभी भी पब्लिश मत रखना, ड्राफ्ट रखना, क्योंकि हर पोस्ट को हम मैनुअली लिखेंगे और उसके बाद हम खुद से पब्लिश करेंगे पूरा एसईओ करने के बाद। देन मेथड में ऑल रहेगा, ओवरराइट में आप कर देना no skip if existing page exist. Then नीचे आना है, कैटेगरी में ये क्या रहेगा गाइस, कैटेगरी में रहेगा स्मार्ट वॉचेस क्योंकि ये स्मार्ट वॉच की कैटेगरी है। देन और कुछ नहीं रहेगा, सिंपल क्लिक करेंगे टेस्ट पे। तो गाइस जैसे ही मैंने टेस्ट किया, टेस्ट सक्सेसफुल हो गया and you can see that कि इसने मुझे एक टेस्ट पेज अभी बना के दे दिया है। अभी टेस्ट पेज का क्या मतलब है, जल्दी से मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं कि आपके सारे पेज जितने भी कीवर्ड्स के हैं वो इस तरीके से बनेंगे। The honest and unbiased review, ये तो आपका मेन जो कांस्टेंट कंटेंट था वो ये है, और ये है आपका वेरिएबल कंटेंट जो कि हर कीवर्ड के साथ चेंज होगा। जैसे smart watches for man under thousand यहां पर आ गया, और जहां जहां मैंने वो वेरिएबल्स दिए थे वहां पर ये आ गया smart watches for man in thousand. जैसे कि अब मैं आपको वो कीवर्ड ओपन करके दिखाता हूं। सो गाइस जो वो कीवर्ड हमारे पास थे आप देखो, स्टार्टिंग में था थाउजेंड, फिर फिफ्टीन थाउजेंड, फिर फोर थाउजेंड। ये कीवर्ड जो है ना, इस कीवर्ड के अकॉर्डिंग आपका जो कंटेंट है वो बनता हुआ चलेगा। Now look into it, close and then generate via browser पे आपको क्लिक करना है। The moment I click on generate via browser, आप देखोगे कि इकतीस के इकतीस पेज ये आपके इस तरीके से बना देगा, like this. Look into it guys, आपके इकतीस पेज आपके साइट के बन गए हैं and you can see this here. So guys congratulations, आपके साइट की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है। नाउ आप पोस्ट पे जाओ, ऑल पोस्ट पे जाओ। अब आप देखो कि आपके पास इकतीस वो कंटेंट आ गए हैं। देखो watch under eight thousand, watch under two hundred, watch under ten K, watch under thousand, watch under five hundred, then Titan smart watch under five thousand. ये सारे कीवर्ड्स आप यहां से मैच कर लो and you will see that. ये देख लो गाइस, ये सारे कीवर्ड्स आप यहां से मैच कर लो। स्मार्ट वॉच अंडर फोर थाउजेंड, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहां पर आपको सर्च करके दिखाता हूं स्मार्ट वॉच अंडर फोर थाउजेंड, तो आप देख लो गाइस आपके पास एक ड्राफ्ट है स्मार्ट वॉच अंडर फोर थाउजेंड, क्योंकि ये सारे कीवर्ड्स के इसने पेजेस बना दिए। अब आपके पास एक टारगेट है कि आप इन सारे पेजेस को धीरे-धीरे डेली बेसिस पे कंप्लीट करोगे। एग्जाम्पल के तौर पे अब मैं मान लेता हूं कि आज मुझे इन दोनों पे काम करना है, तो क्या करोगे, सिंपल आपको यहां पर क्लिक करना है और आपका ये पोस्ट ओपन हो जाएगा, लाइक दिस ओपन हो गया and this is what you have to start working on. आपको एग्जैक्टली यहां से काम स्टार्ट कर देना है क्योंकि इसने टाइटल वगैरह सब कुछ दे दिया है। अब आप देखोगे कि इसने कीवर्ड भी यहां पर ऑटोमेटिक स्मार्ट वॉच अंडर टू हंड्रेड इसने ले भी लिया है, आप देख सकते हो स्मार्ट वॉच अंडर टू हंड्रेड, टाइटल भी यहां पर और यहां पर भी चेंज, यहां पर भी change and everything is ready. आपके पास इकतीस कीवर्ड्स पे पूरी की पूरी ड्राफ्टिंग रेडी है। अब बारी आती है गाइस स्टेप नंबर नाइन, जो है prepare a vast unbiased content. यही वो पॉइंट है जिस पॉइंट में आपको अपना ऑडियंस जो है वो कन्विंस करना है, विच इज द कंटेंट, क्योंकि कंटेंट इज द किंग। आप जितना तामझाम ऊपर का, जितने भी बाकी के स्टेप्स हमने किए हैं या आने वाले स्टेप्स, जितना मर्जी कर लो गाइस, अगर ये वाला जो स्टेप है ये आपने सही से नहीं निभाया तो सब कुछ बेकार हो गया, क्योंकि ये ओनली वो स्टेप है जिस स्टेप से आपका ना ही सिर्फ ट्रैफिक आएगा बल्कि आपका कन्वर्जन भी यही होगा, क्योंकि सारा कंटेंट यही है, चाहे वो कॉल टू एक्शन हो, चाहे आपका एफिलिएट लिंक हो, चाहे आपका कीवर्ड हो, सब कुछ यही अवेलेबल होगा। And that is the reason हमें इसको बहुत प्यार से बनाना है। और यहां पर भी मैं कुछ टेक्निक्स का इस्तेमाल करूंगा जो कि आपको खास ध्यान लगा के फोकस करके सुनना है, तभी आप इसको भी निभा पाओगे, वरना अगर आप स्किप कर करके देख रहे हो तो आपकी मर्जी है। तो गाइस वापस आते हैं हमारे पोस्ट में और यहां से पिक करते हैं हमारा आज का वो कंटेंट जिसके लिए हम अनबायस्ड प्रॉपर कंटेंट, रिव्यू कंटेंट बनाने वाले हैं। For example the honest and unbiased review smart watch under 8000। अब इसको ओपन करते हैं और इस पे कंटेंट लिखना स्टार्ट करते हैं। कंटेंट लिखने के लिए मैं अब 3 से 4 टैब्स ओपन करूंगा, एक चैट जीपीटी, दूसरा कंटेंट स्केल डॉट ए आई और तीसरा मेरा plagiarism checker which is Quetext. अब मैं क्या करने वाला हूं देखते रहो। सबसे पहले welcome to the ultimate smart watch review, इसको कॉपी करना है, चैट जीपीटी में जाना है, यहां पर इस पर्टिकुलर सेक्शन को आपको करना है पेस्ट और उससे पहले आपको सिर्फ लिखना है इन्वर्टेड कॉमा में आप ये रख दो और लिखो this is the outline for my new blog. और ब्लॉग का टाइटल आप यहां से लोगे, this is the blog title, copy and यहां पर आप रख दोगे। आप यहां से इन्वर्ट कॉमास आप हटा दो, which is not required, not required, not required. सिर्फ ये रखना है क्योंकि हमें इनके बारे में लिखवाना है। This is the outline for my new blog, the honest and the unbiased review of smart watch under 8000. Write a section about, ये जो मैंने इन्वर्ट कॉमास में दिया है, इन जस्ट 150 वर्ड्स, क्योंकि मैं हर सेक्शन में तकरीबन 100-150 वर्ड से ज्यादा नहीं लिखवाऊंगा, और खासकर जब वो एच थ्री हो। एच थ्री में मुझे 100-150 वर्ड से ऊपर नहीं जाना है। एच टू में मैं 200 वर्ड तक ले सकता हूं और एच वन में मैं आराम से 300 वर्ड तक ले सकता हूं। बट अभी ये एच थ्री है, एच थ्री के जितने भी एलिमेंट्स होंगे हम उस पर मैक्सिमम 150 वर्ड का ही कंटेंट लिखवाएंगे, उससे ज्यादा बिल्कुल नहीं। So let's click here. So guys, इसने मुझे अब एक अच्छा सा कंटेंट इस सेक्शन के लिए लिख के दिया है। नाउ विल सी कि क्या ये सेक्शन जो है, मैं इसको एक बार क्लिक करूंगा और इसको एक और टैब में ओपन करना चाहूंगा which is my word counter. यहां पर जाऊंगा और इसने देखो 195 वर्ड का मुझे लिख के दिया है, बट मैंने इससे कितना मांगा था, up to 150 words in just 150, तो 40 वर्ड ज्यादा हो गए। तो अब मैं 40 वर्ड यहां से हटाने की कोशिश करूंगा कि कौन से 40 वर्ड मुझे नहीं चाहिए। इस पूरे पैराग्राफ को मैं हटा दूंगा because I have already read it. अब इसके बाद ये कितने वर्ड का बन गया, एग्जैक्टली 150 वर्ड का। सो गाइस, मेरा तो काम हो गया कि मुझे एक बहुत बेहतरीन सा इसने ये वाला सेक्शन दे दिया which is my introduction section. Introduction section में मुझे चैट जीपीटी ने कंटेंट दे दिया, वर्ड काउंटर ने वर्ड काउंट को मैनेज करने में हेल्प कर दिया। अब मुझे ये चेक करना है इसमें एआई डिटेक्शन कितना है, मतलब ये एआई कितना काउंट होगा। अगर ये एआई काउंट होगा तो गाइस मेरे लिए चैलेंज होगा रैंक कराने में, बट डोंट वरी, अब इसका सोल्यूशन भी मैं दूंगा। तो गाइस देखो इसमें है कि unclear if it is AI content 46% which is not good I would say. तो यहां पर जो जो ये सेक्शन है, जैसे ये ऑरेंज है तो ये पॉसिबली एआई जनरेटेड है, और ये वाला रेड सेक्शन तो हाईली एआई जनरेटेड है। बाकी ये जो नॉन कलर्ड आपके टेक्स्ट है ये जो है ये आपके प्योरली आपको कहीं से भी डिटेक्ट नहीं हुआ है कि ये किसने जनरेट किया है, एआई ने या ह्यूमन ने। तो अब मैं सबसे पहले इस पे फोकस करूंगा जो कि हाईली एआई जनरेटेड है। जैसे ये हाईली एआई जनरेटेड है मैं इस पे जाऊंगा, इसको कॉपी करूंगा एंड मैं अब चैट जीपीटी में दोबारा जाऊंगा, दूसरे टैब में जाके मैं लिखूंगा rewrite this invert comma open invert comma close.
In a human tone to bypass the AI tone. Enter करते हैं। अब ये ह्यूमन टोन में मुझे लिख के देगा, लाइक अभी देखो लिख के दे दिया इतना सा पैरा। अब मैं इतने से पैरा को दोबारा जाऊंगा। अब इस पैरा को मुझे ढूंढना पड़ेगा ये कहां पर है। Whether you are a tech enthusiast, ये यहीं कहीं होना चाहिए। Whether you are a tech enthusiast, ये रहा गाइस। यहां से यहां तक मैंने इसको कर देना है पेस्ट, किससे, जो कि इसने नया लिख के दिया है। चेंज कर दिया जैसे ही मैंने। अब मैं दोबारा इसको चेक फॉर एआई कंटेंट बोलूंगा एंड विल सी कि क्या ये 46% बढ़ के थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, 57, तो यानी तकरीबन इसने ठीक कर दिया। If you are into technology, love staying active और simply want to stay connected, whether you are, we have got your back. तो ये क्या चीज मैंने इससे लिखवाया था, if your technology loves, तो गाइज ये भी एआई डिटेक्ट हो ही रहा है। सो, तकरीबन गाइज इसने ऑलमोस्ट ठीक ठाक लिख दिया है। अब मैं इसको भी रीराइट कराऊंगा, do the same as above, क्योंकि अब इसे कॉन्टेक्स्ट पता है कि मैं क्या काम कर रहा हूं, तो उसको बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। सेम चीज कॉन्टेक्स्ट अगर पता होता है तो आप काम कर सकते हो। जस्ट एंटर कर दो and things will be done. अब इसको मैं जाके यहां पर चेंज करता हूं, विल सी गेट रेडी से लेके डिसीजन तक। तो देखते हैं गेट रेडी से डिसीजन तक कौन सा है, इतना है जो कि एआई डिटेक्ट हुआ है। मैं इसको चेंज कर देता हूं जो मैंने अभी यहां से लिया है एंड विल सी कि अब 57% थोड़ा सा बड़ा है। Let's see, hope for the best कि 57% से ज्यादा हो जाए। यस, 68% हम बढ़ते हुए जा रहे हैं गाइस। अब देखो we will provide you with all essential information. ये बिल्कुल हाईली इसने कहा है कि एआई का है। चेंज कराओ इससे to the same as above, invert comma open close enter and then अब इतना कॉपी यहां आओ, वी विल प्रोवाइड से लेके यहां तक डिसीजन तक एंटर, ठीक है। एआई कंटेंट चेक करो दोबारा, अनलिमिटेड फ्री है तो आप जितना मर्जी चेक कर सकते हो। 70% गाइस हम बढ़ते हुए जा रहे हैं, देख रहे हो कितना हम कोशिश कर रहे हैं कि इट इज यू नो हमारा ज्यादा से ज्यादा, मतलब ये 80 हो जाए हमारा काम हो जाएगा। सो, एक काम करते हैं, get ready to explore the exciting world of the state of the art wearable tech. इसको दोबारा चर्न करते हैं, इसे चर्निंग कहते हैं इस प्रोसेस को। And then do the same as above again, get ready वाले को लिखवाते हैं दोबारा, एक बार चेक कर लेते हैं। 70% तक हमने अचीव कर लिया है। गेट रेडी कहां पर है, गेट रेडी से लेके वॉलेट तक एक बार रीड भी कर लेते हैं। देन एक बार और 70% से ऊपर गया या नीचे गया, नीचे भी जा सकता है, ये ध्यान रखना, क्योंकि वो एआई दोबारा लिख के दे रहा है। एग्जैक्टली यही चीज मैं कह रहा था कि नीचे भी जा सकता है, यानी हमारा लास्ट जो हुआ था वो सबसे बेस्ट तक था, 70 तक हम इसको पहुंचा चुके थे चर्न कर करके। क्योंकि देखो हर टेक्नोलॉजी की अपनी एक लिमिट होती है और जब वो लिमिट क्रॉस कर जाता है ना तो अब हम उससे ज्यादा और, अ, नहीं करवा सकते। जैसे एक ग्लास में आप नमक घोलते जाओ, घोलते जाओ, घोलते जाओ, घुलता रहेगा, लेकिन जब तक उसकी लिमिट रहेगी, लिमिट खत्म होते ना नमक तक पानी में घुलना बंद हो जाएगा। अब यहां पर चर्न करना अब हमें बंद कर देना चाहिए, अब हमें थोड़ा मैनुअल काम कर लेना चाहिए। अब यहां पर get ready to explore the exciting world of state of the art wearable tech without emptying your wallet. अब क्या मैं इस चीज को खुद से लिख सकता हूं? अगर मैं लिख सकता हूं ना, इससे बेस्ट ऑप्शन कुछ नहीं है। इतना पार्ट आप खुद लिख दो। जैसे इसको मैंने पढ़ लिया, अब मैं इसमें क्या लिखूंगा, are you ready to Be the part of the tech world of wearable. मैंने खुद लिखा है, कोशिश करता हूं 70 से ऊपर जाना चाहिए अब। ये यप्पी गाइस, हमने 80% को यहां पर अचीव कर लिया, 80% अचीव कर लिया, मतलब now you are safe to use this entire content as your introduction. Copy करो, जरूर एक बार पढ़ना। मैं इसका वर्ड काउंटर चेक कर लूं, यार 183 फिर से हो गया है, तो यहां से मुझे कुछ थोड़ा बहुत कम कर देना चाहिए। And we will dish out the essential information you need to make an informed suits. नहीं, इसको मैं डिलीट कर देता हूं। लेट्स सी, 166 ऑलमोस्ट क्लोज, मैं चाहूंगा 150 तक आ जाए। We have got your back with all the must know details to help you make a smart choice. Okay okay, so guys इतना सोचो चलेगा कि मैं 166 तक ले लूंगा। नाउ जैसे मैंने इसको ले लिया है, अब एक बड़ा चैलेंज सामने आएगा कि एआई तो डिटेक्शन मैंने पास कर लिया, क्या मैं प्लेजरिज्म पास कर पाऊंगा? अगर मैं प्लेजरिज्म पास कर जाऊं then only I can go and publish this content as my fresh content in this article. यहां पर मैं तभी पेस्ट करूंगा, वरना उससे पहले मैं नहीं पेस्ट करूंगा। तो ये सारी चीजें मैं क्या कर रहा हूं गाइस, इतने सारे टूल्स का इस्तेमाल ना मैं अपने काम को इजी करने के लिए कर रहा हूं। बिल्कुल भी मत ये सोचना कि मैं इसको चोरी कर रहा हूं या फिर कोई मैं लूप होल निकाल रहा हूं, बिल्कुल नहीं। जहां जहां मैनुअल वर्क की जरूरत पड़ेगी मैं डेफिनेटली वहां मैनुअल वर्क करूंगा और आपके सामने मैं कर भी रहा हूं। यही सेम चीज आपको करनी है। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आपको फोकस, डेडिकेशन एंड आपका पेशेंस यहां पर रिक्वायर्ड होगा अगर आपको एक सक्सेसफुल एफिलिएट मार्केटर बनना है तो। तो वेट करते हैं प्लेजरिज्म चेक होने का। 12% हो गया है। जैसे ये मुझे अपना रिजल्ट दे देगा, I will start working on further steps. So guys finally the result is also there. 19% का मात्र प्लेजरिज्म आया है। Can you imagine? Up to 20% तो मैं देखता भी नहीं हूं, 20% तक I can easily copy and paste it to my blog, क्योंकि 20% तक सेफ माना जाता है। और अगर मैं यहां पर बात करूं तो ये जो लाइंस है जो मैच हो रही है, ये किसी इस साइड से मैच हो रही है और इस लाइन को इसने मैच किया है। बट अगर आप इन दोनों लाइंस को पढ़ोगे, मेरा लाइन क्या है जो चैट जीपीटी से मैंने लिखवाया है, we will assist you in finding the perfect smart watch that checks off all the boxes you are looking for. But यहां पर क्या है, package that checks all of your boxes you are looking for. तो यानी ये कॉमन लाइन है जो कि कोइंसिडेंटली मैच हो सकती है। मैंने word to word similar website से कोई चीज ऐसे कॉपी नहीं करी कि उसने भी यही लिखा है जो कि स्मार्ट वॉच के ऊपर लिख रहा है, मैं भी वही लिख रहा हूं, तो वो एक इंटेंशनली मैच होता है, बट ये कोइंसिडेंट मैच है। तो इसलिए क्यूटेक्स ने भी बोला है कि ये मात्र 67% का एक संजोग है जो कि मैच हुआ है। ये कितना परसेंट मैच हो रहा है, ये भी 60%। देख लो यहां पर लिखा है sit back, relax and let us be your trusted guide in the world of smart watches under 8000। यहां पर क्या है, so sit back, relax and let us be your trusted source of we whatever it is. बहुत ही कॉमन सेंस है, ये कोइंसिडेंस है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, वर्ड टू वर्ड कॉपीड नहीं है। और ये 70% मैच है, तो ये कोइंसिडेंट वाले मैचेस हैं guys, 100% safe to use. So let's do one thing guys, इसको कॉपी करते हैं यहां से एंड यहां आके इस सेक्शन में इसको कर देते हैं paste. And your content is getting ready for your first affiliate marketing blog. Can you see this guys? How amazing this is? अब देखो इस तरीके से हम काम करने वाले हैं। The truth about smart watches, same happens. अब आप उसको कॉपी करोगे और पेस्ट कर दूंगा और यहां पर अब मैं लिखने वाला हूं write a section about my blog. H3 लिख देना इधर, क्योंकि ये एक H3 section है। मैंने वेलकम वगैरह से स्टार्ट करवा दिया था तो बार-बार वेलकम नहीं आना चाहिए, तो इसलिए मैंने इसको H3 सेक्शन जानबूझकर लिखा है। Write a H3 section about my blog, the truth about smart watches. Write an H3 section जो कि ये है अबाउट माय ब्लॉग, और ब्लॉग का टाइटल क्या है, this is the blog title. इसे कहते हैं guys prompt engineering, which is very much required. Chat GPT में सिर्फ आप लिख दोगे ये कर दो वो कर दो, नहीं, प्रॉम्प्ट को देना आना चाहिए, तब जाके वो आपको बहुत ही फाइन ट्यून्ड एक यू नो रिस्पॉन्स जनरेट करके दे सकता है। And now save and submit. अब देखते हैं इसने मुझे क्या लिख के दिया है। सी, अब देखो ये कितना जबरदस्त सा ट्रांजिशंस होगा अगर मैं इसके बाद इस सेक्शन को लिख रहा हूं। The truth about smart watches लिख के दे रहा है गाइस बहुत ही अमेजिंग तरीके से। ओके, एक छोटी सी चीज हो गई कि मुझे यहां पर थोड़ा सा छोटा लिखवाना चाहिए इससे, इन जस्ट 100 वर्ड्स। अब मैं फिर से इसको सबमिट करूंगा एंड सिर्फ 100 वर्ड में लिखवाने की कोशिश करूंगा बिकॉज बहुत लेंदी कंटेंट भी बोरिंग ना हो जाए। ओके, नाउ विल सी कि क्या ये 100 वर्ड में आया है। देन वर्ड काउंटर पे दोबारा चलेंगे, 121 वर्ड्स तकरीबन। तो ये ऊपर नीचे हम कर सकते हैं। लेट्स कॉपी इट, इसको यहाँ पर जाते हैं और इसको मैं यहाँ पर डिलीट करके पेस्ट करके अब मैं इसको भी 80% लाना चाहूंगा and will see, finger crossed. अगर डायरेक्ट 80% आ रहा है तो अच्छी बात है, वरना अभी तक तो नहीं आया। सो, अब यहाँ पर देखो इसको चेंज करने की जरूरत नहीं है, इट इज एब्सोल्युटली अनक्लियर। अगर ये डार्क येलो नहीं है, ये एक ब्राइट येलो है, you can likely make this more human sounding simply with some different word of choice, but ये जो है पॉसिबली एआई है। तो हम इस वाले येलो को, खासकर इसे ऑरेंज बोलते हैं, आई डोंट नो कलर इसको क्या कहते हैं, आप इसको चेंज करा सकते हो। इसको अपने लैंग्वेज में लिखो। अब मैं दोबारा चर्न क्या करूं, अगर आपको चर्न करवाना है इट्स योर विश, आप यहां पर जाओ, पिछले वाले चैट में जाओ और यहां पर लिखो do the same as above, do the same as above and then enter, copy. इतना ही कॉपी करेंगे बिकॉज इसने एक्सटेंड कर दिया इसको थोड़ा सा मोर यूनिक बनाने के लिए। एक्सटेंड करेंगे तो हमारा वर्ड एक्सटेंड हो जाएगा, वी डोंट वांट दैट। अब देखते हैं कौन सा है, श्योर से लेके हमने कहां तक लिया इसको, लिमिटेशंस तक। तो लेट्स डू वन थिंग, इसको चेंज करते हैं जो कि मैंने यहां पर कर दिया है। वेल सी, अभी 65% है, ज्यादा हुआ है कम हुआ है। अब हमें ये चेक करना पड़ेगा दोबारा 81%। Enjoy guys, enjoy. Now go and use this as your content after checking it on your plagiarism tool. अब इसको दोबारा हम plagiarism tool पे क्लिक करेंगे। Let's do one thing, इसको मैं यहां से कॉपी करता हूं। So guys now let's do one thing, plagiarism check पे क्लिक करते हैं। ये मेरा क्रोम एक्सटेंशन है, पेड क्रोम एक्सटेंशन है, इसलिए ये अवेलेबल है। अब अगर इसने भी मुझे ग्रीन सिग्नल दे दिया तो guys I again going to use this content into this section and इस तरीके से मेरा कंटेंट जो है ये बढ़ता हुआ चलेगा। सो गाइज वो It's just 9%। पूरा कंटेंट प्लेजरिज्म फ्री है। आँख बंद करो, कॉपी करो और इसको यूज करो इस सेक्शन में आके। Your job is done guys. Now आपका कंटेंट देखो ये बढ़ता हुआ चल रहा है, just look into it. So इस तरीके से मैं जल्दी से पूरे कंटेंट को कंप्लीट कर लेता हूं, अदरवाइज मैं वीडियो में कंप्लीट करता रहा तो it's gonna be 10 to 12 hours का पूरा वीडियो हो जाएगा, which is again not going to be that good for you. तो इसलिए मैं जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड में इसको कंप्लीट कर लेता हूं खुद से और आप बस एंजॉय करो real content with logic. So guys, जैसे कि अब हमारा ये पूरा ड्राफ्टिंग जो है हो गया है, हमने पूरा कंटेंट जो है प्रॉपर तरीके से with the help of ChatGPT, with the help of plagiarism tool, AI detection करके हमने फाइनली इसको एक, अ, प्रॉपर कंटेंट बना दिया है। लेकिन अब आता है वो मेजर पार्ट हमारे इस कंटेंट का जिसके लिए लोग हमारे इस पर्टिकुलर साइट में या इस पर्टिकुलर ब्लॉग में आ रहे हैं, वो क्या है? तो गाइस उसके लिए मैं बताना चाहूँगा, इसके टाइटल को पढ़ो। टाइटल में क्या है? The honest and unbiased review smart watch under 8000। यानी जो लोग गूगल पे लिख रहे हैं स्मार्ट वॉच अंडर 8000, तो यानी उनके कहने का क्या मतलब हुआ? उनके कहने का मतलब यही तो हुआ ना कि वो 8000 से नीचे वाले वॉचेस, स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हैं, वो आपसे मांग रहे हैं कि बता दो यार कौन सा बेस्ट वॉच है जिसको मैं ले सकता हूं 8000 के नीचे। तो हमें वो 8000 के नीचे वाले वॉचेस ही तो उसको ढूंढ के देने हैं, उसमें बेस्ट से बेस्ट रिव्यू लिखना है। यहां तक तो हमने सिर्फ एक जनरल चीजें बताई हैं कि स्मार्ट वॉच क्या होता है, स्मार्ट वॉच को लेने से पहले कौन सी कौन सी चीजों का ध्यान रखना है, जैसे कि फैक्टर्स हो गए वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें, हिस्ट्री बता दी, कैसे रेवोल्यूशनाइज किया, ये सब बता दिया। लेकिन मेन अगर हमने वही नहीं बताया कि वो कौन से वॉचेस हैं जो कि आप कंसीडर कर सकते हैं 8000 के नीचे, तो क्या ये कंटेंट हुआ और क्या आपका Affiliate Marketing का कोई क्लिक कन्वर्जन आएगा? नहीं आएगा। तो अब आते हैं उस मेजर पोर्शन पे, उस पार्ट पे जहां पर हम ये सारी चीजें बखूबी निभाने वाले हैं। तो गाइज यहां पर है in depth reviews of smart watch under 8000, जिसके अंदर smart watch 1, smart watch 2, smart watch 3, smart watch 4, इस तरीके से आप जितने चाहो उतने बना सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको ज्यादा कंफ्यूज भी नहीं करना है अपने ऑडियंस को, और एक अच्छा खासा यू नो वेरिएशन देके कि ये कुछ वॉचेस हैं जो कि आप 8000 के नीचे ले सकते हो। तो मैं समझता हूं कि 5 नंबर जो होता है वो बेस्ट होता है, क्योंकि ज्यादा दूँगा तो ऑडियंस बहुत कंफ्यूज भी हो सकता है, यार इतने सारे कैसे बता दिए, और अगर मैं बहुत कम दूँगा तो उसको ऑप्शंस भी नहीं मिले अपने लिए पिक करने के लिए। तो इसलिए मैंने 5 रखा है, आप चाहो तो 7 भी रख सकते हो और 9 भी रख सकते हो। मैं बेजोड़ इसलिए रखता हूं क्योंकि ये थोड़ा सा अट्रैक्ट करता है रादर देन की इवन नंबर, मतलब जो जोड़ नंबर होते हैं उनसे ज्यादा अट्रैक्ट ये करता है। तो आप 7 9 कुछ भी रख सकते हो, लेकिन ध्यान रखना आप 10 20 30 नहीं कर देना, ये फिर मतलब कोई <laughs> आपने उसको कोई गाइड नहीं किया, आपने उसको कंफ्यूज कर दिया। So let's now talk about कि अब हम कैसे सर्च करें कि कौन सा स्मार्ट वॉच हम यहां पर उसको दें कि 8000 के नीचे ये बेटर है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं जाऊंगा अमेजॉन और अमेजॉन में वो रिसर्च कंडक्ट करूंगा जिससे मुझे वो पांच स्मार्ट वॉच मिल जाएंगे जो कि सबसे बेस्ट होंगे मेरे ऑडियंस के लिए और वो खुशी खुशी उसको ले सकता है। कैसे? तो जल्दी से देख लो इस पूरे प्रोसेस को और एज इट इज यही करना। तो गाइस सबसे पहले हम जाएंगे अमेजॉन पे और यहां पर उस रिसर्च को कंडक्ट करेंगे जो कि हमारे ऑडियंस के लिए बेस्ट पांच स्मार्ट वॉच होंगे और वो अट्रैक्ट होकर उसको बाय कर सकता है। तो गाइस इसके लिए आप सिंपल सर्च पे जाओ और यहां पर लिखो स्मार्ट वॉच, लिख दिया। अब यहां पर स्मार्ट वॉच पे आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। जैसे आप यहां पर देखोगे शायद हजारों में आपको यहां पर ऑप्शन मिल जाएंगे, देख रहे हो हजारों में मिलेंगे। ये तो ट्वेंटी पेजेस दिखा रहा है और हर पेज पे ना ना करके कम से कम बीस तीस आराम से प्रोडक्ट होते हैं, तो आपके पास हजारों ऑप्शंस यहां पर अवेलेबल है। लेकिन हम पता है क्या करने वाले हैं, हम बहुत ही ध्यान से उन प्रोडक्ट्स को यहां पर फिल्टर करने वाले हैं जो कि मेरे ऑडियंस के लिए सबसे बेस्ट सूटेड होगा। उसमें सबसे फर्स्ट पता क्या होगा गाइस, आप यहां पर जाओ, प्राइस में आप यहां पर मिनिमम और मैक्सिमम प्राइस सेट कर दो। मैक्सिमम तो बाय डिफॉल्ट 8000 होने वाला है, क्यों? क्योंकि वो 8000 से नीचे मांग रहा है, 8000 से ऊपर तो मांग नहीं रहा, तो मैं यहां पर 8000 तो मैक्सिमम कर दूंगा, क्योंकि अगर मैं उसको ज्यादा का दिखाऊं तो ये ब्लॉग उसके लिए नहीं है, वो 8000 ही उसका बजट है। लेकिन मिनिमम भी आप, इसका मतलब ये नहीं कि जहां बंदा 8000 रुपए वाला वॉच मांग रहा है आप उसे 500, 600, 1000 वाला वॉच दिखा रहे हो, वो भी वहां पर एक बैड एक्सपीरियंस काउंट होगा। तो मैं यहां पर लूंगा कि 8000 वाला बंदा मैक्सिमम 5000 तक की वॉच को लेगा, उससे नीचे ना उसको वो चीप मानेगा और वो नहीं लेगा। ये साइकोलॉजी की बात कर रहा हूं मैं। तो अब मैंने 5000 से लेके 8000 तक का वॉच जो है यहां पर सेलेक्ट करके गो कर दिया। अब आप देखोगे वो जो 1300 1400 के वॉचेस आ रहे थे वो अब नहीं आ रहे हैं लाइक दिस। अब ये सारे मैक्सिमम 8000 तक जाएगा और तकरीबन 5000 से नीचे नहीं जाएगा। ये पता नहीं कैसे आ गया, माइट भी इसका फिल्टर कुछ इशू कर रहा है, क्योंकि मैंने यहां पर तो 5000 से नीचे तो डाला ही नहीं है। तो हो सकता है यहां पर फिल्टर जो है अमेजॉन का सही से काम नहीं किया इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के केस में। बाकी सारे प्रोडक्ट आप देख रहे हो बेस्ट है। Now the second important thing, क्योंकि आपसे वो गाइडेंस मांग रहा है तो आप उसके साथ गलत धोखा नहीं कर सकते। अब यहां पर जो खास बात आएगी वो है कि आपको उन्हीं प्रोडक्ट को अपने ऑडियंस को देना है जो कि फोर प्लस स्टार की रेटिंग है, और मैं फोर प्लस स्टार रेटिंग के लिए यहां पर एक फिल्टर लगाऊंगा कि मुझे सिर्फ वही प्रोडक्ट दिया जाए जिसका रिव्यू ऑलरेडी ऑडियंसेस ने, कस्टमर्स ने, इनफैक्ट जिन्होंने उसको बाय किया है, उन्होंने फोर प्लस स्टार रेटिंग दी है, और ये रहे उसकी लिस्ट जो कि फोर प्लस स्टार रेटिंग वाले अमेजॉन वॉचेस है, जो कि 8000 से नीचे भी है, लेकिन बहुत नीचे नहीं है, अप टू 5000 तक हमने इसको मैक्सिमम इसका डाउन लाइन रखा है। और इस तरीके से हमारे पास आ जाते हैं इतने सारे प्रोडक्ट्स। अब आप विदाउट फिल्टर लगाए as a human, as a reviewer अपना दिमाग चलाओगे, क्योंकि हर चीज आपको बनी बनाई मिल जाए तो गाइज आपकी वैल्यू क्या है, आपका खुद का टैलेंट या स्किल क्या है। तो यहां पर अब मैं बताऊंगा जो आपको करना है वो क्या है। इनमें से आप उन पांच वॉचेस को पिक करो जिसमें एक तो स्टार रेटिंग्स ज्यादा है, स्टार रेटिंग जो है वो तो फोर प्लस स्टार है, लेकिन देने वाली रेटिंग्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है वो रेटिंग्स कितनी है, वो सबसे ज्यादा जो हो उनको पिक कर लो। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये 1900 रेटिंग है, ये 1900, दोनों सेम प्रोडक्ट है, इसीलिए और भी देख लेते हैं, मैं इसको बिल्कुल नहीं लूंगा, भले ये फोर स्टार या फोर स्टार से ऊपर की रेटिंग है, लेकिन मैं इसको बिल्कुल नहीं लूंगा क्योंकि ये सिर्फ सात है। मैं इसको जरूर लूंगा, सिक्सटी सेवन हंड्रेड रेटिंग्स है। मैं इस तरीके से उनको लेना चाहूंगा जिसमें अच्छी खासी रेटिंग्स अवेलेबल है। लाइक पांच जल्दी से चूज कर लेते हैं, एक मैं ये चूज कर लेता हूं, राइट क्लिक करके ओपन क्लिक। तो मैं जल्दी से चूज करना स्टार्ट कर देता हूं क्योंकि हमें एक बेस्ट एक्सपीरियंस देना है अपने ऑडियंस को, इस चीज का ध्यान रखना। तो मैं यहाँ पर टैब्स में ओपन करते हुए जा रहा हूं और देखते हैं, अगर हजारों के संख्या में है तो अच्छी बात है, वरना मुझे ये भी लेना पड़ेगा। लेकिन ये रिन्यूड है, तो रिन्यूड मतलब जो कि पुरानी घड़ी को नया बना के बेचा जा रहा है। देन सेकंड पेज पे चलते हैं, ये शायद 1904 वही है, और ये भी ले सकता हूं मैं, 824 इज अ गुड नंबर। बस दो और रह गए। वाओ, ये तो डेफिनेटली लेना बनता है। चार स्टार रेटिंग, वो भी छियालीस हजार लोगों ने दिया है। तो गाइस इसको तो मैं जरूर लूंगा। ओपन क्लिक एंड देन और चलते हैं। बस ये ध्यान रखना कि पांचों को पांचों आइटम डिफरेंट हो तो ज्यादा बेटर है। जैसे ऑनर हो गया एक, फायर बोल्ट हो गया, अमेज फिट हो गया, एजीपी टेक हो गया, और देख लेते हैं ये कैन मिक्सेस, ये भी मैं ले सकता हूं क्योंकि इसका रिव्यू बहुत जबरदस्त है। या फिर दस हजार का ये भी ले सकता हूं, Amazfit G T R two E है ये, ये था G T S two E, नहीं सेम है तो मैं इसको नहीं लूंगा। यही चीज मुझे आपको दिखानी है। जी आर वी वुमेन, अच्छा फिटनेस ट्रैकर वॉच, अब ये साउंड पीट्स का ले लेते हैं, इसका भी अच्छा खासा रिव्यू है। So let's open it. So guys now अब आपके पास आपके पांच वॉचेस रेडी हो गए जिनको आप रिव्यू करने वाले हो। सो, समझ आया अभी तक मैंने ये पूरा प्रोसेस क्या सिखाया आप लोगों को कि हमें जो कंटेंट लिखना है उस कंटेंट के अकॉर्डिंग यहां पर जो हम वॉचेस देंगे वो ये पांच होंगे, और उनको कैसे ढूंढना है मैंने पूरा तरीका बताया है। यही तरीका आपके लिए सबसे बेस्ट काम करेगा कन्वर्जन्स लाने में, क्योंकि आप जो इन प्रोडक्ट्स पे आएंगे बाय डिफॉल्ट तो उसका रिव्यू हाई होने की वजह से क्या होगा कि वो खुद भी ट्रस्ट करेंगे कि हाँ इन प्रोडक्ट को हम ले सकते हैं। तो यहां पर आपके कन्वर्जन के चांसेस मैक्सिमाइज हो जाते हैं। देख लो गाइस, बहुत जबरदस्त तरीके से मैं आपको साइकोलॉजी में भी काम करवा रहा हूं आपके ऑडियंस के, सो दैट आप कन्वर्जन को अपने अब बढ़ा पाओ। तो अब जल्दी से मैं क्या करता हूं, इन सबके मैं कॉपी कर लेता हूं नाम और यहां पर आके अपने प्रोडक्ट पे इसको मेंशन करता हूं। Smart watch one space Honor Magic लिख दिया। नेक्स्ट इस पे चलते हैं फायर वोल्ट प्लस, इसको भी प्लस करके स्मार्ट वॉच टू में लिख देते हैं इसको। देन थर्ड पे चलते हैं, यहाँ पर थर्ड पे लिख देते हैं, चाहिए स्मार्ट वॉच नहीं आना चाहिए यहाँ पर, जी टी एस टू ई बस, दैट्स इट। देन फोर्थ को देंगे हम यहाँ पर this one A G P tech. ये जो है ना, ये I P sixty eight is like a water proofing का एक मार्किंग होता है, तो हमें वो नहीं लेना है यहाँ पर। और खासकर आप इसे वुमेन जरूर कर देना ताकि वुमेन लोग भी अट्रैक्ट हो जाए आपके इस पर्टिकुलर कंटेंट से। देन नेक्स्ट है last but not the least, मतलब मैंने पांच लिया, आप जितना मर्जी ले सकते हो। देन साउंड पीट्स, एंड इसको आप नीचे आके इसको।
एंटर कर दो। सो गाइज ये हो गए आपके पांच वो मेजर प्रोडक्ट जिन पे आप आपको काम करना है। सो लेट्स टॉक अबाउट, अब मैं चाहूंगा कि आप बिल्कुल भी चैट जीपीटी का इस्तेमाल ना करो। अब इसका रीजन क्या है मेरे बोलने का, बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि क्या है, आप एक इन्फ्लुएंसर हो, लोग आप पे ट्रस्ट कर रहे हैं, लोग आपकी गाइडेंस को बहुत ज्यादा यू नो ट्रू मान रहे हैं। तो अगर आप इसे चैट जीपीटी से लिखवाओगे, जनरल कंटेंट चैट जीपीटी से लिखवाओ, कोई इशू नहीं है, लेकिन जब आप रिव्यू की बारी आ रही है, आप वो भी अगर चैट जीपीटी से लिखवाओगे तो ये एक बहुत गलत बात होगी आपके ऑडियंस के लिए, और आपको भी अच्छा नहीं लगेगा कि सिर्फ Affiliate Marketing के लिए मैं कुछ भी लिख रहा हूं। नहीं, यहां पर अब आपका स्किल और कैलिबर दिखाने का टाइम आ गया है। अब आप क्या करोगे गाइज, अब आप खुद इन स्मार्ट वॉचेस को पूरा अमेज़न में जाके पढ़ोगे, समझोगे, कस्टमर्स के रिव्यूज तक पढ़ोगे, इसकी डिटेलिंग पढ़ोगे, और उसके बाद अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू यहां पर दोगे अपने खुद के टोन में, मतलब जैसे आप लिखना चाहो वैसे आप यहां पर लिख सकते हो। सो लेट्स टॉक अबाउट, मैं डिजाइन एंड एस्थेटिक्स की बात कर रहा हूं। तो डिजाइन एंड एस्थेटिक्स के बारे में मैं इस प्रोडक्ट को क्या समझता हूं, मुझे वो यहां पर मेंशन करना है, which is Honor Magic Watch 2। तो ऑनर मैजिक वॉच 2, अब मैं इस डिजाइन को देख लेता हूं प्रॉपर तरीके से, डिटेल में देखता हूं, या फिर इसको थोड़ा सा बिग कर लेते हैं। अब मैं इसको देखता हूं बड़े ध्यान से, ठीक है, ये भी देख लेते हैं। खैर ये तो चलो वो है, हाथ में कैसा दिख रहा है। अब यही उस बात को मैं जस्टिफाई करना चाहूंगा कि मैंने क्यों बोला था कि आप अपने इंटरेस्ट और पैशन वाली चीजों को लेना, क्योंकि अब आप इस पे अपना खुद का रिव्यू दे सकते हो, बिकॉज आप इस पे इंक्लाइंड हो, इस प्रोडक्ट पे इंक्लाइंड हो, तो इससे रिलेटेड आपको टर्म्स पता है, इससे रिलेटेड आपको नॉलेज अच्छी खासी है, इससे रिलेटेड आप वर्बियाजेस मतलब कंटेंट के अंदर जो, अ, वर्ड्स होते हैं, पावरफुल वर्ड्स, उनको बेटर यूज कर सकते हो, क्योंकि बहुत लोग तो इस इंडस्ट्री के टर्म्स को भी नहीं यू नो यूज कर पाएंगे। जैसे मैं हूं, मैं स्मार्ट वॉच के टर्म्स को शायद ना यूज कर पाऊं क्योंकि मुझे स्मार्ट वॉचेस पे इतनी नॉलेज नहीं है। बट अगर डिजिटल मार्केटिंग वही होता तो मैं उनके टर्म्स बहुत बड़े-बड़े यूज कर सकता था, जो कि एक्चुअली में इंडस्ट्री टर्म्स होते हैं। तो इसीलिए अपने पैशंस की तरफ आप ज्यादा फोकस करोगे। तो ये सब देखने के बाद आपको जो भी समझ आ रहा है गाइस, इसके डिजाइन को लेकर खासकर, क्योंकि अभी हम सिर्फ और सिर्फ डिजाइन के बारे में बात करेंगे, डिजाइन और एस्थेटिक्स के बारे में। तो क्या लिखना है, आपको क्या समझ आया, ये चीज आपको यहां पर ध्यान से देना है। लेट्स टॉक अबाउट कि मैं होता तो मैं क्या लिखता। मैं लिखता इसको, मुझे जो जो दिख रहा है मैं वो सारी चीजें लिख रहा हूँ कि एक रेडियल राउंड शेप का बेजल्स बहुत थिन है इसके अंदर, थिन मतलब पतले बेजल्स हैं इसके। देन इसके अंदर दो नॉब्स हैं, two knobs at right side enhancing its macho looks, मर्दाना लुक दे रहा है। ऐसा कुछ मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि मैं स्मार्ट वॉच से बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं हूं, तो मुझे आइडिया नहीं है, but just to help you and to make you understand कि कैसे आपको अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू देना है, वो आपको मैं यहाँ पर देने की कोशिश कर रहा हूं। इस तरीके से गाइज आपको इस कंटेंट को आगे बढ़ाते हुए चलना है। बाकी सिर्फ देख के ही नहीं, आप चाहो तो यहां से भी आइडिया ले लो कि यहां पर इसका क्या-क्या मेंशन है। यहां पर ये सारी चीजें, जैसे फॉर एग्जांपल स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है, इसके बारे में आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हो। देन थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, पहले पहले ये पढ़ लेते हैं। ये रहा। यहाँ पर क्या क्या मेंशन है, डाउनलोड हेल्थ ऐप वगैरह है, फुल टच स्क्रीन है, एमोलेड स्क्रीन है, इसके बारे में बता सकते हो कि एमोलेड स्क्रीन डिजाइन में कैसे हेल्प कर सकता है। ये स्टेनलेस स्टील का है, डायल हैज विड्थ ऑफ, ये 46 mm का विड्थ है। देन इसका रेजोल्यूशन क्या है वो दे सकते हो, और इसके अलावा डिजाइन से रिलेटेड कौन सी चीजें आप यहाँ से पिक कर सकते हो वो आप देख लो। Continuous heart rate monitor, usual heart rate वगैरह, ये तो सारा इसका फीचर्स का पार्ट हो जाएगा जो कि हम धीरे धीरे आएंगे, क्योंकि फीचर्स भी हमें आगे लिखने हैं इसके बारे में। परफॉर्मेंस एंड यूजर एक्सपीरियंस हो गया, डिस्प्ले में वो एमोलेड वगैरह डिस्प्ले में आ जाएगा, fitness and health tracking capabilities में यहाँ पर आ गया ये हार्ट रेट वगैरह जो भी है, मॉनिटरिंग कंटिन्यूस हार्ट रेट ये यहाँ पर आ जाएगा। बैटरी लाइफ के बारे में हम यहाँ पर नीचे पढ़ेंगे कि बैटरी लाइफ इसकी कितनी है। सब कंटेंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, लेकिन कंटेंट तो मिल जाएगा लेकिन उसका पॉइंट ऑफ व्यू आपका होगा। This is what known as the affiliate marketing. तो इस तरीके से गाइज मैं चाहूंगा कि आप इस पूरे कंटेंट का एक बेहतरीन सा पीओवी अपने लिए बना पाओ। और फिर जैसे ही एक वॉच कंप्लीट होता है, सेकंड वॉच पे भी आपको वही करना है, थर्ड वॉच पे भी वही करना है, और fourth watch, fifth watch and so on. इस तरीके से आप अपना एक बहुत ही यूनिक सा अपना आर्टिकल Affiliate Marketing के ऊपर इस तरीके से बना सकते हो, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया है। जैसे ही आपने ये सारा काम कर लिया, अब बारी आती है गाइस कॉल टू एक्शन की। कॉल टू एक्शन एक ऐसी चीज है जो आपके लिए Affiliate Marketing कन्वर्जन दिलाएगा। अगर कॉल टू एक्शन नहीं है, सिर्फ ब्लॉग पढ़ रहा है वो और उसको आपका कहीं पर भी कॉल टू एक्शन नहीं मिला, तो आपके कन्वर्जन जीरो हो जाएंगे। जीरो क्यों हो जाएंगे? क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि आपका कोई यहां पर एफिलिएट लिंक है और उसको क्लिक करना है। वो तो आएगा ब्लॉग पे, पढ़ेगा, कन्विंस होगा, डायरेक्ट अमेज़न पे उसको सर्च करेगा, बाय कर लेगा। आपका अपॉर्चुनिटी तो मिस हो गया ना, इसलिए कॉल टू एक्शन जरूरी है। अब जैसे ही मैंने फॉर एग्जाम्पल इसको कंप्लीट कर लिया, इस पॉइंट को कंप्लीट कर लिया, अब मैं इसका प्रॉपर तरीके से कॉल टू एक्शन देने वाला हूं। कॉल टू एक्शन के लिए आपको क्या करना है, यहां पर जाना है सिंपल और यहां पर बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप बटन पे क्लिक करोगे, सुनाओ यहां पर बटन आ गया। अब बटन जैसे ही आ गया, यहां पर एड टू टेक्स्ट में आप साफ करना बाय फ्रॉम अमेज़न, क्योंकि अमेज़न एक बहुत ट्रस्ट वर्दी वेबसाइट है। उसको लगेगा कि यार हाँ मैं अमेज़न से खरीद सकता हूं इस प्रोडक्ट को, अगर ये प्रोडक्ट मुझे अमेज़न पे मिल जाए तो, इसलिए मैं अमेज़न का यहां पर नाम लिखूंगा बकायदा, जिससे ट्रस्ट फ्लो हो मेरे ऑडियंस के माइंड पे। और जैसे मैंने यहां पर बाय फ्रॉम अमेज़न लिख दिया है, अब सिंपल मुझे लिंक क्लिक करना है और यहां पर मेरा एफिलिएट लिंक देना है। कैसे, चलो सीखते हैं। अब मान लेते हैं ये वाला प्रोडक्ट है और इसके लिए अभी जैसे मैं तो एफिलिएटेड हूं अमेज़न से, तो मेरे पास तो Affiliate Marketing का अकाउंट है, बट आपके केस में कैसे आप एफिलिएट अकाउंट के लिए एलिजिबल हो सकते हो या फिर आप उसे अप्लाई कर सकते हो, वो मैं लेटर ऑन इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो आप वीडियो में बने रहो क्योंकि सारी चीजें आप यहां पर सीख के आज ही जाने वाले हो। अब मैंने इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक बनाना है तो सिंपल पता है क्या करना है, ब्राउजर में जाओ, ऊपर आपको ये अमेजॉन एसोसिएट स्ट्राइप मिलेगा, इसके टेक्स्ट लिंक पे क्लिक करना, इमेज या टेक्स्ट इमेज किसी पर नहीं, आप टेक्स्ट लिंक पे क्लिक करोगे, ये जो लिंक है इस लिंक को आप यहां से करोगे कॉपी। जैसे आप कॉपी करोगे योर जॉब इज डन। वापस आओ और यहां पर एंटर कर दो गाइज, आपका एफिलिएट लिंक यहां पर बन गया। नाउ इस एफिलिएट बटन को, इस कॉल टू एक्शन को थोड़ा सा और बेहतरीन या एक बेटर लुक देने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप इसको फील्ड चाहते हो, मतलब पूरा कलर जो है ब्लैक कलर इस पे आ जाए, या सिर्फ आउटलाइन आउटलाइन चाहते हो। मैं चाहता हूं पूरा फील्ड हो ताकि ये अलग से ही चमके मेरे उस कंटेंट के अंदर। सिंपल। अब बैकग्राउंड के अंदर मैं ऑरेंज कलर देना चाहूंगा। Why? Because it resembles Amazon. Amazon का क्या कलर होता है? ऑरेंज कलर होता है। इफ यू रिमेंबर, ये सारा अमेजॉन का जो कलर है ये कुछ इस टाइप का ऑरेंज है। कैन यू सी दैट? अब अगर आपको एग्जैक्टली ये वाला ऑरेंज चाहिए, जो कि ये वाला ऑरेंज है बाय नाउ का बटन, क्योंकि देखो अमेजॉन का इसी कलर का होता है, बट एग्जैक्टली अगर आपको चाहिए तो आप इस फिल्टर का यूज करो और पिक कलर व पेज पे क्लिक करो और ये रहा, ये कलर का आप कोड ले लो। अब मैं बैकग्राउंड पे जाऊंगा और यहां पर मैं कलर पे जाके जो अब मुझे पिक कलर करना है, ये रहा, ये कलर जो है मैंने ले लिया यहां से। अब ये रहा कलर कोड, ये कलर कोड को मुझे कॉपी करना है, अमेजॉन पे आना है, यहां पर जाना है, बैकग्राउंड पे जाना है, देन इस पे क्लिक करना है और यहां पर उस कोड को मुझे दे देना है। जैसे मैंने उस कोड को दे दिया गाइस, एग्जैक्टली वो कलर आ गया जो कि अमेजॉन वाला है। ये देखो ये वाला अमेजॉन कलर आ गया। अब मैं थोड़ा सा और बेटर करने के लिए इसका जो अंदर वाला कलर है इसको ब्लैक करना चाहता हूं, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, टेक्स्ट पे जाऊंगा, स्टाइल्स में, टेक्स्ट में, और इसको अमेजॉन के ब्लैक कलर से मैं कन्वर्ट कर दूंगा। थोड़ा सा इसको चाहो तो आप और स्टाइल कर सकते हो, जैसे कि आप इसका, अ, साइज वगैरह जो है आप बढ़ा सकते हो, बट मैं चाहूंगा मीडियम ही रहे, बहुत बढ़िया नहीं। और इसका जो रेडियस है, रेडियल जो आप चेंज करो अपने अकॉर्डिंग, आप ये सब कर सकते हो। And that's it. So guys आपका एक कॉल टू एक्शन जो है प्रॉपर अमेजॉन का यहां पर बन गया है। तो इस तरीके से आप अपने कॉल टू एक्शन को यहां पर आगे बना सकते हो। गाइस लास्ट में मैं आपको एक प्रो टिप बताऊंगा इस कंटेंट को लेके, तो मेक श्योर कि आप लास्ट तक जाओ और मेरे सारे प्रो टिप्स को वहां से आप प्रोक्योर करो। और फिर नेक्स्ट प्रोडक्ट के लिए जो भी है, नेक्स्ट प्रोडक्ट पे जाओ, उसका एफिलिएट लिंक आप यहां से बनाओ सेम, और उसके लिए भी एक कॉल टू एक्शन इस तरीके से सेम कॉपी पेस्ट कर लो। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेता हूं मैं इसको करता हूं copy like this, copy block, and then यहां पर आया और ये नेक्स्ट ब्लॉक है, तो इसके बाद मैंने इसको कर दिया पेस्ट। लेकिन यहां पर आके जरूर अपना जो लिंक है उसे एडिट करना। यहां पर जो लिंक होगा गाइस वो होगा आपका इस वाले प्रोडक्ट का link, because this is the next product. यहां पर आओ और यहां पर इसको एडिट करके नया लिंक यहां पर दे दो, नया लिंक आ गया। इस तरीके से आप सारे प्रोडक्ट्स के लिए अपना जो एफिलिएट लिंक है with proper call to action उसको यहां पर देते हुए चलना है, और व्हाट एवर द प्रोडक्ट्स आपने जितने भी बनाए होंगे। सो, जैसे ही आपका ये क्लिक टू एक्शन वाला काम खत्म हो जाता है तो ऑलमोस्ट हमारा जो कंटेंट है वो रेडी है। लेकिन इसके बाद भी एक छोटा सा काम इस कंटेंट के अंदर, एक कंटेंट का हिस्सा है वो रह जाता है, that is your FAQs। Guys FAQs को अभी निपटा लेना, क्योंकि ये एसईओ में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। एफएक्यूज के क्वेश्चन से भी आप कभी कभार बहुत रैंक कर जाते हो, तो इसलिए इसको करना जरूरी है। और एफएक्यूज के लिए, एफएक्यूज को अच्छे तरीके से स्कीमा मार्कअप करने के लिए रैंक मैथ से बढ़िया प्लगइन इस दुनिया में नहीं हो सकता। कैसे, मैं आपको बता देता हूं। सिंपल प्लस पे क्लिक करो और यहां पर लिखो एफएक्यू। आपको यहां पर दिखेगा एफएक्यू बाय रैंक मैथ, इसको क्लिक करना है और क्वेश्चंस आपके पास जो है उसको कॉपी करो, यहां पेस्ट करो और इस क्वेश्चन का आंसर या तो आप खुद लिख दो, अगर आप इस फील्ड में एक्सपर्ट हो तो ज्यादा बेटर है, वरना आप इसको सीधा चैट जीपीटी से लिखवाओ लाइक दिस। आप यहां पर जाओगे, एक और नया चैट ओपन करोगे और यहां पर लिखो can I make calls from a smart watch. Simple लिख दो, इसको कोई भी आपको और कीवर्ड देने की जरूरत नहीं है कि एफएक्यू है ये वगैरह। सिंपल आप ये क्वेश्चन ही पूछा है तो ये आंसर दे सकता है। जैसे ये आंसर देगा yes you can make calls, yes. एक काम करते हैं, इसको छोटा लिखवाते हैं, answer in 50 words, submit, that's it, copy, वापस जाओ और यहां पर आंसर की जगह इसको पेस्ट कर दो एंड आपका एक एफएक्यू बन गया। सेम ऐड न्यू पे क्लिक करो और यहां पर दूसरा आप क्वेश्चन लो, चैट जीपीटी में जाओ, यहीं पर ये आप सेम चीज करो, टू द अबव सेम चीज, मतलब वो 50 वर्ड में लिख के देगा, एंटर, 50 वर्ड में लिख दिया इसने, कॉपी, और इस तरीके से आप एफएक्यूज के क्वेश्चंस के आंसर्स यहां पर पेस्ट करते रहोगे। मैं तो अभी डायरेक्टली आपको करके दिखा रहा हूं, बट आपकी मेहनत यहां पर यह होगी कि आप हर आंसर्स का एक तो कंटेंट डिटेक्शन कराओगे और प्लस आप हर आंसर का प्लेजरिज्म चेक कराओगे। देखो कंटेंट का प्रोसेस सेम रहेगा, उसमें कहीं भी कोताही मत बरतना, वरना क्या होगा आपके उस पूरे कंटेंट की मेहनत में पानी फिर सकता है अगर आप थोड़ा सा भी मेहनत से चूक जाओगे। तो ये सारी चीजें करने के बाद अब हमारा जो रियल कंटेंट है गाइस वो पूरी तरीके से रेडी है, क्योंकि इसके बाद अब हमें इस कंटेंट के अंदर बहुत कुछ नहीं करना है। हाँ, ये जरूरी है कि आप इमेजेस वगैरह जरूर दोगे, जैसे कि बैटरी लाइफ के ऊपर कोई इमेज यहां पर आपने दे दिया, वो इमेजेस वगैरह अभी कहां से करने हैं उसके बारे में मैं आपको नहीं बताने वाला। क्यों? क्योंकि इमेजेस तो आप या तो कैनवा में बना लो या गूगल से ढूंढ के कैनवा में थोड़ा बहुत उसको आप मॉडिफाई कर दो, वो आप देख लो, लेकिन इमेजेस होने जरूरी है। हर प्रोडक्ट का इमेज दोगे, हर प्रोडक्ट के बारे में जो फीचर्स हैं उससे रिलेटेड अगर इमेजेस मिल जाते हैं, हर पैराग्राफ के लिए इमेजेस मिल जाते हैं, तो इससे बेटर कुछ नहीं होता है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ये कंटेंट, एक टेक्स्ट कंटेंट लोग पढ़ना बिल्कुल भी फील नहीं करेंगे, उनको वो फील गुड फैक्टर नहीं आएगा। हो सकता है आपके इस कंटेंट का जो एवरेज व्यू ड्यूरेशन है वो बिल्कुल कम हो जाए, तो इसलिए खासकर आपको इमेजेस देने हैं। वो अभी मैं स्किप कर देता हूं क्योंकि उससे वीडियो जो है बहुत लंबी हो जा रही है और मैं चाहता हूं कि आपको जल्दी जल्दी जो मेन पॉइंट्स है उनको मैं बता के यहां पर खत्म करूं। लेकिन हाँ, फीचर्ड इमेज जरूर दे देना, क्योंकि फीचर्ड इमेज जरूरी होता है किसी भी एक अच्छे साइट के ब्लॉग के लिए। अब फीचर्ड इमेज में मुझे क्या देना है डिपेंड करेगा कि आपका टाइटल क्या है। The honest and unbiased review smart watch order, ये है आपके पूरे कंटेंट का जो मेन टाइटल है। कॉपी करते हैं, इसके लिए सीधा चलेंगे हम कैनवा में और कैनवा में हम एक इमेज अभी करंटली बना लेते हैं फीचर्ड इमेज के लिए खासकर। तो इसके लिए एक जनरल सा साइज ले लेते हैं जो कि यूट्यूब थंबनेल के लिए यूज होता है, और इसमें आके हम अपना जो कंटेंट है उसको पेस्ट कर देंगे। Like first of all copy, यहाँ पर आना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब ये तो टाइटल हो गया, क्यों मैंने यहाँ पर पेस्ट किया? जस्ट टू मेक श्योर कि मैं इसके ऊपर कोई कंटेंट जो है वो बना पाऊँ। The honest and unbiased review. अब let's do one thing, text पे चलते हैं और टेक्स्ट पे ढूंढते हैं कि कोई एक अच्छा सा हमें टाइटल टाइप का कोई टेक्स्ट मिल जाए तो हम उसको यहाँ से यूज कर लेंगे। लाइक ये कर सकते हैं। अब इसमें से ऑनेस्ट एंड अनबाइस्ड को हम यहाँ पर टेक्स्ट में रख लेंगे लाइक दिस, और स्मार्ट वॉच अंडर 8000 को हम इस फॉन्ट में रख लेंगे। तो गाइस ये मिल गया हमें एक टाइटल, देखो लाइक दिस। इसको करते हैं डिलीट, सेंटर पोजीशन देते हैं इसको राइट। अब ऑनेस्ट एंड अनबाइस्ड रिव्यू ये हमारा एक टाइटल हो गया। अब यहाँ पर हमें कुछ फोन्स दिखाने हैं, एलिमेंट्स पे जाओगे, सॉरी स्मार्ट वॉचेस दिखाने हैं, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा स्मार्ट वॉच। तो कुछ स्मार्ट वॉच के इमेजेस आप यहाँ से इस तरीके से ले सकते हो लाइक दिस। थोड़ा सा अपना क्रिएटिविटी देखो, अगेन क्रिएटिविटी मैं आपको हो सकता है ना दे पाऊँ यहाँ पर, बट आपको खुद क्रिएटिविटी पे काम जो है वो करना पड़ेगा। कुछ भी इसमें इफेक्ट्स वगैरह वो मैं सब आप पे छोड़ता हूं। इसको करो डाउनलोड, डाउनलोड पे क्लिक, फिर आ गया अपने आप टाइटल, सेव और फीचर्ड इमेज यहां पर जाके आप इसको सेट कर दो, ड्रैग एंड ड्रॉप। जैसे ही आया था इसको select, set featured image. Guys आपका फीचर्ड इमेज यहां पर आ गया है। नाउ आपका कंटेंट टेक्निकली पूरी तरीके से अब रेडी हो गया है। ये है हमारा वो ब्लॉग आर्टिकल दोस्त, जिसमें अब ना ही सिर्फ ट्रैफिक आएगा बल्कि कन्वर्ट भी होने के पूरे चांसेस रखेगा, बिकॉज मैंने हर चीज Affiliate Marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से ड्राइव किया है इस कंटेंट के अंदर। क्या क्या है, जैसे कि पूरा कंटेंट है जो कि एक फ्लो में है, एक स्टोरी फॉर्म में है। हर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैंने यहां पर कवर किया है ताकि जो ऑडियंस है वो पढ़ते पढ़ते ओवरवेलमिंग फील कर जाए कि इस ब्लॉगर ने तो सारा इंफॉर्मेशन एक ही जगह पे दे दिया है। प्लस मैं उसको एक सहूलियत भी दे रहा हूं कि वो पांच में से ऑप्शंस ढूंढ सकता है कि ये पांच हैं जो कि इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट है, और प्लस उस पांचों में से जिसमें भी उसका मन जा रहा है उसका डायरेक्ट अमेजॉन का लिंक मैंने यहां पर दे दिया। तो यानी उस पर्टिकुलर ट्रैफिक के लिए, उस पर्टिकुलर यूजर के लिए ये इतना एक इजी केक हो गया है कि अब वो ना ही सिर्फ कंटेंट को पढ़ेगा बल्कि वो उस पर्टिकुलर लिंक पे क्लिक करके बाय फ्रॉम अमेजॉन करने की पूरी कोशिश करेगा। इसे कहते हैं affiliate marketing content. I hope so far so clear. So guys अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट लेवल की तरफ, जहां पर अब हम इस कंटेंट के लिए सर्च इंजन से ट्रैफिक ड्राइव करेंगे, and that is known as search engine optimization. So guys now we are in step 10, जहां पर हम on page SEO and technical SEO को अंजाम देंगे। सबसे पहले समझ लेते हैं कि एक्चुअली में ये ऑन पेज एसईओ और टेक्निकल एसईओ क्या होता है, जिससे आप जब इसको प्रैक्टिकल करने बैठो तो आपके लॉजिक्स इतने क्लियर हो कि आपका प्रैक्टिकल अपने आप ही होता हुआ चला जाए। नंबर वन, सबसे पहले ऑन पेज एसईओ का मतलब यह है कि जिस ब्लॉग को हमने लिखा है और जिस पेज में लिखा है उसमें वो सारे कंडीशंस अप्लाई हों जिस वजह से गूगल आपके उस कंटेंट को रैंक कराएगा। मतलब हर वो कीवर्ड्स का ऑप्टिमाइजेशन जो कीवर्ड पे आपको रैंक करना है वो इस तरीके से पूरे कंटेंट के अंदर फैला हुआ हो कि वो ऑटोमेटिकली गूगल के रडार पे आ जाए और गूगल उसको रैंक करा दे, उसको कहते हैं ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन। और टेक्निकल एसईओ होते हैं जिसके अंदर हम उस पेज के अंदर तो काम करते हैं लेकिन मेजरली हम अपनी वेबसाइट के उन फंडामेंटल्स पे काम करते हैं जो कि गूगल अब बहुत ज्यादा कंसीडर करने लग गया है to give you ranking on their SERPs, जिसके अंदर कोर वेब वाइटल्स आ गया, सर्वर सिक्योरिटी लेयर आ गया है, पेज स्पीड, मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि टेक्निकल एसईओ में आता है। और ये चीज अगर आपने अचीव नहीं किया है तो हो सकता है आपका कंटेंट भी अच्छा हो और आपका ऑन पेज भी अच्छा हो, लेकिन जस्ट बिकॉज कि आपकी वेबसाइट का टेक्निकल बैकग्राउंड बहुत ही वीक है, आप रैंक नहीं कर रहे हो। तो डोंट वरी, आज मैं आपको पूरा जब Affiliate Marketing सिखा रहा हूं ना तो कुछ भी चीज छोड़ने नहीं वाला हूं। So you not need to worry about it. आपको ऑन पेज के साथ technical SEO plus off page सारी चीजें सिखाने के लिए मैंने बिल्कुल एकदम कमर कस ली है। तो आप भी बस कमर कस लो कि अब सीखने के बाद इसको करके ही मानना है। तो चलो वेबसाइट में चलते हैं और अब इसका ऑन पेज करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑन पेज अगर आपको करना है तो आपको कोई एक प्लगइन की जरूरत पड़ेगी, चाहे वो योस्ट एसईओ हो, चाहे वो ऑल इन वन एसईओ हो, चाहे वो रैंक मैथ हो। लेकिन मैं प्रेफर करता हूं रैंक मैथ। रैंक मैथ की ही वजह से आप अगर देखोगे मेरी एक वेबसाइट है लाउड रिव्यू, जिसपे मैं बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा हूं पिछले कम से कम आठ नौ महीने से, फिर भी मेरे वेबसाइट के बहुत सारे कीवर्ड्स हैं वो टॉप टेन में रैंक कर रहे हैं। आप यहां पर देख पा रहे हो टॉप टेन में, ये फिफ्थ में, ये फिफ्थ में, six, nine, ten, ten, seven, eight, देख रहे हो, ये सारे टॉप टेन में रैंक कर रहे हैं और अच्छा खासा मुझे ट्रैफिक भी दे रहे होंगे। लेकिन जहां की मैंने इस वेबसाइट को बिल्कुल भी अब देखना बंद कर दिया है फॉर सम रीजन, क्योंकि मेरे पास जो बाकी प्रोजेक्ट है वो प्रायोरिटी पे है और उन पे मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूं, तो इसलिए मैं इसको नहीं देख पा रहा हूं। बाद में अगर मैं इसको रिवाइव करूंगा तो ये यहीं से स्टार्ट हो जाएगा जहां से है। और ये जो हुआ है just because of on page, और ये जो टॉप रैंकिंग मुझे मिली है टॉप टेन पे, ये सिर्फ और सिर्फ ऑन पेज के बेसिस पे मिल गया, मैंने ऑफ पेज इसका किया भी नहीं। और ये सारा ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन जो मैंने किया है वो मैंने रैंक मैथ प्लगइन की मदद से किया है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों से इंस्टॉल करवाया था। अब यहां पर क्या-क्या होगा ऑन पेज में वो देख लो। जैसे ही मैं इस रैंक मैथ के ब्लॉक को क्लिक करूंगा तो मेरे पास कुछ ऑप्शन आ गए हैं, जनरल, एडवांस्ड, स्कीमा और सोशल प्रीव्यू। इसमें से जो मेजर मुझे काम करना है वो करना है जनरल पे और एडवांस पे, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं करना है। सबसे पहले चलेंगे जनरल पे। तो जनरल पे अगर आप देखोगे तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, basic SEO, additional, title readability और कंटेंट रीडेबिलिटी। ये चार पॉइंटर्स को आपको मेजरली ऑप्टिमाइज करना है और ऑप्टिमाइज किस पे करना है, that is the most important thing which is known as your focus keyword. तो इस पर्टिकुलर कंटेंट के लिए आपका जो भी फोकस कीवर्ड है जो कि हमने सेमरश से निकाला था उस शीट के अंदर, आप जाके जरूर देखना, क्योंकि आपको पता होगा कि आप किस कीवर्ड के लिए काम कर रहे हो। उस कीवर्ड को कॉपी करो और यहां पर आके उसको ऐसे पेस्ट कर दो। The moment you will paste it, अब रैंक मैथ पूरे उस कंटेंट को और आपके पेज के हर मेटास को स्कैन करेगा और पता लगाएगा कि आपने क्या-क्या किया है और क्या-क्या आपने मिस कर दिया है। जो किया है उसको वो ग्रीन टिक कर देगा और जो आपने मिस किया है उसको रेड मार्क कर देगा, ताकि आप उन रेड को जल्दी से ऑप्टिमाइज कर दो और जिससे आपका पूरा कंटेंट जो है वो ऑप्टिमाइज्ड हो जाए। वरना आज से पहले जब ये प्लगइन्स वगैरह नहीं थे तब हमें खुद ही डिसाइड करना पड़ता था कि हमने कितना कर लिया कितना हम्म, छोड़ दिया है, क्योंकि वो सारा स्कैन मैनुअली था। लेकिन अब जैसे कि हमारे पास प्लगइन्स बहुत सारे आ गए हैं तो हम आराम से स्कैन जो है इन प्लगइन्स के थ्रू करवा सकते हैं, ऑप्टिमाइज हम खुद कर देंगे। अब देखो बेसिक एसईओ में जो जो चीज है, सबसे पहले इसने कहा है कि very good you are using focus keyword on your SEO title. हालांकि एसईओ टाइटल अभी तक नहीं बनाया, लेकिन जो पहले रेड है उनको देख लेते हैं। The focus keyword was not found in your meta description. अब सबसे पहले हम इसको, इसको कहते हैं मेटा टाइटल और मेटा डिस्क्रिप्शन। सबसे पहले इसको ठीक करेंगे। इसके लिए आप एडिट स्निपेट पे जाओ। अब यहां पर आपके पास तीन चीजें हैं, टाइटल, परमालिंक और डिस्क्रिप्शन। इन तीन पे आपको मेजर ऑप्टिमाइजेशन परफॉर्म करना होता है। इसके लिए अगेन सबसे पहले अगर मैं बात करूं टाइटल, तो टाइटल शुड बी ऑफ आपका तकरीबन 50 से लेके 70 कैरेक्टर्स के बीच में होना चाहिए। अब ये टाइटल कहां दिखता है? जब हम गूगल में जाते हैं और गूगल पे कुछ भी सर्च करते हैं तो वो ब्लू कलर का जो क्लिकेबल लिंक होता है उसे टाइटल कहते हैं। तो अब मैं चैट जीपीटी पे जाऊंगा और वहीं पर नीचे मैं यहां पर लिख दूंगा write me an SEO based meta title and description on this keyword. Keyword क्या है वो मेंशन कर दो। तो मैंने यहां पर साफ लिख दिया है कि मुझे एक एसईओ बेस्ड मेटा टाइटल चाहिए और डिस्क्रिप्शन चाहिए on this keyword for my new blog. Enter. अब एंटर करने के बाद आपका काम हो गया, क्योंकि ये सारा कॉन्टेक्स्ट उसको पता है कि हमने उससे क्या कंटेंट पूरा लिखवाया है, प्लस मैंने कीवर्ड भी दे दिया है, तो उसी बेस पे उसने मुझे टाइटल पे लिख के दे दिया और डिस्क्रिप्शन पे लिख के दे दिया। सबसे पहले चलते हैं टाइटल पे, टाइटल को कॉपी करते हैं और चलते हैं पोस्ट पे और यहां पर एंटर कर देते हैं। जैसे मैंने इसको एंटर किया तो गाइस आप देखो कि इसने 79 कैरेक्टर्स में लिख दिया है, हालांकि इसको 60 कैरेक्टर्स के अंदर होना चाहिए था, इसलिए ये रेड यहां पर दिखा रहा है। Best smart watch under 8000, top affordable options for style and functionality. तो आप एक काम करो, मैं अब अपना वाला आपको तरीका बताता हूं कि मैं क्या करता हूं। Best smart watch under 8000, अब मैं ये सारी चीजें नहीं लिखता हूं, मैं यहां पर लिखूंगा हाइफन और अनबायस्ड रिव्यू। क्यों? क्योंकि इसको पढ़ने के बाद प्रोज एंड कॉन्स इस आर्टिकल के अंदर दोनों चीज होंगी और ऑडियंस को दोनों के बारे में जानने को मिल जाएगा, तो एक ट्रस्ट जो है ना बाय डिफॉल्ट बन जाता है। अनबाइस्ड रिव्यू ऑफ डेट। अब मैं यहां पर क्या करूंगा, मैं लिखूंगा मंथ। जैसे मैं मंथ लिखूंगा तो गाइज यहां पर आ गया मंथ का ऑप्शन। अब ये मंथ का क्या मतलब है मैं आपको समझा देता हूं। इसको आप इन्वर्ट कॉमास में कर दो, देन स्पेस, फिर से ड्रॉप डाउन एंड मंथ की जगह ईयर। ये सिर्फ रैंक मैथ की फैसिलिटी है जो कि आपको मिल रहा है, आपको शायद योस्ट में ना मिले क्योंकि मैं योस्ट भी यूज करता था रैंक मैथ में, तो इस ऑप्शन को बहुत इजीली मैं अवेल कर सकता हूं। अब देखो आपका टाइटल क्या बन गया, best smart watch under 8000 unbiased review of July 2023। खुद सोचो अगर ये जुलाई 2023 मैंने लिखा है नहीं ना, क्योंकि इस वीडियो को मैं जुलाई में रिकॉर्ड कर रहा हूं तो जुलाई अपने आप आ गया है। जैसे ही ये अगस्त जाएगा तो अगस्त यहां पर लिखा आ जाएगा। अब जिस महीने जो ऑडियंस इसको पढ़ रहा है ना उसको लगेगा ये लेटेस्ट उसी मंथ का रिव्यू है, मतलब ये बहुत अपडेटेड एक कंटेंट है। बस यहां पर उस साइकोलॉजी को इस्तेमाल करना जहां पर मैं सीटीआर को बढ़ाता हूं अपने उस ब्लॉग के लिए गूगल पे। और जब सीटीआर बढ़ता है ना, क्लिक ज्यादा आते हैं आपके उस ब्लॉग पे, तो ऑटोमेटिकली आप टॉप रैंक को अचीव करते हुए चलते हो, क्योंकि गूगल सोचता है कि इस कंटेंट को सबसे ज्यादा लोग पसंद कर रहे हैं। आप बाय डिफॉल्ट ना एकदम टॉप रैंकिंग के लिए शूट कर दिए जाते हो गूगल की तरफ से। बस ये जो साइकोलॉजी है, ये जो ट्रिक है, ये मैं इस्तेमाल करता हूं पर्सनली, और मैंने आज आपको बिल्कुल फ्री में, जो कि मेरा पेड कोर्स में अवेलेबल हुआ करता था, इस टाइप के जो ट्रिक और स्ट्रैटेजी फ्री में दे रहा हूं। तो अब भी अगर आप लाइक नहीं कर रहे हो ना गाइज और शेयर नहीं कर रहे हो, तो डीमोटिवेट होने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे मेरे, क्योंकि इतने पावरफुल कंटेंट के साथ फ्री में देने का इंटेंशन ना बहुत मुश्किल से आता है। तो इसलिए प्लीज इस इंटेंशन को बरकरार रखो मेरे। अब जैसे ही हो जाता है, बस सिंपल आप वापस जाओ, अब डिस्क्रिप्शन करना है और डिस्क्रिप्शन को मैंने यहां से कॉपी करना है और डिस्क्रिप्शन को भी यहां पर पेस्ट करना है। ये भी रेड हो गया है, इसको 160 कैरेक्टर्स होना था, 258 कर दिया है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं यहां पर खुद देख लेता हूं कि अब मुझे क्या क्या चाहिए। Let's suppose discover the best smart watch option under eight thousand rupees. अभी भी ये 30 कैरेक्टर ज्यादा है। Offer a perfect blend of style and functionality, read our unbiased reviews and make an informed decision for your. So guys देखो अभी ये 5 कैरेक्टर अभी भी ज्यादा है, कहीं से तो हमें मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये ना ज्यादा लंबा होगा तो ये बाहर निकल जाएगा उस रीडिंग पैन से। गूगल में क्या होता है, डॉट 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 आ जाते हैं जब वो कोई चीज बाहर निकल जाती है, तो जब बंदा पढ़ पूरा नहीं पाएगा तो उसको कहां से वो एक फील आएगी। अब यहां पर क्या करना है, बेस्ट, मैं काम करता हूँ डिस्कवर भी छोड़ता हूँ, best smart watches options, options नहीं, वॉचेस नहीं होगा क्योंकि ऑप्शंस आ गया। अब जैसे ये कंप्लीट हो जाता है गाइस, देखो 160 के अंडर ले आया हूं, बस मेरा काम खत्म हो गया। अब मुझे जो करना है, अब परमालिंक पे काम करना है। परमालिंक में मैं चाहूंगा गाइस ये द एंड ये सब ना आए, मैं क्या चाहूंगा कि इसमें से द हट जाए। इनफैक्ट मैं तो कहूंगा सिर्फ और सिर्फ कीवर्ड ही रख दो ना यार, जो फोकस कीवर्ड है वही रख दो, स्मार्ट वॉच अंडर 8000, जो यहाँ पर आपने लिखा था स्मार्ट वॉच अंडर 8000, खाली कीवर्ड, बाकी सब छोड़ दो, ऑनेस्ट रिव्यू ये सब सब छोड़ दो, परमालिंक में ये आ जाएगा, दैट्स इट। जैसे हो जाएगा गाइस इसको क्रॉस करो ना। अब अगर मैं यहाँ पर आऊंगा और इसको सेव ड्राफ्ट कर दूंगा एंड एक बार अपने आप आ जाएगा तो आ जाएगा, वरना मैं रिफ्रेश करके देखूंगा एक बार। अब मैं इधर आऊंगा एंड देन वापस चलते हैं। अब देखो अभी भी ये कह रहा है कि फोकस कीवर्ड जो है मेटा डिस्क्रिप्शन पे नहीं है। अब मेटा डिस्क्रिप्शन में क्यों नहीं है पता है? क्योंकि यहां पर बेस्ट स्मार्ट वॉच ऑप्शंस, ये ऑप्शंस हटाने हैं मुझे। ऑप्शन हट गया, अब देखो ये ग्रीन हो गया। ग्रीन क्यों हो गया? क्योंकि ये कीवर्ड जो एज इट इज है ये आ गया है यहां पर, smart watch under 8000, smart watch under 8000, can you see that? ये एज इट इज आ गया है। अब जब ये एज इट इज आ गया ना, इसको सेव ड्राफ्ट करते हैं। अब यहां पर ये ग्रीन टिक हो गया कि फोकस कीवर्ड वाज अनबायस्ड, ये, ये भी 68 हो गया 66 से, ये बढ़ता रहेगा गाइस, इसको 80 प्लस करना है और ये मैक्सिमम सारी चीजें जो है हमें ग्रीन करते हुए चलनी है। अब ये कह रहा था focus keyword does not appear at the beginning of your content, मतलब स्टार्टिंग में ही फोकस कीवर्ड होना चाहिए था। अब ये स्टार्टिंग का मतलब ये क्या ले रहा है यहाँ पर, सबसे पहले तो मैं इस इंट्रोडक्शन को यहाँ से हटाऊँगा और इसको मैं एच वन कर दूँगा, welcome to the ultimate smart watch review. अब ये एच वन आ गया। अब यहाँ पर स्टार्टिंग में कह रहा है कि आपका फोकस कीवर्ड होना चाहिए था स्टार्टिंग में, जो कि यहाँ पर है। तो welcome to the ultimate smart watch review, are you ready to be a part of the world of wearables without going to the budget. अच्छा, अब जहाँ पर कंटेंट को छेड़ने की बारी आ रही है, तो अगर आपको लग रहा है नहीं मैं इस कंटेंट को नहीं छेड़ूँगा क्योंकि मेरा रीडिंग एक्सपीरियंस खराब हो जाएगा और काफी ज्यादा ये लगेगा कि मैं सिर्फ और सिर्फ कीवर्ड को स्टफ कर रहा हूं, तो आप रहने दो इस पॉइंट को, क्योंकि ओवरऑल हमें 80 स्कोर करना है। 80 अगर हो गया तो मुझे ये देखने की जरूरत नहीं है कि ये कीवर्ड स्टार्टिंग में है या नहीं है। अब यहां पर ये ऑरेंज है, ऑरेंज को भी छोड़ दो क्योंकि ऑरेंज हमें छेड़ना नहीं होता है। 1230 वर्ड का तकरीबन ये कंटेंट है, चलेगा, कह रहा है गुड जॉब है। अब एडिशनल पे आते हैं, add an image with your focus keyword as a alt text. ये जरूरी था कि एक इमेज ऐड करने के लिए कह रहा है क्योंकि हमारे पास एक भी इमेज नहीं है, बट जहां की हमारे पास एक इमेज है विच इज फीचर्ड इमेज, तो हम वापस चलेंगे और उसमें वो ऑल टेक्स्ट को ऐड करने की बात कर रहा है। ये रहा ऑल टेक्स्ट। ऑल टेक्स्ट में ये कह रहा है कि आप अपना जो कीवर्ड है स्मार्ट वॉच अंडर 8000, ये जो मेन कीवर्ड है फोकस कीवर्ड, किसी एक इमेज में डाल दो। तो एक इमेज जो कि फीचर्ड इमेज है, और फीचर्ड इमेज में भी क्या लिखा है, स्मार्ट वॉच अंडर 8000, बस यहां पर डाल दो, सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक करो, सेव ड्राफ्ट करो, वापस आओ, देखो 68 का 69 हो गया। अब यहां पर जाओ, जो एडिशनल पे था यहां पर वो चीज ग्रीन हो गई है, आप देखो यहाँ पर। सो फीचर्ड इमेज को ये प्लगइन कंसिडर नहीं कर रहा है, हालाँकि फीचर्ड इमेज भी इसी पोस्ट का पार्ट माना जाएगा, बट फॉर सम रीजन मैं काम करता हूं, मैं यहां पर उस फीचर्ड इमेज को एज एन इमेज ऐड कर देता हूं, दिस मीडिया लाइब्रेरी, और सेम इमेज अगर यहां पर आ जाए तो गाइज अब आप देखो ये focus keyword was found in an image आ गया, क्योंकि अब ये कंटेंट का पार्ट मान रहा है इसको। ये वाला इमेज यहां पर आते ही और इसके अंदर ऑल टेक्स्ट है तो इसने इस पॉइंट को ग्रीन कर दिया, 71 हो गया 69 से। अब आगे चलते हैं, keyword density 0.08 which is low and focus keyword in combination appears one times. ये जरूरी है गाइस, इसे कहते हैं कीवर्ड डेंसिटी। कीवर्ड डेंसिटी का मतलब है घनत्व, कि आपका ये वाला कीवर्ड जो कि है स्मार्ट वॉच अंडर 8000, ये पूरे कंटेंट के अंदर 0.08% का डेंसिटी रख रहा है, विच इज वेरी लो। आपको मिनिमम 0.5 से लेकर 1% की कीवर्ड डेंसिटी को मैनेज करना होता है। 0.5 मतलब कि अगर मेरा टोटल जो कंटेंट है वो 1230 वर्ड का है तो मैं इसको ओपन करूँगा, 1230 मल्टीप्लाई बाय 0.5 डिवाइड बाय 100, तो गाइस मेरा आता है तकरीबन 6 बार, 6 बार रिपीट होना चाहिए मेरा ये पूरा कीवर्ड मेरे कंटेंट के अंदर। अब ये कंटेंट मैंने ऑप्टिमाइज अभी तक तो किया नहीं है, इसका मतलब ये कीवर्ड जो है 6 बार मिनिमम नहीं है, 6 बार तो होना ही चाहिए, लेकिन बहुत ज्यादा भी 1% या 1.5 से ज्यादा मत जाना, मतलब 12 या 15 से ऊपर मत जाना। अब फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सर्च करने बैठूं स्मार्ट वॉच अंडर 8000, अब आप देखो ये टोटल इस कंटेंट के अंदर कितनी बार दिख रहा है। एक तो टाइटल में आ गया, दूसरा यहां पर आ गया, तीसरा कहीं है ही नहीं, मतलब पूरे कंटेंट के अंदर, मेन कंटेंट के अंदर ये सिर्फ दो बार है, कम से कम छह बार आना चाहिए। अब फॉर अ ट्यूटोरियल पर्पस मैं आपको दिखा दूं कि अगर ये छह बार होता तो ये कैसा दिखाता। यहां पर आपको कम से कम छह बार लाना है, लेकिन मैं फॉर ट्यूटोरियल पर्पस कहीं भी पेस्ट कर रहा हूं, बट आपको क्या करना है, प्रॉपर इस कीवर्ड को पैरा के साथ, लाइन के साथ मैच करते हुए एक कंटेंट को बनाना पड़ेगा। जैसे कि मान लेते हैं ये smart watches, best smart watches under eight thousand है। अच्छा, स्मार्ट वॉचेस है तो आप स्मार्ट वॉच का आपका कीवर्ड है, तो गाइस ये भी माना जाएगा कि ये सिमिलर वर्ड है, क्योंकि इसमें साफ कहा गया है the focus keyword and combination, तो ये भी माना जाएगा। हालांकि मैंने यहां पर कंट्रोल एफ किया है तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ उसने एग्जैक्ट मैच को यहां पर मेंटेन किया है, तो ये भी माना जाएगा। बट इसके अलावा अगर मैं देखूं कहीं और, यहां पर भी स्मार्ट वॉचेस है अंडर एट थाउजेंड, और कहीं है क्या, और देखते हैं स्मार्ट वॉचेस अंडर एट थाउजेंड, और भी देखते हैं guys, smart watches under eight thousand है गाइस, अच्छा खासा है, लेकिन I don't know कि ये क्यों नहीं क्रैक कर रहा है इस चीज को। So let's do one thing, कुछ जगह पे हम स्मार्ट वॉचेस हटा देते हैं तो ये शायद क्रैक कर ले। कुछ जगह हटाते हैं, सिर्फ स्मार्ट वॉच अंडर एट थाउजेंड इस कीवर्ड को लेते हैं जो कि हमारा मेन फोकस कीवर्ड है, स्मार्ट वॉच अंडर। अच्छा अच्छा, स्मार्ट वॉच को भी अलग अलग लिखेंगे तो ये कंसिडर करेगा स्मार्ट वॉचेस को वॉच, तो हम इस तरीके से करते हैं स्मार्ट वॉचेस। सो गाइस देखो 0.08 से 0.24 हो गया। क्यों? क्योंकि मैंने तीन टाइम इसने देख लिया कि मेरा मेन कीवर्ड यहाँ पर है। चार टाइम आ गया, फोर टाइम। अब मैं इसको बढ़ा रहा हूं, देखो ये जैसे ही ग्रीन हो जाएगा माय जॉब इज डन. लेकिन आपको कंटेंट के फ्लो को खराब बिल्कुल नहीं करना है। आप बिल्कुल भी एसईओ पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं लिख रहे हो, आप ह्यूमन पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रहे हो, क्योंकि आपको कन्वर्जन भी लाना है। फाइव टाइम्स हो गया, सिक्स टाइम्स, 0.49। गाइस देखो जैसे ही 0.5 क्रॉस किया इसने, सेवन टाइम्स आ गया, इसने इसको ऑरेंज कर दिया, क्योंकि मैंने कहा था मिनिमम इतना होना चाहिए, और आपका स्कोर 76 हो गया है। बस चार स्कोर और अचीव करना है जो हम किसी और से कर सकते हैं, क्योंकि अब अगर मैं कीवर्ड और बढ़ा दूं तो हो सकता है ये ओवर ऑप्टिमाइज हो जाए मेरे कीवर्ड से। अब ये कह रहा है we could not find any internal links in your content. Internal linking क्या होता है इसको समझाना पहले जरूरी है, इसलिए मैं इसको बाद के लिए रखता हूं। और बाकी कंटेंट एआई जो कि इसका खुद का keyword you know research tool है, उसको यूज करने के लिए कह रहा है, मैं अभी फिलहाल इसको यूज नहीं करूंगा। तो मैं देख रहा हूं गाइज मैंने ऑलमोस्ट सारी चीजें कवर कर ली है। अब मान लेता हूं कि अगर मैं इसका इंटरनल लिंकिंग बना लेता हूं तो मैं 80 प्लस, अ, स्कोर कवर कर जाऊंगा और मेरा ये पूरा कंटेंट जो है एसईओ ऑप्टिमाइज हो जाएगा ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन के बेस पे। तो इस तरीके से हम ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन को अंजाम देते हैं। इस पे कोई भी क्वेश्चन हो तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट जरूर करना, मैं सारे कमेंट को पढ़ता जरूर हूं, रिप्लाई कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स को कर पाता हूं, लेकिन आपको कमेंट जरूर करना है, क्या पता आपका कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो मेरे लिए और मैं उसको रिप्लाई कर दूं। तो गाइज अब हमारा ऑन पेज एसईओ जो है वो यहां तक तकरीबन खत्म हो जाता है, क्योंकि मैक्सिमम 90% चीजें हमने कर ली है। 10% में वो इंटरनल लिंकिंग आता है, उसको मैं बता दूंगा जब हमारे पास एक और पेज होगा, क्योंकि जब तक हमारे साइट के अंदर मिनिमम 2 से 3-4 पेजेस नहीं हो जाते हैं इंटरनल लिंकिंग को करना नामुमकिन हो जाता है। तो इसलिए वो बाद की बात है। लेकिन अब आते हैं सीधा टेक्निकल एसईओ पे। ऑन पेज एसईओ अगर आपने कर भी लिया है, लेकिन अगर आप टेक्निकल एसईओ को उतने अच्छे तरीके से निभा नहीं पाते हो तो आपका एसईओ में फिर भी रैंकिंग के चांसेस ना ना के बराबर रहेंगे, क्योंकि आज की डेट में कुछ चीजें गूगल की तरफ से स्ट्रिक्ट हो गई है जो कि टेक्निकल एसईओ में आता है, और ये चीज भी करना हमें जरूरी है। अब टेक्निकल एसईओ में क्या-क्या चीजें होती है, चलिए मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। टेक्निकल एसईओ में गिने चुने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं, वो ये है जैसे कि आपका साइट जो है वो रिस्पॉन्सिव है या नहीं है, और मोबाइल डिवाइसेस के लिए कंपैटिबल खासकर है या नहीं है। अगर आपका जो वेबसाइट है वो मोबाइल डिवाइसेस के लिए कंपैटिबल नहीं है, मतलब जब भी कोई मोबाइल में ओपन करता है तो उसके जो पूरा लेआउट है वो बिल्कुल भी मोबाइल के अकॉर्डिंग नहीं खुलता है, तो आपका टेक्निकल एसईओ के पॉइंट्स वहां पर कट जाते हैं। क्योंकि आज के डेट में मैक्सिमम जो ट्रैफिक आता है वो किससे आता है, मोबाइल से आता है, डेस्कटॉप से और कितना ही आता होगा, लेकिन मैक्सिमम जो है वो मोबाइल से आता है, ये हेंस प्रूवन है। सेकंड जो है वो है आपके साइट का स्पीड। जब भी कोई आपका कंटेंट सर्च करता है और गूगल में उसको वो क्लिक करता है तो वो कितनी देर में आपकी साइट को जो ओपन कर देता है, तो वो स्पीड भी बहुत ज्यादा मैटर करता है। थर्ड है कोर वेब वाइटल्स, जिसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे पैरामीटर्स हैं जो कि गूगल, अ, डिसाइड करता है कि ये सारी चीजें आपके उस पेज के अंदर, उस साइट के अंदर है या नहीं है, जिसके अंदर कंटेंट पेंटफुल वगैरह ये सब आ जाता है। और भी बहुत माइन्यूट सी चीजें हैं टेक्निकल, वो आपको ध्यान रखना पड़ता है। इसके अलावा है स्कीमा का मार्कअप प्रॉपर तरीके से हुआ या नहीं हुआ, जिसके अंदर ब्रेड क्रम्स, एफएक्यूज ये सब आ जाते हैं। तो ये सारा टेक्निकल एसईओ को एक बेस देता है और यही सीखना आपके लिए बहुत ज्यादा, अ, जरूरी है। तो फॉर एग्जांपल हमारा ये वाला जो कंटेंट है ये जो है चेक कर लेते हैं कि ये टेक्निकली ठीक सब कुछ है या नहीं है। सबसे पहले आप रैंक मैथ में जाओगे, जो कि आपको ऊपर एक, अ, बार बना हुआ आएगा, which is your quick bar, WordPress में बाय डिफॉल्ट होता है। इसमें आपको रैंक मैथ दिख जाएगा अगर आपने रैंक मैथ को इंस्टॉल किया है। यहां पर आपको आके सिंपल एक्सटर्नल टूल पे जाना है और फर्स्ट जो है गूगल पेज स्पीड, इसको चेक कर लेना है। अगर गूगल पेज स्पीड ठीक रहा तो आप समझ लेना कि आपका जो वो वाला पेज है उसका पेज स्पीड का जो टेक्निकल एसईओ है वो आपका हो चुका है, जिसके अंदर अभी आपको रिजल्ट दे देगा। बाकी इसके अलावा आपको और भी चीजें चेक करनी है। गूगल मोबाइल फ्रेंडली, इसको भी चेक करवा लेते हैं, क्योंकि अगर आपका मोबाइल फ्रेंडली नहीं हुआ, मैंने पहले ही बता दिया, तो आपका मोबाइल पे रैंक करेगा ही नहीं और आपका उतना ट्रैफिक छूट जाएगा जो कि मोबाइल से आने वाला था। और इस तरीके से ये दो चीज आप यहां से चेक कर सकते हैं। सबसे पहले तो यहां पर आप देख लो गाइस, आपका परफॉर्मेंस जो है 97 ग्रीन विच इज बेस्ट, मतलब आपकी साइट का जो लोडिंग स्पीड है बहुत परफेक्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने होस्टिंगर का होस्टिंग इस्तेमाल किया है जिसके अंदर एसएसडी और इनके जो, अ, प्रोसेसर है ये काफी फास्ट है, ये जल्दी से लोड करते हैं। प्लस जो थीम मैंने लिया था वो बहुत ज्यादा लाइट वेटेड थीम था। दोनों को मिला के मेरा परफॉर्मेंस जो है वो बाय डिफॉल्ट स्ट्रॉन्ग आ रहा है। एक्सेसिबिलिटी में अभी मैंने बहुत ज्यादा डिजाइनिंग पे काम नहीं किया है, तो एक्सेसिबिलिटी का मतलब होता है कि आपके कंटेंट एक दूसरे से कितना, अ, बढ़िया तरीके से मैच कर रहे हैं और आपकी यूजर का एक्सपीरियंस कितना बेस्ट हो सकता है, वो एक्सेसिबिलिटी में आता है कि आपके साइट के अंदर नेविगेशन वगैरह प्रॉपर है या नहीं है। लेकिन आप देखो बेस्ट प्रैक्टिस जैसे एक वेबसाइट को बनाने के लिए जो चाहिए होता है वो यहां पर मेंटेन्ड है और एसईओ भी जो है वो 90% हो चुका है, जिसके अंदर कोर वेब वाइटल वगैरह जो है ये मेट है। अब आते हैं मोबाइल फ्रेंडली, यस, यानी अब मैं मोबाइल डिवाइसेस के लिए भी एलिजिबल हूं रैंक करने के लिए। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपको खासकर ध्यान रखनी होती है अगर आपको सच में ज्यादा से ज्यादा एसईओ ट्रैफिक लाना है अपनी वेबसाइट के लिए। तो अब जैसे कि मेरा तो ऑलरेडी होस्टिंगर में होस्ट है, तो सर्वर स्पीड भी मुझे मिल गया और प्लस मैंने एक लाइट वेट थीम लिया है जिसमें बहुत ज्यादा कोई यू नो सीएसएस का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, एचटीएमएल का प्रॉब्लम नहीं आ रहा, तो मेरा तो साइट बाय डिफॉल्ट अपने आप ही ऑप्टिमाइज हो गया है। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम आती है तो उसको सॉल्व कैसे करना है वो मैं अभी तो नहीं बताऊंगा इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर, क्योंकि ये पूरी तरीके से टेक्निकल एसईओ का जो कोर्स है वो नहीं है। मैं इस टाइम पे फोकस कर रहा हूं Affiliate Marketing पे। तो अगर आप इसको एज इट इज फॉलो करोगे, जैसे कि मैंने शुरू से बताया कि होस्टिंगर का होस्टिंगर लेना और ये वाला थीम डालना या इस टाइप के थीम और भी अगर लाइट वेटेड है वो डालना, तो आप देखना बाय डिफॉल्ट आपका टेक्निकल एसईओ हो जाएगा। वरना अगर आप अपने आप से कुछ करने की कोशिश करोगे तो उसमें शायद प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसीलिए मैं उसके ऊपर भी एक लॉन्ग वीडियो बना दूंगा डिटेल में, उसको जाके मेरे चैनल पे चेक कर लेना। तब तक के लिए आप अगर चाहो तो सब्सक्राइब करके रखो ताकि वो वाला वीडियो आपसे, अ, मिस ना हो जाए, बेल आइकन के साथ करना। तो ये पूरा टेक्निकल एसईओ का पार्ट है जो कि आपको ध्यान में रखना है कि ये कवर जरूर हो, तभी आप ऑर्गेनिक ट्रैफिक ला पाओगे सर्च इंजन से, वरना बहुत ज्यादा ट्रैफिक जो है आप मिस कर सकते हो। तो गाइज अब आते हैं हम स्टेप नंबर 12 पे। अब आप बोलोगे स्टेप नंबर 11 क्यों नहीं किया? गाइज स्टेप नंबर 11 जो है ये है ऑफ पेज टेक्निक्स, जिसके अंदर मैक्सिमम बैकलिंक्स बनाए जाते हैं। और बैकलिंक्स कब बनते हैं? जब आपकी वेबसाइट जो है ना ऑलरेडी तैयार हो चुकी होती है। बैकलिंक्स में ज्यादातर आपकी वेबसाइट में जो, अ, काम होता है वो किसी और की साइट में जाके आपकी साइट के लिंक देना होता है। तो अब मेरे साइट का कोई लिंक तो अवेलेबल है ही नहीं, क्योंकि मेरे पास कोई पोस्ट अभी बनाया नहीं, मैंने पब्लिश ही नहीं किया, तो मैं अपनी साइट का कौन सा लिंक दूसरे किसी की वेबसाइट में जाके दूंगा। तो इसीलिए इस स्टेप को अभी हमें करना पड़ेगा स्किप और हम सीधा चलेंगे Google search console setup which is step number 12, और साइट मैप को यहां पर हम सबमिट करेंगे। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब आपका जो साइट है वो सर्च कंसोल में जाने के लिए रेडी है और सर्च कंसोल से सारा आप ट्रैक कर सकते हो अपना ऑर्गेनिक जो भी ट्रैफिक है, ऑर्गेनिक कीवर्ड्स है, आपका कोई प्रॉब्लम आपके, अ, पेज के अंदर आ रहा है, आपके पूरी वेबसाइट के अंदर आ रहा है, कोर वेब वाइटल जो है वो मिसिंग चल रहा है, ब्रेड क्रम्स मिसिंग चल रहे हैं, क्या-क्या मिसिंग चल रहा है, वो सारी चीजें आपको ऑर्गेनिक मतलब पूरा ऑर्गेनिक इस फंडामेंटल में जो भी चीजें हो रही है उसको आप वहां पर ट्रैक कर सकते हो। तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल, आपको अपनी वेबसाइट पे आना है, डैशबोर्ड में जाना है, तो रैंक मैथ पे आपको जनरल सेटिंग्स पे जाना है और वेब मास्टर टूल पे जाना है। वेब मास्टर टूल में अब आपको गूगल सर्च कंसोल के उस मेटा नेम को यहां पर एंटर करना है जो कि ये वेरीफाई करेगा कि हाँ भैया ये वेबसाइट जो है आपकी है। गूगल सर्च कंसोल ने वेरीफाई कर दिया है। अब गूगल सर्च कंसोल आपको सारा डेटा आपके जीएससी पे देगा, गूगल सर्च कंसोल पे देगा। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है search dot google dot com forward slash search console. तो गाइज आपको जाना है गूगल सर्च कंसोल में और गूगल सर्च कंसोल में जाके आपको यहां पर अपना जो डोमेन नेम है उस डोमेन नेम को यहां पर करना है एंटर लाइक दिस। खाली डोमेन नेम, डोमेन नेम और कुछ नहीं, एंटर।
कंटिन्यू। अभी आपको वेरीफाई ओनरशिप करने के लिए बोल रहा है, यहां पर जाओ और HTML टैग पे क्लिक करो और यहां से इस HTML टैग को कॉपी कर लो। जैसे आप कॉपी कर लोगे, वापस आना है, यहां पर उस HTML टैग को एंटर करके नीचे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दो। The moment you will do the save changes, वापस आओ, अब यहां पर आके वेरीफाई पे क्लिक कर दो। अब जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करोगे तो गाइस आपका ओनरशिप जो है वो वेरीफाइड हो जाएगा। आपका गूगल सर्च कंसोल रेडी है। Now click on go to property. बस आप आ गए गूगल सर्च कंसोल के अपने उस पर्टिकुलर वेबसाइट के डेटा में, जो कि अब आपकी वेबसाइट का सारा ट्रैकिंग रखने वाला है। ये सारा ब्लैंक इसलिए है क्योंकि अभी तक कोई डेटा ही नहीं है। अभी तो जस्ट गूगल सर्च कंसोल को हमने वेरीफाई किया है। आज के बाद इसमें होने वाले हर छोटे से छोटा सर्च से आने वाला ट्रैफिक को यह ट्रैक करना शुरू कर देगा। बस नेक्स्ट स्टेप में अब हमें साइट मैप को यहां पर सबमिट करना है। साइट मैप सबमिट करने के लिए आप जाओगे साइट मैप्स में और यहां पर आपको उस यूआरएल को एंटर करना है, जिसके लिए अगेन वापस आप जाओगे रैंक मैथ में, रैंक मैथ में जाओगे साइट मैप सेटिंग्स पे, यहां से आप इस साइट मैप को कर दोगे कॉपी, सिर्फ इतना पार्ट कॉपी एंड देन, क्योंकि इतना पार्ट तो इसने ऑलरेडी मेंशन किया है, सिर्फ इतना करना है और इसको कर देना है submit. The moment you will click on submit, आपका यहां पर साइट मैप आ जाएगा स्टेटस सक्सेस। अगर फॉर एग्जांपल आपका स्टेटस सक्सेस नहीं आता है, आपको खाली रिफ्रेश करना है और आप देखोगे आपका स्टेटस यहां पर सक्सेस आ जाएगा अगर आप रैंक मैथ से इस तरीके से ले रहे हो। तो गाइज यहां तक अब हमने कंप्लीट कर लिया है हमारा गूगल सर्च कंसोल सेटअप। बस सेटअप में यही होता है, कुछ नहीं करना होता है, क्योंकि गूगल सर्च कंसोल के अंदर सिर्फ आपको ट्रैकिंग करनी होती है और कुछ नहीं करना होता है। सारा ट्रैक रिकॉर्ड डेटा आपको यहां पर मिल जाता है। और इसके अलावा जो हमने साइट में आपको सबमिट किया है, इसका सिर्फ काम यही है कि आपके साइट के अंदर जितने भी पेजेस आप क्रिएट करोगे ऑटोमेटिकली ये गूगल सर्च कंसोल को पिंग कर देगा कि भैया एक नया कंटेंट अपडेट हुआ है, फटाफट से आओ इस साइट के अंदर और इसको क्रॉल करके इसका कंटेंट जो है गूगल पे इंडेक्स करा दो। साइट मैप का काम इतना ही होता है। So guys now our step number 12 has been completed and officially हमने affiliate marketing course को कंप्लीट कर दिया है। गाइज यकीन मानो इस कोर्स के अंदर मैंने अपना पूरा 100% दिया है और अपनी लाइफ का वो छोटे से छोटा एक्सपीरियंस दिया है जो कि आपने शायद ही कभी फील किया हो कि किसी और वीडियोस में या किसी और कोर्स के अंदर आपको मिला है। मैंने अपने प्योर इंटेंशन के साथ आपको ये कंटेंट दिया है जिसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं छुपाया। थोड़ी बहुत चीजें जो कि एडवांस में है, सुपर एडवांस, वो इसलिए मिस हो गई होंगी मुझसे क्योंकि ये बहुत बड़ा कंटेंट बनता हुआ जा रहा है, तो इसलिए मैं बहुत डीप में नहीं गया। उसके लिए मैं आपसे बोलूंगा कि हो सकता है कि आपको फील हो अगर आप ऑलरेडी Affiliate Marketing कर रहे हो, लेकिन अगर आप बेसिक हो और आप बिल्कुल शुरू कर रहे हो Affiliate Marketing में, या फिर आपने Affiliate Marketing शुरू कर दिया लेकिन रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो, तो आपके लिए एक ब्रह्मास्त्र कोर्स है। आप यकीन मानो गाइस, अगर आपने इसको फॉलो कर लिया तो आप 100% सक्सेसफुल हो जाओगे। मैं इतना कॉन्फिडेंट हूं, बस इस चीज को आपको सही से निभाना है। तो गाइज अब आप मुझे जल्दी से बताओ आपका फीडबैक क्या है, आपका रिव्यू क्या है पर्टिकुलर इस कोर्स को लेके, मुझे कमेंट में जरूर बताना। मुझे पता है आप में से बहुत लोग तो अभी तक इस लेवल तक पहुंचे भी नहीं होंगे, इतना दूर तक तो आए नहीं होंगे, पहले निकल चुके होंगे, बिकॉज बहुत लोगों को लगता है कि affiliate marketing बस आसान होता है, इसमें पैसे खाली बरसते हैं, बस कर लेना होता है। लेकिन मेहनत करने के टाइम पे उनको लगता है यार नहीं ये तो मेरे बस की बात नहीं है, छोड़ो। तो इसलिए वीडियो से भी बहुत लोग निकल गए होंगे, मुझे पता है, क्योंकि उनको लगता था कि नहीं इतना कुछ नहीं करना होता है affiliate marketing में। गाइस इतना कुछ करना होता है। तो अगर आप आ गए हो यहां तक तो आप के साथ मेरी उम्मीदें बंधी हुई है, आप बहुत अच्छा कुछ कर सकते हो। आप यकीन मानो, मैं कह रहा हूं कि आप कर सकते हो, क्योंकि आप यहां तक पहुंचे हो, आपको जरूरत है affiliate marketing की और आपके अंदर वो दृढ़ इच्छा है करने की। तो इसलिए दो कॉम्बिनेशन जो है ना, एक जरूरत और दृढ़ इच्छा, तो गाइज वो इंसान को एक सक्सेसफुल इंसान बना देता है और आप में वो काबिलियत है। तो इसीलिए अगर आपको मेरी कोई भी जरूरत है affiliate marketing में तो आप घबराना मत गाइज, मैं आपके लिए ऑलवेज रेडी रहूंगा। मेरा ईमेल आईडी लिख लो, roy at the rate roy digital dot in. इसमें आप ईमेल कर सकते हो जब जो मन करे, आपका कोई भी सवाल हो, फीडबैक हो, आप मुझे कर सकते हो। मैं रिप्लाई देर सवेर करूंगा, ऐसा नहीं है कि मैं रिप्लाई तुरंत कर दूंगा, क्योंकि एक ऐसा ईमेल आईडी है जो कि मेरे हजारों फॉलोअर्स के पास है और वो मुझे कुछ ना कुछ डेली क्वेरी करते रहते हैं, तो टाइम लगता है रिप्लाई करने में इतने सारे क्वेरी को, लेकिन मैं रिप्लाई जरूर करूंगा, इस चीज का आश्वासन मैं आप लोगों को देता हूं। बाकी यूं ही मेरा प्रयास जो है आप लोगों को मार्गदर्शन देने का वो मेरा चलता रहेगा और मैं यूं ही आपके दिमाग ठनकाते रहूंगा डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट को देके, जो कि लाइफ चेंजिंग वैल्यूएबल कंटेंट होते हैं आप लोगों के लिए। बाकी मेरे पास और शब्द तो है नहीं कि मैं आप लोगों के साथ और क्या बात करूं, बाकी कंटेंट डिलीवर करना था वो मैंने कर दिया है। बस लाइक, कमेंट और अगर शेयर कर सको किसी को, अगर इस टाइप के कंटेंट की ज़रूरत है, इस टाइप के कोर्स की ज़रूरत है, तो मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को, अपने फैमिली मेंबर्स को हेल्प करें। आप उनको भी affiliate marketing सीखने के लिए आप एक you know अपनी तरफ से इनिशिएट ले कि affiliate marketing सीखो, इसमें काफ़ी अच्छा खासा स्कोप है, वो भी करें, वो भी आगे बढ़े। बस मेरा भी प्रयास ये रहेगा, आपका भी ये रहे, तो हम दोनों मिलके सब बहुत अच्छा अच्छा कर सकते हैं। सो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यूं ही मुस्कुराते रहिए, दिमाग ठनकाते रहिए और मुझे इजाज़त दीजिए।